हेलो दोस्तों, welcome to PW only IAS। आप सभी जानते हैं हम पिछले लेक्चर्स के अंदर ऑलरेडी टोटल तीन चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमारा चौथा चैप्टर रहेगा with regards to poverty, inequality and unemployment. तो ये टॉपिक हम आज के लेक्चर में हम समझेंगे, इन तीनों टर्म्स का आखिर मीनिंग क्या होता है, क्या क्या इनके रिगार्डिंग करंट अफेयर्स हैं, वो भी सारे समझेंगे। इनफैक्ट ना अभी आज हम थर्सडे है जब ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो ट्यूसडे को ही multi dimensional poverty index India की बात आई है, तो वो भी मैंने इनकॉर्पोरेट कर लिया है। तो बेसिकली पॉइंट ये है कि आज तक का करंट अफेयर्स पूरा मैंने यहाँ पे कवर करने की कोशिश करी है। अब जैसे अगर मान लो आप 2024 के लिए अटैम्प्ट दे रहे हो तो नियरली आपको आज से 10 महीने होंगे, तो कुछ हो सकता है कुछ और इंडेक्सेस वगैरह यहाँ पर आते रहें, तो आपको करंट अफेयर से ना उनको अपने आप को अपडेट करते रहना है। तो मैंने बताया भी था प्रीलिम बूस्टर का फॉलो कर सकते हो, वहाँ पर जितने करंट अफेयर्स होते हैं मैं करवाता रहता हूँ, बट आज तक के करंट अफेयर्स पूरे कवर्ड हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन से, राइट। तो lecture 4, poverty, inequality and unemployment. And जैसा कि आप जानते ही हैं, हमारी पूरी कोशिश है कि इकोनॉमी जो कि एक टेक्निकल सब्जेक्ट है वो आपको कैसे टफ ना लगे, यही हम इन लेक्चर्स के माध्यम से डिलीवर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले चलते हैं हम poverty की तरफ। अब समझना कि आखिर poverty होती क्या है। देखो, गरीबी ये वर्ड हमने बहुत बार सुना है बचपन से, राइट। और हमें लगता है कि शायद गरीबी का अर्थ सिर्फ इतना है कि अगर किसी के पास एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ पैसा नहीं है, हम शायद उसको गरीब बोलेंगे। पर एक्चुअल में ना ये जो डेफिनेशन है ये काफ़ी सीमित वाली डेफिनेशन है, काफ़ी जो कहते हैं ना कि काफ़ी एक तरह से काफ़ी नैरो डेफिनेशन आपको देखने को मिल जाएगी। गेटिंग it sir? Narrow क्यों है ये? नैरो इसलिए है कि यहाँ पर ना आपने बस पैसे को कंसिडर किया, सिर्फ और सिर्फ पैसे की बात करी, उसके अलावा बाकी एस्पेक्ट की बात ही नहीं करी। तो ये ना एक डेफिनेशन कैसी है आपकी, यूनी डायमेंशनल एस्पेक्ट की डेफिनेशन है। यूनी का मतलब क्या होता है आपकी सिंगल डायमेंशन। आपने सिर्फ पैसे की बात करी तो वो एक डायमेंशन हुई। तो अगर आप poverty के अंदर सिर्फ एक डायमेंशन को कंसिडर कर रहे हो उसको बोलोगे आप यूनी डायमेंशनल एस्पेक्ट। बट आज के टाइम पर ना हम ये नैरो डेफिनेशन में मानते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि देखो जैसे जैसे एवोल्यूशन हो रहा है हम नोटिस कर रहे हैं कि ज़िंदगी जीने के लिए पैसे के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें और चाहिए। इस वजह से जो poverty की डेफिनेशन है ना ये काफ़ी ब्रॉड बेस्ड हो चुकी है, काफ़ी ये क्या हो गई है, मल्टी डायमेंशनल हो चुकी है। आई बात समझ में? पहले क्या था, यूनी डायमेंशनल, सिर्फ पैसा एक ही एस्पेक्ट देख रहे थे। अब क्या देख रहे हो, अब मल्टीपल एस्पेक्ट देख रहे हो। तो मल्टी डायमेंशनल एस्पेक्ट आज के टाइम के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो इस मल्टी डायमेंशनल का मतलब क्या है सर, कौन कौन सी और डायमेंशन आप कंसिडर कर रहे हो? देखो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो एक इंसान को अच्छी हेल्थ नहीं मिलती, ठीक है ना, मान लो उसको अच्छी हेल्थ नहीं मिल रही या अच्छी एजुकेशन नहीं मिल रही, तो वो भी तो इंसान पुअर हुआ है कि नहीं। जैसे मान लो आप कोई भी कंडीशंस आप इमेजिन करो, आपके एरिया में आपके हो सकता है आपके पास पैसा हो अच्छा खासा, पर आपके एरिया में अच्छा उपचार ही अवेलेबल ना हो, अच्छी हेल्थ केयर अवेलेबल ना हो, अच्छी एजुकेशन अवेलेबल ना हो, तो तब भी ना आप किसी ना किसी डायमेंशन में आप पुअर ज़रूर हो। गेटिंग द पॉइंट? तो सिर्फ पैसा ही कंसिडर नहीं करना, पैसा ज़रूरी है, ऐसा कोई मैं मना नहीं कर रहा कि पैसा ज़रूरी नहीं है, पर पैसे के अलावा ना और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो ज़रूरी होती हैं एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए, और अगर आपको सारी चीज़ें नहीं मिल रही, कहीं ना कहीं आप पुअर हो। गेटिंग द पॉइंट? और आजकल तो अगर मैं बात करूँ ना, जो नए इकोनॉमिस्ट हैं या फिर जो, ठीक है ना, जैसे जैसे हम इवॉल्व कर रहे हैं तो ये डेफिनेशन और भी ब्रॉड होती जा रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल Poverty के अंदर ना काफ़ी सारे इकोनॉमिस्ट का ये भी मानना है कि हम ना चॉइसेस को भी इंक्लूड कर लें। कहने का मतलब क्या, जैसे मान लो मैं एक इंसान हूँ, पर मुझे ना एक मौका नहीं मिल रहा, किस चीज़ का मौका नहीं मिल रहा, अपनी चॉइसेस को एक्सप्रेस करने का। लेट से अगर मैं, हो सकता है कि मैं फैकल्टी नहीं बनना चाहता, एग्जाम्पल लेके चलते हैं, पर मेरे पास हो सकता है कोई चॉइस ही ना हो, तब भी मैं एक पुअर हूँ। हो सकता है आप में से कुछ सारे, काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, हो सकता है आप में से कुछ लोग अपनी मर्जी से तैयारी कर रहे हों, कुछ लोग अपनी फैमिली प्रेशर की वजह से या किसी भी और कारण की वजह से हो सकता है तैयारी कर रहे हों। आई बात समझ में? अब यहाँ पर पता क्या हुआ, आपके पास चॉइस ही नहीं दी गई, आपका शायद मन था कहीं ना कहीं कुछ फोटोग्राफर बनने का या फिर कुछ भी और चीज़ करने का, हो सकता है क्रिकेटर बनने का, हो सकता है एक्स वाई जी चीज़, पर क्योंकि आपके ऊपर फैमिली का प्रेशर था और आप अपनी चॉइस को एक्सप्रेस नहीं कर पाए, तो आजकल के इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन के अंदर ना शायद आप भी पुअर हो। तो इस तरह से हो पता क्या रहा है, पिछले कई सालों के अंदर ना हमारी जो Poverty की डेफिनेशन है वो इवॉल्व करती जा रही है, उसके अंदर नई नई डायमेंशंस ऐड करने की बात करी जा रही है। Poverty सिर्फ अब पैसा नहीं रह गया, Poverty के अंदर अब ये नई नई बातें हम बात कर रहे हैं। अगर आपके पास proper choices, proper security, proper capabilities आपको नहीं मिलती, ठीक है, हो सकता है कि आपके अंदर अच्छा खासा स्किल्स हों, आप काफ़ी अच्छे हों, आप अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहते हो वर्ल्ड स्टेज के ऊपर, पर अगर आपको वो अपॉर्चुनिटीज ही नहीं मिलेंगी तो डेफिनेटली आप पुअर हुए, ठीक है ना। तो इस तरह से आप नोटिस कर रहे हो कि Poverty है ना, तो एक यहाँ पर डेफिनेशन उसकी अब क्या होगी है, मल्टी डायमेंशनल होगी है। बेसिकली अगर आपके पास प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं है एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जीने के लिए, तब ये सारी चीज़ें Poverty के अंदर आ जाती हैं। इज दैट क्लियर? ठीक है। एक ना United Nation Human Rights Council है, उन्होंने भी ये डेफिनेशन दी है, आप चाहो तो ये डेफिनेशन भी मेंशन कर सकते हो, थोड़े बहुत वर्ड्स आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो, पूरी डेफिनेशन याद करना शायद मुश्किल रहेगा, बट कुछ वर्ड्स जैसे स्पेशली ना जाने में जैसे मैंने हाईलाइट किए हुए हैं ब्लू कलर के अंदर, ये वर्ड्स आप अपने आंसर में डालोगे तो कहीं ना कहीं ना एग्जामिनर इन वर्ड्स के माध्यम से समझ जाएगा कि हाँ आपको आंसर पता है। देखो काफ़ी बार ना मैं अपने जो यूट्यूब के ऊपर भी डिस्कशन करता हूँ तो मैं बताता हूँ कि आपको ना अपने आंसर्स के अंदर क्या यूज़ करने हैं, कुछ अच्छे कीवर्ड्स यूज़ करने हैं।
ये सारे जो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं ना, ये और कुछ नहीं आपके कीवर्ड्स ही हैं। जैसे ही आपने वर्ड यूज़ किया Poverty के अंदर मल्टी डायमेंशनल एस्पेक्ट, ये एक वर्ड ही ना आपके एग्जामिनर को समझा देगा कि आपको चीज़ें पता है Poverty के बारे में। आपने बात करी मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की, वो बता देगा। चॉइसेस वर्ड यूज़ किया, सामने वाला अपने आप समझ जाएगा कि आप कहना क्या चाहते हो। रेदर देन कि आप एक लाइन में लिखोगे ना, दो तीन लाइनें लेके लिखोगे, तो वहां पर पता क्या कर रहे हो आप, एसेंशियली स्पेस ज़्यादा यूज़ कर रहे हो, पर इन दी एंड उसका मीनिंग बहुत ही कम निकल के आ रहा है। तो इस चीज़ को अवॉइड करने की कोशिश करो और जितने कीवर्ड्स यूज़ करोगे कहीं ना कहीं कम शब्दों के अंदर सामने वाले को बेहतर समझा पाओगे। मेंस के अंदर जो अच्छा आंसर लिखते हैं ना, तो वहाँ पर कीवर्ड्स, एग्जाम्पल, डेटा, इन सभी का यूज़ होता है। हर लेक्चर के अंदर आपने नोटिस किया होगा, मैं हमेशा आपको कीवर्ड समझाता हूँ। हर लेक्चर के अंदर आपको जो करंट डेटा होता है, जो लेटेस्ट करंट अफेयर्स होती हैं वो देता हूँ, अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स देता हूँ, ताकि आप अपने आंसर्स को अच्छे से एनरिच कर पाओ। और आप जब मेंस के आंसर लिखोगे आप खुद रियलाइज करोगे कि क्योंकि आपके पास प्रॉपर डेटा था, प्रॉपर एग्जांपल्स थी, तो आपको आंसर लिखने में कोई भी दिक्कत नहीं आई। क्लियर हुई ये बात? ठीक है सर, यहाँ पर आपने एक पिक्चर लगाई है, ये किस बारे में है? देखो वैसे ना मैंने आपको पिछले लेक्चर्स के अंदर ना आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एसडीजीज के बारे में बताया था, बताया था या नहीं बताया था? बिल्कुल बताया था। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एसडीजीज क्या है ये? देखो दरअसल में ना एज अ वर्ल्ड, पूरी दुनिया की जो अलग अलग कंट्रीज हैं उनके कुछ ना ऑब्जेक्टिव्स हैं कि कैसे हम आने वाले सालों के अंदर अपनी दुनिया को देखना चाहते हैं। तो दरअसल में हुआ क्या, 2015 में हमने डिसाइड किया कि हमें ना अब सोचना चाहिए कि अगले 15 साल में हम अपनी दुनिया को कहाँ पर देख रहे हैं। तो हुआ क्या, 2015 में हमने डिसाइड किया कि 2030 तक हमें कुछ टारगेट्स को अचीव करना है एज अ पूरा, अगर हम बात करें पूरी दुनिया के पर्सपेक्टिव के अंदर। उसमें मैं आपको अगर थोड़ा बताऊं कि कौन-कौन से ये गोल्स थे, तो ये 17 गोल्स हमने यहाँ पे देखने को मिले, ठीक है ना। ये ना एक्चुअली ना मैं आपको not only from the economy perspective but otherwise भी आपको बोलूंगा कि आप इनको याद कर लीजिए। क्यों सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप? इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये सारे जितने भी गोल्स हैं ना, ये आप नोटिस करना कहीं ना कहीं आपके जीएस पेपर्स के अंदर आपको रिलेट कर जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा पहला गोल क्या है, एसडीजी 1 क्या है, नो Poverty, ठीक है ना, गरीबी को हमने खत्म करना है कब तक, 2030 तक। गोल नंबर 2 क्या है, जीरो हंगर। क्या ये Poverty क्या है, Poverty तो हम आज पढ़ रहे हैं, तो आ गया ना इकोनॉमी के अंदर जीएस थ्री के अंदर। जीरो हंगर, हंगर कहां पर आता है, जीएस टू का आपने सिलेबस देखा होगा ना मेंस का, वहां पर आपको यूज होगा। इस तरह से आप नोटिस करोगे 17 के 17 गोल्स आपको कहीं ना कहीं यूज कर सकते हो। तो आप जब मेंस के आंसर लिखोगे वहां पर कंक्लूजन के अंदर आप मेंशन कर सकते हो कि अगर हमारी गवर्नमेंट ये सारे स्टेप्स लेती है, ये सारी स्कीम्स को इंट्रोड्यूस करती है या उनके रिगार्डिंग वर्क करती है, तो हम इन गोल्स को भी अचीव कर पाएंगे।
तो कहीं ना कहीं आपको ना माइंडसेट दिखता है कि हाँ भैया हम चाहते हैं कि इंडिया ने जो गोल्स या जो कमिटमेंट करी हैं हम उनको वर्ल्ड लेवल के ऊपर दिखा पाएँ, इंडिया एक country as a model country की तरह एक्ट कर पाए कि हाँ हमने poverty को कम किया, हमने हंगर को ख़त्म किया। तो कहीं ना कहीं ना आप अपने आंसर्स के अंदर अगर इस डायमेंशन को मेंशन करोगे, I am sure कि आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो मैं आपको एक बार बोलूंगा, ठीक है, PDF आपको मिल जाएगी, तो मेक श्योर आप इनको ना सत्रह के सत्रह गोल्स याद कर सकते हो आप। No poverty, zero hunger, good health and wellbeing, quality education, gender equality, ठीक है ना, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन, ये सारे टॉपिक्स हैं आपके जीएस के। आपका अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी, ठीक है, decent work and economic growth, industry, innovation and infrastructure, reduced inequality, 11 है आपका sustainable cities and communities, responsible consumption and production, उसी तरह से climate action, life below water, life on land, ठीक है ना, peace, justice and strong institution, and lastly आपका SDG goal number 17, partnership for the goals. तो ये 17 गोल्स आपको कहीं ना कहीं कभी 1 के अंदर, 2 के अंदर, GS3 के अंदर आपको हेल्प कर जाएंगे। आज का हमारा मुद्दा क्या था? आज का हमारा मुद्दा है यहाँ पर नो poverty का। तो 2030 के अंदर हमने इस गोल को अचीव करना है नो poverty का। तो डेफिनेटली क्या हम उस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ऐसा क्वेश्चन भी मेंस में आपसे पूछा जा सकता है। तो ये वाला जो था ना इन्फोग्राफिक, ये और कुछ नहीं, हमारा टारगेट है, मतलब टारगेट 1 के अंदर भी फर्दर जो गोल्स है ना उनके फर्दर और आगे टारगेट्स हैं। तो टारगेट 1.1 हमारा यही है कि जो एक्सट्रीम poverty है उसको हम एरेडिकेट करना चाहते हैं by 2030। Is that clear? SDG goal समझ आए? ठीक है, वेरी गुड। अब जो मैं बात कर रहा था यूनिडायमेंशनल, देखो यूनिडायमेंशनल मैंने बताया ना आपको कि सिंगल डायमेंशन, तो जो वर्ल्ड बैंक था ना वो अपनी डेफिनेशंस देता था पहले, ये पहले की बातें हो रही हैं, ठीक है ना। उ-, उस टाइम ना वर्ल्ड बैंक ने एक्चुअल में अपनी डेफिनेशन दी थी 1.9 यूएस डॉलर पर डे की। उन्होंने बात करी कि अगर कोई पर्सन 1.9 यूएस डॉलर पर डे से कम के रेट के ऊपर, मतलब कम, कम पैसे के ऊपर जी रहा है तो उसको हम पुअर बोलेंगे। बाद में ये नंबर अभी रिसेंटली चेंज हुआ था 2.15। पर आप नोटिस करो यहाँ पर बात सिर्फ और सिर्फ पैसे की हो रही है। अब जब भी बात सिर्फ पैसे की होगी वो क्या होगा, multi dimensional, sorry uni dimensional. Multi के अंदर क्या होगा, आप डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस को कंसिडर करोगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक इंडेक्स का मेंशन किया है, multi dimensional poverty index, MDPI भी इसको बोलते हैं। और याद करो पिछले लेक्चर्स को, मैंने बताया था जब भी आप कोई इंडेक्स को देखते हो तो क्या क्या चीज़ें दिमाग में आनी चाहिए। पहली बात तो कि आखिर भैया उस इंडेक्स को रिलीज किया किसने है, है ना, और साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट उसके जो अपडेट्स होते हैं वो हमें पता होने चाहिए। लेटेस्ट वाला डेटा मैं आपको दे दूंगा, जो आने वाले टाइम के अंदर आएगा वो आपको प्रीलिम बूस्टर से जो यूट्यूब के ऊपर होता है वहां से आपको इसको फॉलो करना, अपने करंट अफेयर्स के अंदर आपने इंक्लूड करते जाना जो जो नई नई हैपनिंग्स होती हैं। आई बात समझ में? अब इसको ना थोड़ा समझ लेते हैं कि आखिर सर ये है क्या MDPI, what is multi dimensional poverty index, इसको एक बार देख लेते हैं। देखो ये है, ठीक है, तो जो, जो बात कर रहा था ना एक्चुअल में ना मैंने यहाँ पे बताया ना यूएनडीपी, ये यूएनडीपी तो है ही है, UNDP is United Nation Development Programme. इसके साथ ही ना OPHI भी आता है, ऑक्सफोर्ड poverty, ठीक है ना, OPHI, ये भी साथ में ना यूएनडीपी के मिलके, ये दोनों मिलके यहाँ पे मल्टी डायमेंशनल Poverty इंडेक्स को यहाँ पर रिलीज करते हैं। तो कोई आपसे पूछे कौन रिलीज करता है, UNDP plus OPHI, Oxford poverty health index, इस तरह से, ठीक है, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब इसके अंदर बात थी मल्टी डायमेंशनल की, तो कौन कौन सी सर डायमेंशन यहाँ पे कवर हो रही हैं? देखो यहाँ पर ना दरअसल में आपकी तीन डायमेंशंस कवर हो रही हैं। पहली बात समझना, मान लो आपका एक है, मतलब एक एक यूनिट है, तो कैसे कैसे डिवाइडेड है, उसमें हेल्थ इंडेक्स है, एजुकेशन है और आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ये तीन डायमेंशंस हैं, ठीक है ना। अगर आपका हंड्रेड परसेंट वेटेज है ना, तो हंड्रेड परसेंट वेटेज में से वन थर्ड वेटेज दिया गया है आपके हेल्थ को, वन थर्ड वेटेज दिया गया है आपके एजुकेशन को, एंड वन थर्ड वेटेज दिया गया है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को। तो आपका ना इन तीनों बेसिस के ऊपर, तीनों को मिला के देखा जाएगा क्या स्कोर है किस कंट्री का। आई बात समझ में? तो अगर एक यूनिट था ना, या फिर इसको हंड्रेड परसेंट कह लो, हंड्रेड परसेंट वेटेज में से वन थर्ड मतलब तैंतीस परसेंट वेटेज हेल्थ को है, तैंतीस परसेंट एजुकेशन को है, एंड बाकी की तैंतीस परसेंट आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को है। गेटिंग द पॉइंट? अब हेल्थ के अंदर भी फर्दर इन्होंने कैटेगराइजेशन करी है। जैसे फॉर एग्जांपल हेल्थ के अंदर आपका क्या आ जाएगा, आपका आ जाएगा न्यूट्रिशन मिल रहा है नहीं मिल रहा, चाइल्ड मोर्टेलिटी, अगर बच्चों की डेथ हो जाएगी, ठीक है ना, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे आप बात करते हो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट की आप बात करते हो, ठीक है ना, अगर बच्चों की डेथ हो जाएगी, ये क्लियरली क्या शो करता है, आप खुद बताओ ना, अगर किसी जगह पे बच्चों की डेथ हो रही है, ये ये शो करता है ना कि प्रॉपर वहाँ पे न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा, प्रॉपर हेल्थ नहीं है, और ये भी तो एक तरह से Poverty का ही डायमेंशन हुआ, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर ये फर्दर इसके इंडिकेटर्स देखने को मिल जाएंगे। बाकी बात करें एजुकेशन के अंदर, एजुकेशन के अंदर आप देख सकते हो जैसे आपका कितना ईयर ऑफ स्कूलिंग है, ठीक है ना, कितना स्कूल अटेंडेंस है, ये सारे एस्पेक्ट आ जाएंगे। बात करें अगर हम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की, तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के अंदर ना जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका कुकिंग फ्यूल, अभी तक आप कैसे खाना बना रहे हो, क्या आप खाना अभी भी लकड़ी को यूज करके बना रहे हो? क्योंकि आप नोटिस करो, अगर मान लो किसी जगह पे लकड़ी का जो बालन होता है उसका आप यूज करते हो, कहीं ना कहीं उससे इन्वायरमेंट के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट आता है, और जो पर्सन उसको कहीं ना कहीं उसको यूज कर रहा है, ठीक है, जो जैसे मान लो आपकी माता जी अगर लकड़ी का यूज कर रही हैं तो उनकी हेल्थ के ऊपर भी तो नेगेटिव इंपैक्ट आएगा, बिल्कुल। तो वो भी हमने एस्पेक्ट को हम यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के अंदर इंक्लूड किया है। सैनिटेशन कैसा है वहाँ के ऊपर, ठीक है ना, वहाँ का इन्वायरमेंट, क्या क्लीन ड्रिंकिंग वाटर है या नहीं है, वहाँ पे बिजली पहुंची है या नहीं पहुंची, ये भी तो इंपॉर्टेंट है ना। अगर पैसे हैं पर वहाँ बिजली ही नहीं है आपके घर में, तो डेफिनेटली आप पुअर हुए, ठीक है ना। हाउसिंग है या नहीं है, एसेट्स कैसे हैं वहाँ के ऊपर, ठीक है, एसेट्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, छोटे छोटे आपकी चीज़ें देखी जाती हैं कि आपके घर में स्कूटर है या नहीं है, इस तरह की कुछ कुछ अलग अलग चीज़ें देखी जाती हैं एसेट्स के अंदर। तो ये तीनों एस्पेक्ट्स मिला के health, education and standard of living मिला के क्या बनता है आपका, आपका बनता है MPI, multi dimensional poverty index. UPSC ने ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा हुआ है इन डायमेंशंस के ऊपर। आज के लेक्चर के अंदर ना मैं आपको जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं यूपीएससी ने जो पूछे हुए हैं वो भी करवाऊंगा। वैसे तो हर लेक्चर के अंदर ही कराते हैं, इस लेक्चर से Poverty में स्पेशली बात करूं तो तीन चार क्वेश्चन आए हैं, उनको हम आज यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। इज इट क्लियर? ठीक है, तो आपको ये भूलना नहीं है। पहली बात, एमपीआई रिलीज कौन करता है, यूएनडीपी प्लस ओपीएचआई, और साथ ही साथ उसमें कौन कौन सी डायमेंशंस होती हैं हमने वो भी समझ लिया। ठीक है, तो ये वाला पार्ट हमने क्लियर कर लिया, हाँ जी, मल्टी डायमेंशनल Poverty इंडेक्स वाला।
ठीक है सर, ये बात आपने समझा दी। अब बताओ ये नीचे क्या लिखा है उसके। देखो उसके नीचे लिखा है NITI Aayog national multi dimensional poverty index. Sir अब इसका क्या मतलब है? देखो इसका मतलब भी बहुत सिंपल है। अब मल्टी डायमेंशनल Poverty इंडेक्स में क्या हुआ, जो ऊपर वाला था, यहाँ पर ना इस पर्टिकुलर यूएनडीपी ने क्या किया, ओपीएचआई ने मिलकर क्या किया, इन्होंने किया अलग अलग दुनिया की कंट्रीज को रेट किया। कहने का मतलब क्या, इंडिया में कितनी मल्टी डायमेंशनल Poverty है, एक्स वाई जी कंट्री के अंदर कितनी है, बाकी कंट्रीज में कितनी है, ये बात करी, ठीक है। पर आप खुद बताओ, हमें ये भी तो देखना पड़ेगा कि भैया चलो इंडिया लेवल पे हमें पता है, हमारी स्टेट्स का भी तो देखना पड़ेगा कि भैया उत्तर प्रदेश कैसा कर रहा है, तमिलनाडु कैसा कर रहा है, हमारा पंजाब कैसा कर रहा है, हमारा मणिपुर कैसा कर रहा है, ये भी तो देखना पड़ेगा, अलग अलग यूटीज को भी देखना पड़ेगा। तो क्या आपको नहीं लगता कि जो ये वर्ल्ड लेवल के ऊपर मल्टी डायमेंशनल Poverty को हम डिस्कस कर रहे हैं, इसको हम स्टेट लेवल और यूटी लेवल के ऊपर भी करें? बिल्कुल करना पड़ेगा, है कि नहीं? तभी तो हमें पता लग पाएगा कि कौन सी स्टेट पिछड़ी हुई है, किसको आगे आने की जरूरत है, कौन सी स्टेट बढ़िया कर रही है, और ये क्या ऐसी चीजें हैं जो बाकी स्टेट्स को पास ऑन कर सकती है ताकि वो भी आगे आए, है कि नहीं? तो उसी वजह से हमने ये, ये ना नेशनल मल्टी डायमेंशनल Poverty इंडेक्स बनाया है। दरअसल में ना ये जो कहीं ना कहीं अपने डायमेंशंस को यूज करता है, हम भी काफी हद तक सिमिलर यहाँ पे डायमेंशंस यूज करते हैं, थोड़ा माइनर सा फर्क आता है, वो मैं फर्क भी आपको बता दूंगा, पर ध्यान रखना नीति आयोग इसको रिलीज करता है नेशनल मल्टी डायमेंशनल Poverty इंडेक्स। ये वाला क्या था? ये था ग्लोबल मल्टी डायमेंशनल Poverty इंडेक्स जो कि यूएनडीपी रिलीज करता था। नेशनल वाला कौन करेगा? हमारा नीति आयोग। अब अगर आपने देखो पॉलिटी वगैरह, अगर आपने I know polity आपकी चल रही है, पर शायद आपने ना I think federalism नहीं पढ़ा, आने वाले लेक्चर्स के अंदर आप फेडरलिज्म को पढ़ लोगे अगर आपने नहीं पढ़ा अभी तक, अगर पढ़ा है तो बहुत बढ़िया। फेडरलिज्म क्या होता है, कहीं ना कहीं यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारे जो सेंटर स्टेट के रिलेशनशिप्स हैं वो कैसे हैं, बाकी जो स्टेट्स हैं वहाँ पर कैसे रिलेशनशिप्स हैं, ये सारी चीज़ें हम फेडरलिज्म के अंदर हम देखते हैं। तो नीति आयोग को ना जब आप पढ़ोगे नीति आयोग को, तब आप उसमें एक वर्ड नोटिस करोगे, that is cooperative federalism. In fact ना अगर आप प्रीलिम बूस्टर या जो आप करंट अफेयर्स फॉलो करते हो उसमें मैं बताता रहता हूँ ये चीज़ें, एंड साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म, ये दोनों चीज़ें इंश्योर होती हैं आपके नीति आयोग के माध्यम से। अब ये क्या है, देखो कॉपरेट, अगर हमारी अलग अलग स्टेट्स और हमारी जो सेंटर ऑफ स्टेट्स हैं आपस में कॉपरेट करेंगी, कहीं ना कहीं उससे क्या होगा, उससे हमारे देश की तरक्की होगी, तो वो होता है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। तो नीति आयोग उसको इंश्योर करने में हमारी हेल्प करता है। उसी तरह से एक होता है हमारा कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म। सर ये क्या होता है? देखो ये बड़ी सिंपल चीज़ है, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, मान लो कि ना जैसे आ, स्वच्छता की बात कर लेते हैं, क्लीनलीनेस की बात कर लेते हैं। अब अगर आप जानते होंगे, देखो इंदौर, इंदौर एक ऐसी सिटी है जो इंडिया में टॉप के ऊपर है इन टर्म्स ऑफ क्लीनलीनेस, स्वच्छता के मामले में इंदौर नंबर वन पे है, पर I think Chandigarh दूसरे नंबर पे है जहां तक मुझे याद आ रहा है। अब आप खुद बताओ, इंदौर टॉप पे है, हमने ऐसा बताया, हमने ऐसे रैंकिंग्स करी, तो यहाँ पर ना चंडीगढ़ को लगा कि नहीं यार मुझे इंदौर से बढ़िया बनना है, इंदौर, ठीक है ना, गेटिंग द पॉइंट। तो यहाँ पर पता क्या हुआ, इंदौर और चंडीगढ़ के बीच में एक हेल्दी कंपटीशन बना। ध्यान से समझना, मैंने हेल्दी कंपटीशन वर्ड यूज किया है, ऐसा नहीं है कि दोनों एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर हेल्दी मैनर के अंदर वो कंपीट कर रहे हैं। इसकी कोशिश हो रही है कि मैं और आगे बढ़ूं, कहीं ना कहीं मैं टॉप के ऊपर जाऊं। तो ये क्या करेगा, चंडीगढ़ क्या करेगा, चंडीगढ़ ना अपने यहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको और बेहतर करने की कोशिश करेगा, कैसे हम यहाँ पर क्लीननेस लेकर आ पाएं, कैसे हम और भी बेहतर माध्यम से कहीं ना कहीं लेट्स से वेस्ट डिस्पोजल कैसे कर पाएं, ये सारी अलग अलग तकनीकें ये भी अडॉप्ट करेगा। तो यहाँ पता क्या हो रहा है, हेल्दी कंपटीशन की वजह से दोनों आगे जाने की कोशिश करनी है, और ये एक बहुत अच्छी चीज है। इसी को क्या बोलते हैं हम, कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म। आप लोग भी कई बार करते होंगे ना कि मान लो आपका कोई दोस्त है, ठीक है ना, आपका लेट्स से आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, तो कई बार दोस्तों के बीच में भी ना कंपटीशन आ जाता है। कंपटीशन कोई गलत बात नहीं है, कंपटीशन गलत तब होता है जब आप ना सामने वाले को मतलब ना पीछे खींच के आगे बढ़ने की कोशिश करते हो। गेटिंग द पॉइंट. अगर आप सामने वाले को जेलसी हो जाती है आपका, तो वो गलत चीज़ होती है। पर अगर अगर आप खुद सोचो, अगर आपका पार्टनर जिसके साथ आप, आपका जो दोस्त है जिसके साथ आप उस कोशिश कर रहे हो कि यूपीएससी क्रैक करने की, अगर दोनों का हेल्दी कॉम्पिटिशन होता है तो वो बहुत अच्छी बात है। आप कोशिश करते हो मेरे ज़्यादा मार्क्स आए, वो कोशिश करता है कि मेरे ज़्यादा मार्क्स आए, कहीं ना कहीं दोनों की ज़्यादा कोशिश रहती है कि मैक्सिमम मार्क्स की तरफ वो आगे बढ़े, तो वो एक अच्छी बात होती है। सिमिलरली ये जो नीति आयोग का माध्यम है ना कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म का, ये भी एक तरह की हेल्दी कॉम्पिटिटिव स्पिरिट यहाँ पे लोगों के अंदर या अदर I should say हमारी स्टेट्स और यूटीज के अंदर लेके आता है और काफ़ी हेल्पफुल रहता है। आई बात समझ में? तो नेशनल मल्टी डायमेंशनल poverty इंडेक्स समझ आया। यहाँ पर आपकी अलग अलग स्टेट्स और अलग अलग यूटीज को यहाँ पर अकॉर्डिंगली उनको रैंकिंग दी जाती है। ठीक है सर, ये बात हमें समझ आई, इसको थोड़ा आप डिस्कस कर लेते हैं। देखो अगर हम बात करें ना मल्टी डायमेंशनल poverty इंडेक्स की, तो यहाँ पर कुछ हमारे पास डेटा भी दिया गया है। जैसे फॉर एग्जांपल इसके अंदर ना कुछ जो बातें करी गई हैं वो ये हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप नोट करो, हमारे जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, शेड्यूल्ड कास्ट हैं और या फिर जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं, यहाँ पर ना अभी सिचुएशन थोड़ी उतनी अच्छी नहीं है, यहाँ पर अभी काम करना बचा हुआ है। ठीक है ना, मतलब अगर बात करें तो नौ परसेंट लगभग जो हमारे शेड्यूल्ड ट्राइब के जो लोग हैं वो मल्टी डायमेंशनल poverty के अंदर रहते हैं। ठीक है ना, वन थर्ड आपके जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं वो मल्टी डायमेंशनल poverty के अंदर हैं। उसी तरह से लगभग सत्ताईस परसेंट जो ओबीसीज हैं वो यहाँ पर मल्टी डायमेंशनल poverty के अंदर हैं। तो ये ना हमारा, इसको आप जीएस पेपर टू के अंदर भी यूज़ कर सकते हो, कहीं ना कहीं हमारे जो आ, ये जीएस पेपर वन के अंदर सोसाइटी के अंदर भी इसको आप यूज़ कर सकते हो। ये जो इस तरह के इश्यूज हैं इनको हमें रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो डेटा ना आप अपने आंसर्स में इसको यूज़ कर सकते हो। जो मैं बात कर रहा था नेशनल मल्टी डायमेंशनल poverty इंडेक्स, किसका था ये? नीति आयोग का। ये आज ना थर्सडे है, ठीक है ना, आज है, आज बीस है, ठीक है ना, बीस जुलाई है आज, ये अठारह जुलाई को रिलीज हुआ था। तो बिल्कुल अपडेटेड करंट अफेयर्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है ना, अभी परसों ही रिलीज हुआ है ये। तो ये जो नेशनल मल्टी डायमेंशनल poverty इंडेक्स है ये अभी आया नीति आयोग का।
इसको देख लेते हैं कि इन्होंने क्या बातें करी हैं अभी जो परसों इन्होंने यहाँ पे रिलीज करा है। पहली बात तो समझो कि कौन कौन से पैरामीटर इन्होंने यहाँ पे देखे। एक यहाँ पर था आपका हेल्थ, एक यहाँ पर था आपका एजुकेशन और तीसरा है यहाँ पर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। सर ये तो अभी पढ़ के आए हैं। बिल्कुल, मैंने क्या बताया था, जो ग्लोबल मल्टीडायमेंशनल poverty इंडेक्स है जो यूएनडीपी और ओपीएचआई रिलीज कर रहे हैं, उसी से ही तो इंस्पिरेशन लेकर ये नीति आयोग ने रिपोर्ट बनाई है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं उसने ये बातें जो डिमेंशंस है वो सेम रखी हैं, पर उनके अंदर चीज़ों को थोड़ा सा चेंज किया है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर इन्होंने बात करी है बैंक अकाउंट्स की, गेटिंग द पॉइंट। अब याद करो बैंक अकाउंट वहां पे तो नहीं था, ठीक है ना, इन्होंने यहाँ पे बैंक अकाउंट को अच्छा खासा इंपॉर्टेंस दिया हुआ है। तो ये इस तरह से कुछ उनके अंदर चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। अब सर यहाँ पर इन्होंने डेटा कौन सा लिया है? डेटा लिया है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 का। एन एफ एच एस 5 के बारे में आप जानते होंगे, ठीक है ना। हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है उसके अंतर्गत कहीं ना कहीं वो कोशिश करती है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे को यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाता है, अलग अलग पैरामीटर्स यहाँ पे देखे जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें उसका डेटा यहाँ पे लिया गया है। अब हमें क्या समझना है? समझना है कि ये डेटा आखिर कहता क्या है, क्या क्या इन्होंने यहाँ पे बताया है। देखो बताया ये है कि बड़ी तेजी से इंडिया में मल्टी डायमेंशनल poverty कम हो रही है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। अगर आप बात करोगे ना 2015-16 से लेकर 2019 से 21 वाला टाइम, क्योंकि यहाँ पर आप नोटिस करो ये वाला इसमें एन एफ एच एस 5 का डेटा लिया गया ना, इसलिए डेटा आपको देखने को मिलेगा। तो इन लगभग ये 5 सालों के अंदर क्या हुआ है, 13.5 करोड़ लोग उनको हमने poverty से बाहर निकाला है। ये जो मल्टी डायमेंशनल poverty के अंदर इतने सारे लोग थे ना, 13.5 करोड़ लोग उस एमपीआई से बाहर आ गए हैं। बहुत बढ़िया बात है, ठीक है ना। अगर आप और नोटिस करोगे, पहले हमारा ये क्या नंबर होता था, पहले नंबर होता था ये 24.85, लगभग 25% के आसपास हमारे परसेंटेज पुअर होते थे। अब 9% का डिक्लाइन आया है और लगभग ये अब 15% के आसपास आ गया है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। आप नोटिस करोगे ना, हमारी सरकार इतने सारे मेजर्स लेती है, इतने सारे स्टेप्स लेती है, कहीं ना कहीं उन्हीं का ही फल है, ठीक है ना। आप नोटिस करो, कोई भी आप स्कीम उठा के देख लो, इन दी एंड आप नोटिस करोगे वो हर स्कीम ना poverty के ऊपर ही कहीं ना कहीं आ, मतलब उसका फोकस होता है। सर वो कैसे? आप ना दिमाग में कोई भी स्कीम सोचो, कोई भी स्कीम, ठीक है ना, मैं आपको कोई ऐसे रैंडम नहीं बता रहा, कोई भी स्कीम सोच लो। लेट से आप मनरेगा के बारे में सोचते हो, अब मनरेगा से क्या हो रहा है, लोगों को रोजगार मिल रहा है, है कि नहीं? लोगों को रोजगार से क्या होगा, कहीं ना कहीं उनके अंदर जो गरीबी थी, वो जो गरीबी थी वो गरीबी से बाहर उठेंगे, बात सही है। और सोच लो एजुकेशन के अंदर बात कर लो, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है हमारा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, कोई भी स्कीम सोच लो, क्या आपको नहीं लगता कि ये कहीं ना कहीं poverty के साथ लिंक्ड है? मैंने याद करो अभी बताया था, poverty के अंदर आपकी एजुकेशन भी आती है, आपकी हेल्थ भी आती है। आयुष्मान भारत स्कीम का सोच लो। तो जब poverty ही मल्टी डायमेंशनल हम बात कर रहे हैं, तो कोई स्कीम हेल्थ के ऊपर आए, कोई एजुकेशन के ऊपर आए, कोई आपकी स्किल्स के ऊपर आए, कोई हमारे किसानों को हेल्प करे, ये सारे गरीबी से बाहर करने के तरीके ही तो हैं। आई बात समझ में? तो कोई भी आप स्कीम इसमें लिख दो कि हाँ हमारी गवर्नमेंट ये सारी स्कीम्स poverty को खत्म करने के लिए कर रही है, तो बिल्कुल आपका आंसर वो ठीक माना जाएगा।
पर जैसे मनरेगा हो गया, ये तो बिल्कुल डायरेक्टली यहाँ पे लिंक्ड है। आई बात समझ में? तो इस तरह से हमारी सरकार की कोशिश है। और ये जो नंबर्स हमें दिख रहे हैं ना कि हाँ पहले 25 परसेंट के आसपास मल्टी डायमेंशनल Poverty थी, अब वो 15 परसेंट तक पहुंच गई है, ये क्लियरली शो करता है कि हमारी सरकार के जो स्टेप्स हैं उन्होंने कुछ ना कुछ एफर्ट्स जरूर दिखाए हैं। और क्या सर इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में बात करी गई है? देखो एक होते हैं हमारे अर्बन एरियाज जिनको शहरी क्षेत्र बोलते हैं, एक होते हैं हमारे ग्रामीण क्षेत्र रूरल एरियाज। अब जो रूरल एरियाज के अंदर गरीबी थी ना, ये ज्यादा तेजी से हमने कम कर दी है। गेटिंग द पॉइंट? तो रूरल एरियाज में जो गरीबी हमने कम करने की कोशिश करी है ना, उसने ज्यादा फल दिया है। ये बहुत अच्छी बात है कि गांव में पहले जो 32.59 परसेंटेज हमें देखने को मिलता था, अब वो 19 परसेंट तक पहुंच गया है। On the other hand urban areas में, शहरी क्षेत्रों में भी कमी आई है। फॉर एग्जाम्पल आठ परसेंट से लेकर हम कहीं ना कहीं पाँच परसेंट के आसपास हम पहुंच गए हैं, ठीक है ना। आपको इतना देखो, कई लोग मेरे से पूछते हैं कि क्या सर हमें एग्जैक्ट नंबर ध्यान में रखने हैं? देखो नहीं, एक आइडिया रखो, जैसे इतना मत सोचो कि थर्टी टू पॉइंट फाइव नाइन मैंने लिखना है, नहीं, इसको आप याद कर लो कि बत्तीस तैंतीस परसेंट के आसपास है, ठीक है ना, या तीस परसेंट भी लिख दोगे तो भी उतनी कोई गड़बड़ नहीं है। पर ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने थर्टी टू पॉइंट फाइव नाइन को आपने पच्चीस परसेंट लिख दिया, बीस परसेंट लिख दिया, वो गलत होगा। गेटिंग द पॉइंट? तो आपको एक आइडिया होना चाहिए कि हाँ यार पहले आठ परसेंट के आसपास थी, अब पाँच परसेंट के आसपास है। तो कहीं ना कहीं आप उतना भी लिख दोगे ना तो that is a good number. ऐसा मत सोचना कि मैं बिल्कुल हाँ फाइव पॉइंट सिक्स फाइव लिखूं, वो मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि एट द एंड पता क्या होगा, इतने सारे आपको डेटा याद करने पड़ेंगे, तो ये चीज़ें फिर ना हौच पौच हो जाती हैं दिमाग के अंदर। क्लियर हुई ये बात? ठीक है, तो चलो ये बात तो सर समझ आ गई कि जो हमारे रूरल एरियाज थे वहां पर गरीबी कम करने की रफ्तार काफी तेज है, which is a good thing. On the other hand अगर हम बात करें कि सर कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जिन्होंने अच्छा काम किया है, देखो यहाँ पर ना अच्छी बात यह है कि जैसे फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश हो गया, आपका बिहार हो गया, आपका मध्य प्रदेश हो गया, आपका राजस्थान, आपका उड़ीसा, इन सभी स्टेट्स ने अच्छा काम किया है। टॉप पे कौन रहा है? उत्तर प्रदेश। लगभग साढ़े तीन करोड़ के लोग करीब लोग हैं जो कहीं ना कहीं आपके इससे बाहर आए हैं। गेटिंग द पॉइंट? तो ये एक बहुत अच्छा नंबर है इन सभी स्टेट्स के लिए, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आपको पता होनी चाहिए थी। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर इतनी तेज़ी से हम कैसे ये मल्टी डायमेंशनल Poverty को कम कर पा रहे हैं, कैसे इन स्टेट्स ने, जैसे उत्तर प्रदेश ने साढ़े तीन करोड़ लोगों को 2015 से लेकर 2019-21 तक इतनी तेज़ी से साढ़े तीन करोड़ लोगों को कैसे एमपीआई से बाहर निकाल दिया, कैसे मल्टी डायमेंशनल Poverty से बाहर निकाल दिया। देखो ध्यान से समझो, बहुत सारे कारण हैं, पर एक एग्जाम्पल समझो। हमने अभी क्या पढ़ा, हमने देखा ना मल्टी डायमेंशनल Poverty, इंडिया वाला जो नेशनल मल्टी डायमेंशनल Poverty है, उसमें एक पैरामीटर क्या था, वो था सर एसेट्स। एसेट्स के अंदर याद है क्या क्या इंक्लूड किया था? एक याद करो बैंक अकाउंट इंक्लूड किया था, आया ना याद? ठीक है। अब टाइम याद करो 2015 का, उस टाइम तो सर बैंक अकाउंट बहुत कम होते थे। याद करो प्रधानमंत्री जनधन योजना, जब हमारी ये करंट सरकार आई थी तब वो प्रधानमंत्री जनधन योजना लेके आई थी, बिल्कुल सही बात है। उस पर्टिकुलर योजना के अंतर्गत हमने नए नए बैंक अकाउंट खुलवाए गए, करोड़ों ही लोगों के बैंक अकाउंट खोले गए।
तो क्या आपको नहीं लगता जो नंबर 2015 में एसेट्स वाले कैटेगरी के अंदर बहुत कम था, क्योंकि लोगों का फाइनेंशियल इंक्लूजन ही नहीं था, उनके पास बैंक अकाउंट ही नहीं थे, क्योंकि बैंक अकाउंट खुल गए, अब कहीं ना कहीं वो नंबर बढ़ जाएगा, तो लोग क्या मल्टीडायमेंशनल Poverty से बाहर नहीं आएंगे क्योंकि वो फाइनेंशियल इंक्लूजन वाला पार्ट अब ठीक हो गया है? बिल्कुल सही बात है। तो वो एक मेजर कारण रहा है। और क्या कारण रहे हैं? देखो और कारण और समझाता हूं। जैसे आप समझो यहां पर एक पैरामीटर पड़ा था एसेट के अंदर ही, क्या? कुकिंग फ्यूल। मैंने एग्जांपल दिया था ना कि अगर आप लकड़ी को यूज करते हो, बालन के लिए यूज करते हो, तो कहीं ना कहीं वो एक उससे दिखता है कि आपके पास अभी सिलेंडर नहीं है, बाकी गैस वाली चीज़ें नहीं है, तो वो एक खराब चीज़ होती है। अगर आप लकड़ी को यूज़ कर रहे हो तो आपको ग्लोबली मतलब आपको मल्टीडायमेंशनल पुअर माना जाएगा, मतलब वन ऑफ the aspects के अंदर। फिर अगर आपके पास सिलेंडर आ गया तो आप वो पैरामीटर के अंदर अच्छा परफॉर्म करोगे, बिल्कुल सही बात है। अब याद करो, क्या हमारी सरकार ने इसके रिगार्डिंग कोई स्कीम नहीं लेकर आई थी? याद करो, उज्ज्वला योजना नहीं सुना कभी? सुना है ना? क्या हुआ था इसमें? गरीबों को क्या, महिलाओं को क्या दिया जा रहा था? महिलाओं को सिलेंडर दिए गए थे। तो अगर पहले उनके पास कुकिंग फ्यूल था तो कहीं ना कहीं कुकिंग फ्यूल से कहाँ पे आ गया वो? सिलेंडर के ऊपर आ गए। तो क्या इस पैरामीटर के अंदर हमने अच्छा परफॉर्म नहीं किया? बिल्कुल किया है। तो जब ये दो पैरामीटर इतने बढ़ गए हैं तो आपको नहीं लगता ये लोग उससे बाहर आएंगे मल्टीडायमेंशनल Poverty से? बिल्कुल बाहर आएंगे। बाकी और भी चीज़ों के अंदर काम हुआ है, पर इनके अंदर काफ़ी अच्छा काम हुआ है, ठीक है। बाकी आप चीज़ें देख सकते हो, आपका पीने का पानी हो गया, उसके अंदर अच्छा काम हुआ है, आपकी हाउसिंग हो गया, आपका इलेक्ट्रिसिटी, हमारी सरकार की कोशिश है कि हर घर तक कहीं ना कहीं हम ना बिजली लेकर जाएं, तो अगर लोगों के घरों तक बिजली जाएगी तो वो भी हेल्प करेगा। एसेट्स हो गया, बैंक अकाउंट हो गया, इन सभी ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले किया है। एजुकेशन और हेल्थ में भी काम हुआ है, पर जिस लेवल तक हमने ये एसेट वाली कैटेगरी के अंदर काम किया है ना, उसके कंपैरिजन में कम हुआ है। आई बात समझ में? तीन डिस्कस किए थे ना, एक था आपका हेल्थ और एक था एजुकेशन, एक जो आपका तीसरा कैटेगरी थी आपका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वाला, ठीक है ना, हमने डिस्कस किया ना तीन कैटेगरीज। तो इनमें क्या हुआ है ना कि हमारा जो ये तीसरा वाला पार्ट था स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इसके अंदर हमने अच्छा काम किया है, काम इनमें भी किया है, पर ज़्यादा अच्छा काम कहाँ हुआ है? आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के अंदर। I hope ये वाला एस्पेक्ट आप अच्छे से समझ गए होंगे। Is that clear? ठीक है, तो ये लेटेस्ट डेटा था जो हमें पता होना चाहिए, ठीक है ना। ग्लोबल मल्टीडायमेंशनल Poverty इंडेक्स के ये डेटा था, हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड, ये यहाँ पे मैंने आपके लिए मेंशन कर दिया है, ठीक है ना। हमने समझ भी लिया है इनको कि कैसे वन थर्ड वेटेज हेल्थ की है, वन थर्ड एजुकेशन की है, वन थर्ड आपके लिविंग स्टैंडर्ड की है, और इनके फर्दर कैटेगराइजेशन भी हम पढ़ ही चुके हैं। ये क्लियर हुआ? ठीक है, ठीक है ना। आप बाकी चीज़ें नोटिस कर सकते हो, कुछ और डेटा भी मैंने यहाँ पे आपके लिए दिया हुआ है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपको कई बार यूज़ करना हो ना, आप उसको यूज़ कर सकते हो। जैसे जो ग्लोबल मल्टीडायमेंशनल Poverty इंडेक्स है ना, इन्होंने पहले एक और डेटा दिया था, वो क्या था कि 2006 से लेकर 2016 के बीच में, ये 10 साल के अंदर हमने 27 करोड़ लोगों को, ठीक है, 271 मिलियन मतलब 27.1 करोड़ लोगों को हमने मल्टीडायमेंशनल Poverty से बाहर निकाला है। तो बहुत सारे मैंने आपको डेटा दे दिए हैं, आपको कुछ डेटा इनमें से आप याद रख लो ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन आए अब डेटा के माध्यम से उसको आंसर कर पाओ, ठीक है ना। अर्बन एरियाज के अंदर अगर आप Poverty देखोगे दैट इज 13.7% और रूरल एरियाज के अंदर आपको Poverty 25.7% देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल अगर आपको बात करना हो तो 21.9%। हमारी जो तेंदुलकर कमेटी थी अभी डिस्कस भी करूंगा, तो वो नंबर्स भी यहाँ पे आपके सामने दिए हुए हैं, ठीक है। सर Poverty समझ आ गया, मल्टी डायमेंशनल भी समझ आ गया, आपने जो बाकी चीज़ें बात करी वो इंडेक्सेस वगैरह वो भी सब समझ आ गए। अब ये बताओ सर कि Poverty है क्यों इंडिया में? मैंने बताया कि Poverty कम हो रही है, ये बात बिल्कुल ठीक है, पर कोई ना कोई कारण तो रहा होगा कि Poverty क्यों एग्जिस्ट करती है इंडिया में अंदर, है कि नहीं? तो वहां पर ना बहुत सारे कारण हैं। जैसे कि आप खुद सोचो, अक्सर ना लोग ऐसा बोलते हैं कि आप आज जो भी हो ना, कहीं ना कहीं आप अपने पिछले टाइम का फल है, ठीक है ना। अगर मान लो इंडिया आज गरीब है, इंडिया नहीं बोलूंगा मतलब इंडिया में काफ़ी सारे लोग अगर गरीब हैं तो कहीं ना कहीं उसके पीछे का कारण क्या है, हिस्टोरिकली हमें जाना पड़ेगा। अब 1947 में हम आज़ाद हुए, है कि नहीं? तो उससे पहले 200-250 साल हमारे ऊपर किसने राज किया? हमारे जो ब्रिटिश एम्पायर था उसने राज किया, है कि नहीं? चाहे आप ईस्ट इंडिया कंपनी की बात कर लो, ब्रिटिश राज की बात कर लो। अब उस टाइम के ऊपर हुआ क्या, ये 200-250 साल का टाइम क्या है? इसके पहले अगर आप नोटिस करोगे ना, इंडिया को सोने की चिड़िया बोला जाता था। इसके बाद हालत बिल्कुल ही खराब हो गई हमारे देश की। क्यों हुआ सर ऐसा? क्योंकि भैया ये जो ब्रिटिशर्स थे इन्होंने क्या किया है, बेसिकली हमारी कंट्री को लूटा है। तो हिस्टोरिकल रीजन एक मेजर कारण रहा है। इसके पहले, ब्रिटिशर्स से पहले इंडिया में एग्रीकल्चर भी अच्छा काम कर रहा था, हमारे यहाँ पे इंडस्ट्री भी ठीक ठाक परफॉर्म कर रही थी, तो कहीं ना कहीं ना हम अच्छे खासे आगे बढ़ रहे थे। पर ब्रिटिशर्स आए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला नहीं ऐसा कैसे, ठीक है ना। तो होता क्या था, ये रहा आपका इंग्लैंड और ये रहा आपका इंडिया, ठीक है। इंडिया से क्या हो रहा था, यहाँ से हम रॉ मटेरियल यहाँ भेजा करते थे, वहां से फाइनल गुड्स बन के फिर वापस इंडिया में आते थी। तो इंडिया यहाँ पर क्या बन गया, इंडिया बन गया रॉ मटेरियल का एक्सपोर्टर एंड साथ ही साथ हम इंपोर्ट करवाते थे फाइनल गुड्स। तो कहीं ना कहीं इंडिया में जो अलग अलग फैक्ट्रीज थी वो बिल्कुल बंद पड़ गई, बिल्कुल ठप पड़ गई। एग्रीकल्चर के ऊपर इतना सत्यानाश हो गया, ठीक है, चाहे आप ज़मींदारी सिस्टम देख लो और इस तरह के जो एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम्स थे उन्होंने एग्रीकल्चर को भी ख़त्म कर दिया, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बिल्कुल ही ख़त्म होगी। तो क्या आज इंडिया में गरीबी है, क्या उसके पीछे कारण हिस्टोरिकल रीज़न नहीं है? बिल्कुल है। तो ये historical reason one of the main aspect है इंडिया में आज के टाइम पे Poverty एग्जिस्ट करने का। बाकी देखो इकोनॉमिक रीजंस, जैसे फॉर एग्जांपल आप बात कर लो यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी की। सर वो कैसे? <clears throat> देखो आगे हम ना एग्रीकल्चर एक टॉपिक को पढ़ेंगे भी, ठीक है, मैं आपको उसके अंदर और डेटा भी दूंगा, पर एक्चुअल में आप नोटिस करना होता क्या है ना, मान लो ये पीस ऑफ लैंड है, ये खेत है, ठीक है ना। अगर मान लो ये खेत होगा बड़ा, तो उसके क्या होगा, कहीं ना कहीं उसके अंदर अगर बड़ा खेत होता है ना, आप उसके अंदर आप टेक्नोलॉजी यूज़ कर पाओगे, आप ट्रैक्टर हो गया, आप फर्टिलाइज़र हो गया, इस तरह की चीज़ों को यूज़ कर पाओगे। अब इन सबसे क्या होगा, इन सबसे आपकी जो इस पर्टिकुलर एरिया की जो प्रोडक्टिविटी होती है आप उसको काफ़ी तेज़ी से बढ़ा सकते हो। मतलब कहने का मतलब कि इस एरिया से आप अच्छा खासा आउटपुट लेकर आ सकते हो। पर अगर आप मान के चलो कि मान लो अगर छोटी सी ज़मीन है, अब कहाँ पर आप यहाँ पे ट्रैक्टर चलाओगे, कैसे वहाँ पे, एक तो किसान जो इसके ऊपर काम कर रहा है उसके पास उतना पैसा भी नहीं होगा, ठीक है ना। तो इंडिया में अगर दरअसल अगर बात करूँ ना, तो यहाँ पर हमारे यहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम है। तो अगर हम एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं है, कहीं ना कहीं हमारी किसानी की हालत तो ख़राब ही रहेगी ना। ये पॉइंट को ना हम और भी अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे जब हम एग्रीकल्चर पढ़ेंगे। अगर आपको थोड़ा सा मैं बता दूं कि ऑन एन एवरेज ना इंडिया में जो एवरेज लैंड होल्डिंग साइज है ना वो 1.08 हेक्टेयर है। मतलब हमारे जो खेत है ना उनका साइज बहुत ही छोटा है। हमारे जो लगभग छियासी परसेंट किसान है ना वो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं। कहने का मतलब क्या, उनके पास जो ज़मीन है वो बहुत ही कम है। तो जब ज़मीन बहुत ही कम होगी, कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी तो कम ही होगी, ठीक है ना। एक आपके दिमाग में डाउट और आ रहा होगा कि सर स्मॉल एंड मार्जिनल का मतलब क्या होता है। देखो जो आपकी ज़मीन होती है ना उसके हिसाब से आपको आपका जो किसान होता है उसके बात करते हैं कि क्या वो छोटा किसान है, बड़ा किसान है, कैसा है। तो अगर आपकी ज़मीन का साइज़ लेट से ज़ीरो से एक हेक्टेयर के बीच में है तब उसको बोलते हैं हम मार्जिनल फार्मर। अगर हम बात करते हैं एक से दो हेक्टेयर के बीच में, उसको हम बोल देते हैं स्मॉल फार्मर। अगर होता है लैंड होल्डिंग साइज़ आपका दो से दस हेक्टेयर का, उसको बोल देते हैं हम मीडियम फार्मर। और अगर हम बात करते हैं दस हेक्टेयर से ज़्यादा की, तो इनको बोलते हैं हम लार्ज फार्मर। और सर अगर इंडिया की बात करते हैं ना, तो लगभग जो 86 परसेंट फार्मर्स हैं हमें ये पहली दो कैटेगरीज में देखने को मिल जाएंगे। तो देखो अगर हमारे सारे के सारे मतलब लगभग छियासी परसेंट जो किसान हैं वो छोटे किसान हैं, तो आप खुद बताओ ना कहाँ से एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी आएगी। इतने सारे लोगों को उतना मतलब आप जानते हो ठीक है एग्रीकल्चर के रिगार्डिंग कि प्रॉपर इनपुट्स नहीं मिल पाते और इश्यूज रहते हैं, कई बार लोन लेना पड़ जाता है, लोन लेने के फिर अलग दिक्कतें आती हैं, मनी लेंडर से लोन ले लिया कहीं ना कहीं डेट ट्रैप में फंस जाते हैं। तो ये सारे इश्यूज यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी कम होना एक दूसरा कारण बन जाता है। उसी तरह से तीसरा हो गया आपका सोशो कल्चरल। सोशो कल्चरल कैसे, देखो इसको भी समझो। जैसे मान लो एक इंसान है, ठीक है, थोड़ा सा गरीब फैमिली से है, ठीक है, पर इसके आसपास के एरिया में कोई और थोड़ा ठीक ठाक वाला परिवार रहता है, ठीक है ना। एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है ना, आपको थोड़ा और अच्छे से समझाता हूँ।
जैसे कि एग्जांपल लो, मान लो ये है वैभव, ठीक है ना, और ये है मान लो, ये है मान लो अंकित, ठीक है ना। जो वैभव है ना वो थोड़ा गरीब परिवार से है, ठीक है ना, he belongs to a poor family, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आप मान लो ये मिडिल क्लास से है, एग्जाम्पल लेके चलते हैं, ठीक है। अब कल को ना अंकित अपने घर में शादी करता है, लेट्स से उसके बेटे या बेटी की शादी करता है किसी की भी, तो क्या होता है, अंकित ना खूब पैसा खर्च करता है, काफ़ी बड़ी शादी करता है, ठीक है ना। तो कल को ना जब वैभव अपनी बेटी की शादी करेगा तो वैभव के ऊपर भी ना दबाव होगा। किस बात का दबाव? कि यार मैं भी ना बड़ी शादी करूंगा। समझ पाए हो? हम लोग ना पता क्या करते हैं, हम लोग शादी या जो इस तरह के और इवेंट्स होते हैं, कोई भी ऐसे रिलीजियस इवेंट्स भी हो सकते हैं, हम ऐसा सोचते करते हैं कि दुनिया को हमें दिखाना है कि यार हमारा, हम ना बहुत ऐसे बढ़िया कर सकते हैं, ठीक है ना। और शादी जैसे कई बार होता है कि एक ही बार होती है तो लोगों को लगता है कि नहीं यार इसको पूरा अच्छे से करा जाए, ठीक है। तो कई कई बार ना काफ़ी लोग क्या करते हैं कि शादी को बहुत बड़ा बनाने के चक्कर में लाखों रुपए का लोन ले लेते हैं, किसी ना किसी से कर्जा ले लेते हैं। अब क्या कर रहे हैं, कर्जा लेने की वजह से शायद उसके बाद उसके पास रीपेमेंट की कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हो ना ये गरीब फैमिली से है वैभव, तो तो वैभव के पास उतने पैसे ही नहीं है कि कहीं ना कहीं वो क्या करे, उसको रीपे कर पाए। पर वो चाहता है कि नहीं यार मेरी बेटी की शादी है, मुझे तो पैसा देना पड़ेगा। कई बार आप दहेज की बात कर लेते हो तो इसको दहेज कई बार हो सकता है देना पड़े। तो ऐसी वजह से भी ना कहीं ना कहीं ये क्या हो जाएगा, शायद इसकी सिचुएशन ऑलरेडी खराब थी, वो सिचुएशन और भी ज़्यादा खराब हो जाएगी। तो सोशियो कल्चरल रीजंस भी ना कहीं ना कहीं कारण बनते हैं इंडिया में poverty के, ठीक है ना। हम इस तरह की चीज़ों के ऊपर ज़्यादा खर्च कर लेते हैं कि दिखावे के ऊपर जो खर्च किया जाता है ना, वो सारी चीज़ें भी कहीं ना कहीं इंडिया में poverty का कारण बनती हैं। और यहाँ सिर्फ मैं शादी की बात नहीं कर रहा, शादी के अलावा भी जो रिलीजियस फंक्शंस होते हैं कई बार उनमें भी हो सकता है, ठीक है। इस तरह के अलग अलग जो इवेंट्स होते हैं आप समझ गए होंगे। ये हो गया आपके सोशो कल्चरल रीजन्स। उसी तरह से एक आ जाता है आपका गवर्नेंस के कारण। देखो मैंने क्या बताया, मैंने बताया कि सरकार अलग अलग स्कीम्स लेके आती है, मनरेगा हो गया, कोई भी आप स्कीम देख लो, ठीक है ना। पर आप खुद बताओ कि अगर अगर कहीं ना कहीं इन स्कीम्स के अंदर कुछ हद तक हमें कुछ करप्शन देखने को मिले तो क्या फ़ायदा उस चीज़ का। अब अगर आप याद करो, हमारे प्रधानमंत्री हुआ करते थे राजीव गांधी जी, ठीक है ना। तो उन्होंने एक बात बोली थी कि अगर ना मान लो मैं सौ रुपया दे रहा हूँ किसी गरीब के पास, अगर सौ रुपया पहुंचना है तो होता पता क्या है, दरअसल में उसमें से सिर्फ पंद्रह रुपये ही गरीब के पास पहुंच पाते हैं, बाकी के पचासी रुपये भैया ये बीच में ख़त्म हो गए, आपके जो करप्शन करने वाले लोग हैं ना उन्होंने पचासी रुपये बीच में खा लिए। गेटिंग द पॉइंट. अब ये नंबर ऑब्वियसली पचासी रुपये नहीं है, अब तो नीचे आ चुका है, पर करप्शन आज के टाइम पर भी आप जानते हो थोड़ी एग्जिस्ट करती है। अगर करप्शन रहेगी तो हमने जो पैसा एलोकेट करना था गरीबों को बेहतर स्थिति में लेकर आने के लिए, जब उन तक पहुंचेगा ही नहीं वो पैसा, तो वो गरीब तो रहेंगे ही। तो गवर्नेंस जैसे कारण भी कई बार इसके पीछे का रीज़न बन जाते हैं poverty के पीछे। इसके अलावा सर और क्या कारण है? इसके अलावा आप नोटिस करो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन।
आप नोटिस करो हमारे जो ना स्पेशली टाइम था 1970 के बाद का, 1960 से लेकर 80 90 के बीच का, या उसके बाद भी इनफैक्ट हमारी जो जनसंख्या है बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ी है। और 1950 के बाद आप पूरा टाइम देखो ना, बहुत तेज़ी से हमारे यहाँ पे जनसंख्या बढ़ती जा रही है। अब होता क्या है, हमारे यहाँ पे उतने रिसोर्सेज हैं नहीं, पर जनसंख्या बहुत ज़्यादा है। अब इतनी बड़ी जनसंख्या को खाना भी खिलाना है, उनके लिए रोज़गार भी लेकर आने हैं, रोज़गार जनरेट करने हैं, बहुत सारी चीज़ें करनी हैं, पर उतने रिसोर्सेज हैं नहीं हमारे पास। जब इस तरह से मिसमैच होगा कि लोगों को रोज़गार चाहिए पर रिसोर्सेज हैं नहीं, तो क्या होगा? बेरोज़गारी बढ़ेगी, एम्प्लॉयमेंट है नहीं, बेरोज़गारी बढ़ती रहेगी, poverty बढ़ती रहेगी, है कि नहीं? ऊपर से आप नोटिस करो, हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, स्किल्स हो गया, unemployment, ये अभी तक हम उस लेवल तक नहीं पहुंच पाए हैं, ठीक है। अच्छी हेल्थ, जैसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में देखा होगा, जिस तरह का हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए था, शायद उस तरह का हमारे यहाँ पे अभी तक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। आज के टाइम पर भी ऊपर भी लोगों को अच्छी शिक्षा नहीं मिल पाती। याद करो poverty के अंदर हेल्थ, एजुकेशन, ये सारे एस्पेक्ट्स आते हैं। तो ये जब चीज़ें नहीं होंगी तो आप पुअर हुए, गेटिंग इट। उसी तरह से अच्छे स्किल्स नहीं है, बेरोजगारी ज़्यादा है इंडिया के अंदर, तो वो भी एक कारण बनता है गरीबी का, ठीक है ना। क्योंकि अगर आप नोटिस करो, अगर, अगर रोजगार ही नहीं है तो कैसे आप अपनी फैमिली को, अपने आप को गरीबी रेखा से बाहर लेकर आ पाओगे? नहीं लेकर आ सकते। तो बेरोजगारी भी एक कारण बनता है। इसके अलावा ना एक कारण कहीं ना कहीं बनता है जो कि एक्चुअली हाँ आज हम पढ़ेंगे भी, दैट इज inequality. देखो हम लोग ना क्या करते हैं, हम लोग सुनते रहते हैं बहुत सारी चीज़ें कि इंडिया आठ परसेंट से ग्रो कर रहा है, इंडिया सात परसेंट से ग्रो कर रहा है, ये सारी हम बातें सुनते रहते हैं, पर इसमें ना कुछ चीज़ें छूट जाती हैं। आप भले ही बोलो कि हाँ इंडिया बहुत आगे बढ़ रहा है, पर क्या इसका मतलब ये है कि इंडिया के 140 करोड़ लोग आगे बढ़ रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं ऐसा है कि नहीं। हो सकता है कि ये जो इंडिया आगे बढ़ रहा है इसके अंदर मान लो हो सकता है सिर्फ दस लोग आगे बढ़ रहे हो, है कि नहीं, और बाकी लोग नीचे जाते जा रहे हो। तो अगर ऐसा हो रहा है कि इंडिया में पैसा तो जनरेट हो रहा है पर उसका जो फायदा है वो कुछ अमीरों को ज़्यादा मिल रहा है और गरीबों को बिल्कुल नहीं मिल रहा, तब वो भी तो एक poverty का कारण बनेगा, नहीं मिलेगा? बिल्कुल बनेगा। तो होता पता क्या है, जब जब ऐसा होता है कि अमीर ज़्यादा अमीर होता जा रहा है और गरीब ज़्यादा गरीब होता जा रहा है, तब वो गरीबी का कारण बनता ही बनता है। तो सिर्फ आगे बढ़ना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, पर वो आगे बढ़ने के जो बेनिफिट्स हैं वो सबको मिलने चाहिए, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट. याद करो लास्ट चैप्टर हमने पढ़ा था किसके बारे में, इंक्लूसिव ग्रोथ, याद करो उसमें पढ़ा था, मैंने बताया था ये चीज़ inequality के बारे में, ऑक्सफैम की रिपोर्ट भी समझाई थी उस टाइम के ऊपर, आज भी पढ़ेंगे उसको। पर ये वही बातें कर रही जा रही हैं कि सिर्फ आगे बढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है, कहीं ना कहीं उसके बेनिफिट्स सबको मिलने चाहिए। बाकी फाइनेंशियल इंक्लूजन करो, ठीक है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर ढंग का ना होना, ये भी कुछ कारण बनते हैं, ठीक है ना। अगर मान लो आपने कुछ बेनिफिट्स देने हैं किसी को, डायरेक्टली उनके खातों तक पहुंचाना है, तो अच्छी बात तभी होगी ना, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर तभी हो पाएगा जब सामने वाले का एक बैंक अकाउंट हो, ठीक है। तो वो भी काम कर रहे हैं हम इस डायरेक्शन में, अच्छा काम किया भी है, पर अभी और काम करना यहाँ पे बचा हुआ है। तो ये कुछ कारण बनते हैं poverty के पीछे के, ठीक है। मैं इस पर्सपेक्टिव से डेफिनेटली पॉइंट है, even if I am recalling it correctly तो दो हज़ार इक्कीस का पेपर देखना, uh, उसमें भी पूछा गया, और दो हज़ार इक्कीस का जीएस पेपर वन और 2022 का जीएस पेपर टू, उसके अंदर Poverty के ऊपर क्वेश्चन आए हैं। तो सिर्फ इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से नहीं, सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से एंड सोशल जस्टिस के पर्सपेक्टिव से ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब देखो, कारण तो हमें समझ लिए कि Poverty के पीछे के क्या क्या कारण हैं, हमें ये भी जानना है कि गरीबी के कारण उसका इफेक्ट क्या होता है, क्या क्या उसके पीछे ना, क्या गरीबी होने की वजह से क्या इंपैक्ट आता है हमारी सोसाइटी के ऊपर, वो भी समझना है। देखो, एक तो आप समझो इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस, क्या इकोनॉमिक क्या, क्या, ऐसे कॉन्सिक्वेंसेस रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल याद करो chapter number two, chapter number two के अंदर हमने क्या पढ़ा था, जीडीपी के बारे में पढ़ा था। जीडीपी का फॉर्मूला क्या था बताओ मुझे। GDP is equal to C plus I plus G plus N X, पढ़ा था या नहीं पढ़ा था? बिल्कुल। ये सी क्या होता है सर, याद करो, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर याद है या नहीं याद है? बिल्कुल याद है। प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर याद है ना। तो कहीं ना कहीं अगर मान लो आपके पास पैसे ही नहीं है, क्यों पैसे नहीं है? क्योंकि आप गरीब हो, तो आपके पास पैसे ही नहीं है, तो आप कैसे खर्च करोगे? अगर आप खर्च ही नहीं करोगे, कहीं ना कहीं उससे क्या होगा, हमारी जीडीपी कम हो रही है, जीडीपी कम हो रही है, लोगों को रोजगार नहीं मिल रहे, ये सारी चीज़ें साथ साथ तो लिंक्ड हैं। तो इस तरह से होता पता क्या है, अगर किसी देश में गरीबी होती है तो वहां पर जीडीपी ग्रोथ रेट कम होती है, क्योंकि डिमांड ही उतनी नहीं होती। अदरवाइज होता क्या है, मान लो आपके पास थोड़े बहुत पैसे हैं तो आप नई नई चीज़ों पे खर्च करोगे, उस खर्च की वजह से कहीं ना कहीं आपकी जो जीडीपी का पहिया है ना वो साथ साथ घूमता रहेगा, आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ मूव होती रहेगी, लोगों को रोजगार मिलते रहेंगे। पर वो ना होने की वजह से आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ हो नहीं पाती, ठीक है ना। और गरीबी ज़्यादा रहती है कहीं ना कहीं। आप खुद देखो, इंडिया के पास 140 करोड़ लोग हैं, ये कोई खराब चीज़ नहीं है। खराब चीज़ तब है अगर ये जो लोग हैं ना इतने ज़्यादा 140 करोड़, अगर ये कुछ काम नहीं करते। गेटिंग द पॉइंट? अगर 140 करोड़ के पास मान लो प्रॉपर स्किल्स हैं, तो अच्छी हेल्थ है, अच्छी एजुकेशन है उनके पास, तो शायद हमारी कंट्री बहुत तेजी से आगे प्रोग्रेस कर सकती है। पर अगर ऑन द अदर हैंड इनको अच्छे रोजगार नहीं मिलेंगे, ठीक है ना, अच्छे स्किल्स नहीं इनको प्रोवाइड किए जाएंगे, प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज नहीं होंगी, तो क्या करेंगे, हो सकता है ये नशे में चले जाए, ठीक है ना, ये ड्रग्स की फील्ड में चले जाएं, इस तरह की चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व हो सकते हैं, गलत कामों के अंदर इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो लोग होना गलत बात नहीं है, लोगों का अच्छा स्किल ना होना that is a wrong thing, ठीक है ना। तो डेमोग्राफिक जो डिविडेंड की हम बात करते हैं ना कि हमारे पास इतने सारे लोग हैं, अगर उनको अच्छे स्किल्स नहीं दिए जाएंगे ना और वो गरीबी में चले जाएंगे, तो कहीं ना कहीं वो डेमोग्राफिक डिजास्टर भी बन सकते हैं। तो ये भी इकोनॉमिकली हमारे लिए Poverty इस तरह से नेगेटिव इंपैक्ट हो सकती है। बाकी आप खुद देखो, मैंने क्या बताया, सरकार इतनी सारी स्कीम्स लेकर आ रही है, मनरेगा के ऊपर सरकार खर्च करती है, आयुष्मान भारत के ऊपर सरकार खर्च करती है, जिस भी आप स्कीम का नाम लो लो। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, सरकार बहुत ज़्यादा खर्च कर रही है। ये क्यों खर्च कर रही है? कहीं ना कहीं लोगों को गरीबी से बाहर करने के लिए खर्च किया जा रहा है। अगर आप खुद सोचो, अगर गरीबी होती ही ना तो शायद सरकार को इतना सारा खर्च ना करना पड़ता, पर क्योंकि इंडिया में गरीबी है तो सरकार को खर्च करना पड़ रहा है। इससे पता क्या हो रहा है, सरकार को कर्जा लेके लोगों के ऊपर खर्च करना पड़ता है। आपने भी कई बार नोटिस किया होगा ना, कहते हैं कि सरकार का कर्ज काफी बढ़ता जा रहा है। कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स का कई बार बात करी जाती है कि स्टेट गवर्नमेंट का खर्च बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। तो अगर एक देश में गरीबी होती है ना तो सरकार के लिए खर्च करना बहुत ज़्यादा ज़रूरत बन जाता है, एक तरह की मजबूरी बन जाता है। और जब ऐसी सिचुएशन होगी तो आप खुद नोटिस करो, सरकार को जब ज़्यादा खर्च करना पड़ रहा है अकॉर्डिंगली कहीं ना कहीं उसका फिस्कल डेफिसिट, इसको पढ़ेंगे वर्ड को, फिस्कल डेफिसिट आप इतना समझो बस कि सरकार को ज़्यादा कर्ज लेना पड़ता है, ठीक है। तो ये एक इशू हो गया। बाकी साथ ही साथ गरीबी ज़्यादा होगी तो बेरोजगारी ज़्यादा होगी, ये आपस में दोनों पॉइंट्स लिंक्ड हैं। ये तो देखो हो गया इकोनॉमिक सेंस में हमने बात करी। उसी तरह से पॉलिटिकल और गवर्नेंस की सेंस में अगर आप नोटिस करोगे ना तो वहां पर भी आपको Poverty के एस्पेक्ट से कुछ देखने को मिलेंगे। सर अब इसका क्या मतलब है गवर्नेंस एंड पॉलिटिकल के अंदर? आप खुद सोचो, अगर एक इंसान है, ठीक है ना, उसको नहीं मिलता अच्छा रोजगार, अच्छी गरीबी में ही अभी वो रह रहा है, तो क्या करेगा? कहीं ना कहीं हो सकता है वो रॉयट्स, प्रोटेस्ट इनमें जा सकता है, ठीक है ना, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन हो सकता है कम हो जाए, ठीक है ना, और साथ ही साथ सर्विस डिलीवरी के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क उठ जाता है। तो ये सारे इश्यूज भी पॉलिटिकल सेंस में भी आप नोटिस देख सकते हो। देखो मैं ऐसा नहीं कह रहा कि गरीब लोग ही होते हैं इसके अंदर, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं बोल रहा, पर कई बार ना ऐसा देखा गया है कि अगर मान लो कोई इंसान गरीब है, गरीब के अंदर इंक्लूडिंग the person जिनके पास अच्छी एजुकेशन नहीं है, मैंने बार बार बता रहा हूँ एजुकेशन भी गरीबी के अंदर इंक्लूड होती है। अगर मान लो किसी इंसान के पास अच्छी एजुकेशन नहीं है, वो प्रॉपरली चीज़ों के अंदर अवेयर नहीं है, तो शायद ना इस इंसान को बहकाना थोड़ा आसान हो जाता है, ठीक है। आप लोग भी कई बार नोटिस करते हो ना कि जैसे कई बार दंगे होते हैं या फिर ना कई बार धर्म के नाम के ऊपर कुछ लड़ाई वगैरह देखने को मिलती है, तो काफ़ी बार ना इनको जो जो लोग अच्छे पढ़ा लिखा नहीं होते या फिर जिनके पास अच्छे मतलब you know अच्छी समझ नहीं होती, कई बार उनको ना आसानी से लोग ना बहका देते हैं कि हाँ यार ये धर्म वाले लोग गलत हैं या फिर इसको अगेंस्ट ऐसा हमें करना चाहिए, दंगे वगैरह में ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट इनके देखने को मिलती है। तो वो भी कुछ इस तरह के इश्यूज हमें देखने को मिलते हैं। मैं फिर से रीआइटरेट कर दूं, मैं ये नहीं कह रहा कि गरीब लोग ऐसा करते हैं, बिल्कुल भी नहीं। मेरा कहने का मतलब बस इतना था, जो लोग कहीं ना कहीं जिनके पास प्रॉपर एजुकेशन, एजुकेशन का मतलब ये नहीं कि पढ़ाई लिखाई, एजुकेशन का मतलब जो प्रॉपर अवेयर नहीं होते चीज़ों के रिगार्डिंग, वहां पर कई बार ना हमारे political and governance related issues के अंदर कंसर्न पैदा हो सकता है। आगे बढ़े, that is कुछ सोशल कॉन्सिक्वेंसेस भी इसके हो सकते हैं। सोशल कॉन्सिक्वेंसेस किस किस तरह के, जैसे फॉर एग्जांपल अच्छा स्वास्थ्य नहीं मिलेगा तो माल न्यूट्रिशन हो सकता है, साथ ही साथ वेस्टिंग, स्टंटिंग। सर ये क्या होता है वेस्टिंग स्टंटिंग? देखो वेस्टिंग का मतलब होता है, आप एक बच्चे को देखना, कई बार ना कुछ बच्चे बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी ना हाइट तो बढ़ती रहती है पर उनका ना वेट नहीं बढ़ता, कि लंबे हो जाते हैं काफ़ी पर उनका बॉडी का वेट कम ही रहता है, उनको बोलते हैं वेस्टिंग। उसी तरह से एक होता है स्टंटिंग। स्टंटिंग का मतलब कि आपकी उम्र बढ़ती जा रही है पर आपकी हाइट ही बहुत कम है, मतलब जो होता नहीं कि कम हाइट के रह गए, उनकी मतलब उम्र बढ़ती जा रही है पर हाइट नहीं बढ़ रही। तो अगर अच्छा स्वास्थ्य नहीं मिलेगा, अच्छा खाना नहीं मिलेगा, तो वेस्टिंग, स्टंटिंग, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। कई बार बच्चों की डेथ हो जाती है, तो ये भी हाई मोर्टेलिटी रेट हो गया। ये भी क्या है इसके पीछे का कारण? इसके पीछे का कारण भी आपका जो Poverty है, आपकी गरीबी ही है। इसके अलावा ना एक एस्पेक्ट और है, वो क्या है आपका फेमिनाइजेशन ऑफ Poverty. सर इसका क्या मतलब होता है? देखो गरीबी वैसे तो सबको इम्पैक्ट करती है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, चाहे वो पुरुष हो, महिला हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, सबको इम्पैक्ट करती है। पर ऐसा देखा गया है कि जैसे जो महिलाएं होती हैं और जो बच्चे होते हैं, इनके ऊपर थोड़ा ज़्यादा इम्पैक्ट आता है गरीबी का। ठीक है, आप आप खुद इमेजिन करना, मैं आपको समझाता हूँ। मान लो ना कि आप अपनी खुद की फैमिली को एक बार देखना, आप नोटिस करोगे ज़्यादातर फैमिलीज में ऐसा देखने को मिलता है कि जो आपके जो जैसे आपके फादर होंगे लेट से, तो आपके फादर शायद फैमिली के अंदर सबसे पहले खाना खाते होंगे, या फिर जो बच्चे हैं वो वो साथ में खाते होंगे। आपकी जो मदर होंगी ना, वो आप नोटिस करोगे कि शायद फैमिली में सबसे आखिर में खाना खाती है। ठीक है, मैंने खुद ये काफ़ी जगह पे नोटिस किया हुआ है। तो अगर मान लो जो मदर है आपकी, वो सबसे आखिर में खाना खा रही है, शायद जो बच गया कई बार वही खाना खा लेती है, मान लो थोड़ा खाना खा लेती हैं, वो शायद खाना उतना न्यूट्रिशियस भी ना हो। अगर मान लो घर में एक सब्जी बनी हुई है और सब्जी खत्म हो गई, तो शायद आपकी जो मदर होंगी वो कहीं ना कहीं नमक से भी खाना खा लेती हैं, ठीक है, रोटी खा लेती हैं। तो महिलाओं के पास ना जितना न्यूट्रिशन जाना चाहिए वो ऑलरेडी नहीं जाता। और अगर ये तो मैं नॉर्मल क्लास की, नॉर्मल मिडिल क्लास की बात कर रहा हूँ, अगर मान लो यही सेम चीज़ अगर हम एक गरीब फैमिली के अंदर इमेजिन करें, वहाँ तो ऑलरेडी खाने की कमी है, ठीक है ना, वहाँ पर तो ऑलरेडी चीज़ें नहीं मिल रही, तो महिलाओं के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलता है, क्योंकि उनकी ऑलरेडी कुछ हेल्थ नीड्स थी, आपने उनको तो चलो फुलफिल नहीं हो पाई गरीबी की वजह से, उनके ऊपर और ज़्यादा मार होगी इसकी। गेटिंग द पॉइंट? तो इसी को कहीं ना कहीं हम फेमिनाइजेशन ऑफ poverty भी बोल सकते हैं। जो सिंगल मदर्स होती हैं उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा मतलब you know इस चीज़ का इंपैक्ट आता है। तो ये कुछ कंसर्न्स रहते हैं विद रिगार्ड्स टू poverty के इफेक्ट्स के ऊपर, जो हमें अच्छे से पता होने ही होने चाहिए। अब जैसे कि मैं बता रहा था आपको कि गरीबी कम करने के लिए ना कोई भी आप एग्जाम्पल दे सकते हो, वो सारे सही रहेंगे। जैसे प्रधानमंत्री, ठीक है ना, ये मनरेगा अलग है, ठीक है, MG NREGA, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, कहीं ना कहीं इससे आपकी जो रोजगार है उसको यहाँ पे गारंटी किया जा रहा है। उसी तरह से आपके पास ये स्कीम है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, जनधन योजना तो मैंने आपको बताया ही, जहां पर आपके जो बैंक अकाउंट्स हैं वो खुलवाए जाएंगे गए हैं, मतलब नेशनल न्यूट्रिशन मिशन हो गया आपका, पोषण अभियान हो गया। ये बात कर लेते हैं किसकी, आपके हेल्थ एस्पेक्ट की बात कर लेते हैं। तो ये सारे अलग अलग तरीके हैं। बाकी इसमें ना आप सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की बात कर सकते हो, आप सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन जो रोल प्ले कर सकती हैं उनकी बात कर सकते हो, कैसे कैसे लोगों के अंदर हम फाइनेंशियल इंक्लूजन लेकर आ सकते हैं, इन सभी की बात यहाँ पे करी जा सकती है। Is that clear? ठीक है, ये सारे इनिशिएटिव्स आप मेंशन कर सकते हो अपने कंक्लूजन के अंदर। ध्यान रखना, मैंने कौन सा एसडीजी बताया था poverty के रिगार्डिंग, नो poverty अचीव करना हमारा क्या है, एसडीजी गोल नंबर वन। क्लियर? ठीक है, ये फेमिनाइजेशन ऑफ poverty मैंने आपको समझा ही दिया। कहीं ना कहीं जो महिलाओं के ऊपर जो नेगेटिव इंपैक्ट ज़्यादा होता है गरीबी का, उसी को बोलते हैं कि poverty, feminization of poverty. Poverty affects greater number of women than man. Women segregated हो जाती हैं, ठीक है ना, कहीं ना कहीं उनके पास अच्छी एजुकेशन नहीं होती, ठीक है ना, अच्छी हेल्थ केयर नहीं होती, ठीक है ना। तो इस तरह से गरीबी का इनके ऊपर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो this is feminization of poverty. UPSC ने क्वेश्चन पूछा हुआ है फेमिनाइजेशन ऑफ poverty के ऊपर, तो ये एस्पेक्ट भी हमें पता होना चाहिए।
अब कई बार ना हमें विशियस साइकिल ऑफ Poverty देखने को मिलता है। सर इसका मतलब क्या है? देखो साइकिल्स ना दो तरह के होते हैं, एक होता है आपका वर्चुअस, वर्चुअस मतलब होता है कोई अच्छा बात, विशियस मतलब होता है थोड़ा खराब बात। तो यहाँ पर ना बात कर रहा हूँ आपकी विशियस साइकिल की। साइकिल आप जानते होंगे, कहीं ना कहीं इस तरह से आपको साइकिल देखने को मिलता है, मतलब साइकिल का जो पहिया होता है इस तरह से देखने को मिलता है। तो विशियस की जब हम बात कर रहे हैं, विशियस का मतलब यही है कि वो एक खराब पहिया है। सर कैसे खराब पहिया है? देखो खुद समझने की कोशिश करो। मान लो आ, एक इंसान के पास ना, या एक जो गरीब इंसान है उसके पास कम पैसे हैं, ठीक है, या उसकी जो कमाई है वो काफ़ी कम है, लो इनकम, ठीक है ना। अगर मान लो उसकी कमाई कम है, कहीं ना कहीं आप खुद बताओ उसके पास खर्चने को पैसे है ही नहीं, तो शायद वो जो अपने उसके स्किल्स होंगे उसके ऊपर काम नहीं कर पाएगा। क्योंकि आप बताओ ना, जैसे मान लो अगर मैं सिर्फ पाँच हज़ार रुपये कमाता हूँ महीने के, एग्जाम्पल लेके चलते हैं, तो क्या मेरे पास पैसा बचेगा? नहीं बचेगा। शायद मेरा पूरा पाँच हज़ार खाने में ही खर्च हो जाए, तो मैं अच्छे स्किल्स तो एक्वायर ही नहीं कर पाऊंगा, अच्छे स्किल्स भी नहीं एक्वायर करूंगा, साथ ही साथ आपकी अच्छी हेल्थ, अच्छी एजुकेशन, उसके अंदर भी मैं इन्वेस्ट नहीं कर पाऊंगा। अगर आप खुद बताओ आपके पास अच्छी स्किल्स भी नहीं है, आपके पास अच्छी हेल्थ भी नहीं है, आपके पास अच्छी एजुकेशन भी नहीं है, इससे होगा क्या? क्या आप एक्सपेक्ट करते हो कि आपको एक अच्छा रोजगार मिलेगा? आंसर is no, ठीक है ना। तो लो लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट, आपको जो नौकरी मिलेगी वो काफ़ी कम वेजेस वाली ही मिलेगी। क्यों? क्योंकि आपके पास भैया स्किल्स ही नहीं है, आपके पास अच्छी हेल्थ ही नहीं है, तो आप कैसे एक्सपेक्ट करते हो कि आपको एक अच्छी नौकरी मिलेगी, ठीक है ना। वैसे तो देखो कोई काम अच्छा बुरा नहीं होता, पर आप समझ गए होंगे मैं कहना क्या चाहता हूँ। तो अगर आपके पास उस तरह की नौकरी नहीं मिलेगी तो कहीं ना कहीं क्या होगा, आपकी कमाई कम है, तो ये एक तरह से पहिया हो गया ना, आप इस पहिए से बाहर ही नहीं आ पा रहे, आपकी इनकम कम है, उस वजह से आप कहीं ना कहीं उन चीज़ों के अंदर इन्वेस्ट नहीं कर रहे, अच्छा खाना नहीं खा पा रहे, अच्छी हेल्थ नहीं मिल रही आपको, अच्छी एजुकेशन नहीं मिल रही, अच्छे स्किल्स नहीं मिल रहे, उसका नेगेटिव इंपैक्ट आपकी एम्प्लॉयमेंट के ऊपर आएगा। आपके पास एम्प्लॉयमेंट अच्छी नहीं है, आपकी फिर से इनकम कम, तो इस तरह से ना जो पहिया है पूरा इस तरह से मूव करता रहता है। इसको हम क्या बोल सकते हैं, vicious cycle of poverty. Is that clear? तो इस तरह का ना डायग्राम आप अपने आंसर्स में बना सकते हो। इस तरह के फ्लो चार्ट अगर आप अपने मेंस के आंसर में बनाओगे ना, तो सामने वाले पर्सन को काफ़ी क्लैरिटी मिलती है, वो भी समझ आता है कि आप आखिर कहना क्या चाह रहे हो। तो इंश्योर क्या करना है कि आप भी ना मेंस के अंदर इस तरह के डेटा पॉइंट्स हो गया, फ्लो चार्ट्स हो गया, ये सारी चीज़ें आप अपने आंसर के अंदर इंक्लूड करो ताकि आपके जो मार्क्स है ना वो काफ़ी अच्छे से बन पाएँ। तो ये थोड़ा Poverty के रिगार्डिंग डिस्कशन था जो हमें समझना था, ठीक है ना। तो अब आगे समझते हैं और चीज़ें, एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं, ठीक है। अगर आपको पता है इसके बारे में तो बहुत बढ़िया, नहीं पता तो अभी समझ आ जाएगा। देखो कई बार ना क्या होता है कि अगर मान लो आपने कोई कॉन्सेप्ट नहीं भी पढ़ा, तब भी अगर आपकी अंग्रेजी अच्छी है, अंग्रेजी का मतलब ये नहीं कि आ, मतलब हिंदी में भी होता है वर्ड, मेरा कहने का मतलब अगर आप चीज़ों की समझ रखते हो तो कई बार ना उनको समझ, उनको अगर आपको एग्जैक्ट पॉइंट नहीं भी पता तब भी आप आंसर तक पहुंच जाते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल अब मुझे नहीं पता भैया क्रोनिक पुअर क्या होता है, चर्निंग पुअर क्या होता है या ट्रांजिएंट पुअर क्या होता है, पर क्या मैंने कभी लाइफ के अंदर क्रोनिक वर्ड भी नहीं सुना? मैंने तो सुना है, देखो शायद हो सकता है आप में से ना सुना हो। चर्निंग का मुझे मतलब पता है, मुझे ट्रांजिएंट का मतलब पता है। चर्निंग जानते हो? चर्निंग मतलब होता है कोई चीज़ अंदर बाहर अंदर बाहर होना, कभी वो चर्निंग मतलब वो चीज़ें ऊपर नीचे होना, उसी को बोलते हैं चर्निंग। तो क्या आप नोटिस करो, अगर आपको इतना भी पता है चर्निंग का, तो क्या आपको लगता है कि चर्निंग का मतलब ये होगा ऑलवेज बिलो Poverty लाइन? पहली बात तो Poverty लाइन में समझा दूं, Poverty लाइन का मतलब क्या होता है, एक ना ऐसी लाइन होती है, ये हमें दिखती नहीं है, ये एक तरह की इमेजिनरी लाइन होती है। तो होता क्या है, जो इंसान इस रेखा से नीचे, इस Poverty लाइन से नीचे होता है, उसको बोलते हैं कि भैया हाँ जी आप गरीब हो। जो बंदा या जो, जो फैमिली इस लाइन से ऊपर होती है उसको क्या बोल देते हैं कि आप गरीबी रेखा से ऊपर हो, आप गरीब नहीं हो। तो कहने का मतलब इस लाइन से जो नीचे होगा वो हो गया क्या, वो आपका गरीब हो गया, और जो इंसान इस रेखा से ऊपर हो गया वो आपका गरीब नहीं है। Is it okay? इसी को बोलते हैं बिलो Poverty लाइन, इसको बोलते हैं आप अबव Poverty लाइन। तो Poverty लाइन तो सर समझ आ गया। अब बात करते हैं, वापस आते हैं चर्निंग के ऊपर। चर्निंग का मतलब हम जानते थे कहीं ना कहीं वो अंदर बाहर होती हैं चीज़ें। तो क्या चर्निंग का मतलब ये होगा कि हमेशा वो Poverty लाइन के नीचे रहेगा? नहीं, ये English वर्ड के साथ सर मैच ही नहीं कर रहा। English वर्ड के हिसाब से तो ये मैच कर रहा है कि कभी वो Poverty लाइन के अंदर जा रहा है, कभी वो Poverty लाइन से बाहर आ रहा है। Simply purely on the basis of कि English की मुझे नॉलेज थी तो मैंने ये आंसर तक कैसे मैं पहुंच रहा हूँ, मैं बस वो सिखा रहा हूँ, बाद में मैं मीनिंग समझा दूंगा इनको, don't worry, ठीक है। उसी तरह से क्रोनिक का जब मैं मीनिंग सोचता हूँ, क्रोनिक का मतलब कुछ होता है ऐसा कि हमेशा वो एक ही खराब डायरेक्शन में होता है, उसको बोलते हैं क्रोनिक। तो एक्चुअल में मुझे क्या दिख रहा है ना, जो English की नॉलेज के माध्यम, माध्यम से, वो ये दिख रहा है कि क्रोनिक का मतलब होना चाहिए कि कोई इंसान Poverty लाइन से नीचे है हमेशा ही, और चर्निंग का मतलब ये होना चाहिए कि वो अंदर बाहर मूव करते रहते हैं, ठीक है ना। ये बस मैं आपको समझा रहा था, कई बार एमसीक्यूज ना आप इस माध्यम से भी सॉल्व कर सकते हो अगर मान लो नहीं पता होता, पर अब समझ लेते हैं, इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। देखो जब मैं बात करता हूँ जैसे आ, आ, आपके क्रोनिक पुअर की, क्रोनिक का मतलब होता है बहुत ही खराब स्थिति के अंदर। तो जब बात होगी क्रोनिक पुअर की, यहाँ मीनिंग क्या होगा कि कहीं ना कहीं वो लोग ना जो हमेशा ही गरीबी में रहते हैं, ठीक है ना, जिनके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं होता, उनको हम बाल, बोल देते हैं कहाँ पर, आपके क्रोनिक पुअर के अंदर। क्लियर हुई बात। दूसरा क्या पूछ रहा है वो, चर्निंग पुअर के बारे में। चर्निंग मतलब कोई चीज़ अंदर बाहर होना। जैसे फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे एग्जाम्पल समझाता हूँ, कुछ लोग ना आपके सीजनल होते हैं, सीजनल वर्कर होते हैं। कहने का मतलब क्या, जैसे मान लो आपका आइसक्रीम बेचने वाला, अब होता क्या है, आइसक्रीम जो है वो वैसे तो अब लोग सर्दियों में भी खा लेते हैं, पर जनरली क्या होता है ना कि जनरली आपके लिए गर्मियों के लिए आइसक्रीम बनी है, ठीक है ना, कि गर्मियों में इनकी बहुत अच्छी खासी बिक्री होती है। तो जब गर्मियाँ आ गई तब क्या हुआ, ये लोग कहाँ चले गए, ये लोग गरीबी रेखा के ऊपर चले गए। क्यों ऊपर चले गए? क्योंकि गर्मियों के महीने में इनकी आइसक्रीम अच्छी खासी बिकी, कहीं ना कहीं उस टाइम के ऊपर इनके पास रोजगार था, तब ये गरीबी रेखा के ऊपर आ गए, तब ये गरीबी रेखा से ऊपर आ गए हैं, ठीक है ना। पर जब आप नोटिस करो, मान लो सर्दियां आ गई, तब क्या हुआ, इनकी आइसक्रीम बिकी ही नहीं।
अब आइसक्रीम नहीं बिकी तो उन मंथ्स के लिए क्या होगा, ये गरीबी रेखा से नीचे आ जाएंगे। तो यहाँ हो क्या रहा है, कभी गरीबी रेखा से ऊपर, कभी गरीबी रेखा से नीचे। इसी को तो बोलते हैं चर्निंग, अंदर बाहर होना। तो poverty लाइन से कभी ऊपर, कभी poverty लाइन से नीचे, that is known as what, churning poor. Clear हुआ? तो ये जो बात कर रहे हैं ना कि regularly move in and out of poverty line, poverty line के कभी अंदर बाहर होना, that is churning poor. Chronic का मतलब क्या था? क्रोनिक का मतलब था वो हमेशा ही नीचे रहते हैं, ठीक है ना। अगर मान लो कोई बहुत ही किसी की हालत काफी खराब है, मान लो कोई छोटा सा काम करता है, उसको उतने पैसे मिलते ही नहीं है किसी भी मंथ की वो poverty लाइन से ऊपर जा पाए, तो उसको बोलते हैं हम chronic poor. Is that clear? ठीक है, आपको मैं और एग्जांपल देता हूँ चर्निंग पुअर का। कई बार जैसे ना होता है कि मान लो आ, एक लेबर है, ठीक है ना, वो किसी दूसरे के ऊपर खेत के ऊपर काम कर रहा है। अब होता पता क्या है कि जब इस खेत में मान लो हार्वेस्टिंग का टाइम आया, जब कटाई वगैरह का टाइम आया, तब इस बंदे को रोजगार मिल गया। जब इसको रोजगार मिल गया तब वो ठीक ठाक पैसे कमाएगा, तब हो सकता है वो गरीबी रेखा से ऊपर आ जाए। पर ये तो शायद कटाई का टाइम कितना होगा, एक महीना दो महीना, बाकी थ्रू आउट द ईयर उसके पास कोई काम ही नहीं है। तब वो क्या होगा, वो गरीबी रेखा से नीचे आ जाएगा। गेटिंग द पॉइंट? तो जिन जिन महीने में इसको काम मिल जाता है तब वो गरीबी रेखा से ऊपर, जिन महीने में इसको काम नहीं मिलता तब गरीबी रेखा से नीचे। तो इस तरह से इसको क्या बोलते हैं हम, चर्निंग पुअर। क्लियर हुआ क्रोनिक का मतलब भी और चर्निंग का मतलब भी। ठीक है सर। तीसरा पॉइंट क्या है सर, ये ट्रांजिएंट पुअर। इसका मतलब क्या होता है? देखो ट्रांजिएंट पुअर का मतलब ये होता है कि जनरली ना वो poverty लाइन के ऊपर ही होते हैं, मतलब कहने का मतलब जनरली वो गरीब नहीं होते, पर किसी कारण की वजह से वो गरीबी में आ जाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई इंसान था था वो अच्छा खासा अमीर, मतलब मतलब ठीक ठाक था, पर हो सकता है उसने का कोई बिजनेस उसने स्टार्ट किया हो। अब बिजनेस स्टार्ट किया और लेट से उसका बिजनेस फेल हो गया, तब वो क्या करेगा, तब वो गरीबी रेखा से नीचे आ जाएगा। तो हो क्या रहा है ना यहाँ पे, वो ज्यादातर गरीबी रेखा से ऊपर ही है, he is mostly above the poverty line, पर किसी खराब लक की वजह से, खराब सिचुएशन की वजह से, बिजनेस फेल होने की वजह से वो poverty लाइन से नीचे आ जाता है। इसको बोलते हैं ट्रांजिएंट पुअर। क्लियर हुआ ये बातें? ठीक है, तो यहाँ पे एसेंशियली बना क्या, आप नोटिस करोगे आपकी जो तीसरी स्टेटमेंट थी ट्रांजिएंट पुअर वाली, ये बात बिल्कुल करेक्ट है, पर बाकी दोनों इंटरचेंज्ड है। क्रोनिक पुअर वाले के लिए ये ठीक था और आपके चर्निंग पुअर वाले के लिए ये ठीक था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, option number C, three only is the correct answer. मैंने आपकी सहूलियत के लिए ना इनके आंसर्स भी यहाँ पे लिख दिए हैं, इन सभी का मीनिंग यहाँ पे समझा दिया है कि क्रोनिक पुअर क्या होते हैं, आपका जो चर्निंग पुअर क्या होते हैं, और कहीं ना कहीं आपके जो ट्रांजिएंट पुअर होते हैं, ये सबकी डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिख दी है। और इसका आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब गरीबी रेखा आपको समझ आ गई है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ये गरीबी रेखा आएगी कैसे, आपने बोल तो दिया कि हाँ जी इसके नीचे जो होगा इस गरीबी रेखा के वो कहीं ना कहीं गरीब, और जो नहीं होगा वो गरीब नहीं है, है ना। यही तो poverty लाइन का हमने बात करी, पर ये कहाँ से आएगी poverty लाइन, कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं, ये भी तो दिमाग में आना चाहिए। तो उसीलिए ना एक क्वेश्चन यहाँ पे मैंने बनाया है, इसको कोशिश करो अटेम्प्ट करने की। क्या लगता है इसका आंसर क्या होना चाहिए, एक बार सोचो। <clears throat> देखो इसमें ना जो बात करी गई है, यहाँ पर बात हो रही है किसकी, दादा भाई नौरोजी जी की। I think आपका ना शायद मॉडर्न हिस्ट्री अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, बट डोंट वरी, आने वाले सेशंस के अंदर वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो होता क्या था ना, पहली बात तो आप याद करो दादा भाई नौरोजी इंडिपेंडेंस से पहले थे, तो यहाँ पर इंडिपेंडेंट इंडिया नहीं, यहाँ पर बात किसकी होती है, प्री इंडिपेंडेंट इंडिया, इंडिया के इंडिपेंडेंस से पहले Dada Bhai Naoroji one of the first person थे जिन्होंने Poverty लाइन को एस्टिमेट किया था। तो ये इंडिपेंडेंट नहीं आएगा, यहाँ पे प्री इंडिपेंडेंट आएगा, उस वजह से आपकी स्टेटमेंट पहली गलत होगी। दूसरी बात जो कह रहे हैं ना कि जेल कॉस्ट ऑफ लिविंग के बेसिस के ऊपर उन्होंने Poverty लाइन को एस्टिमेट किया, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। समझते हैं, देखो जब दादा भाई नौरोजी जी ने कैलकुलेट करने की कोशिश करना कि कहाँ पर है हमारी गरीबी रेखा, उन्होंने पता क्या किया, वो गए एक जेल के अंदर, ठीक है, उन्होंने देखा कि जेल के अंदर ना एक कैदी को क्या क्या खाना दिया जाता है, ठीक है, उन्होंने वो सारी चीज़ें नोट करी। लेट से उनको चावल दिए जाते हैं, उनको रोटी दी जाती है, उनको लेट से अगर दाल दी जाती है, तो इस तरह से उन्होंने एक मेन्यू बना लिया कि हाँ यार जेल वाले को जो कैदी होता है उसको ये ये सारी चीज़ें दी जाती हैं, ठीक है। अगर मान लो फिर उनको उन्होंने प्राइजेस से मल्टीप्लाई किया, समझ रहे हो कि अगर मान लो सौ ग्राम चावल दिए जाते हैं तो उन्होंने देखा यार कि सौ ग्राम चावल का दाम क्या है, अगर उनको दो रोटी दी जाती है तो दो रोटी का दाम क्या होता है, अगर इतनी दाल दी जाती है तो इतनी दाल का क्या दाम होता है। तो इस तरह से ना उन्होंने सारी चीज़ों का कहीं ना कहीं प्राइस कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। पर उन्होंने एक बात नोटिस करी कि यार जो कैदी होते हैं वो तो सिर्फ क्या होते हैं, सिर्फ बड़े ही होते हैं, मतलब अडल्ट ही होते हैं, बच्चे तो होते नहीं। पर सोसाइटी में तो हमें बच्चे भी देखने को मिलते हैं, तो उनको भी हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो उन्होंने पता क्या किया, उन्होंने ये अज्यूम किया कि अगर हमारी पॉपुलेशन के अंदर एक तिहाई जो लोग हैं ना वो बच्चे हैं, ठीक है ना, और जो वो खाना खाते हैं वो उन्होंने अकॉर्डिंगली उसको एडजस्ट किया, तो उस हिसाब से ना उन्होंने Poverty लाइन बना दी। समझ पाए? बेसिकली उन्होंने ये देखा कि मान लो अगर एक कैदी कितना खाना खाता है, उस खाना खाने की कितनी कॉस्ट है, उन्होंने वो कैलकुलेट कर ली। अगर आप उस कॉस्ट से ज़्यादा आपके पास पैसा है तो उसको बोल दिया कि अब आप Poverty लाइन से ऊपर हो। अगर Poverty लाइन से अगर, अगर उस, उस जो कैदी का खाना है उससे भी कम है आपके पास, तो कहीं ना कहीं आप गरीबी रेखा से नीचे हो। आई बात समझ में? बस उसमें ना थोड़ी बहुत इन्होंने कैलकुलेशन चेंज क्या करी थी कि बच्चों के लिए उन्होंने ना कुछ कैलकुलेशन चेंज कर दी। आई बात समझ में? क्योंकि बच्चे खाना कम खाते हैं। अब एक बच्चे को शायद हो सकता है दो रोटी ना खाता हो, बच्चा को चावल नहीं, मतलब उतने क्वांटिटी ऑफ चावल नहीं चाहिए हो। हो सकता है एक आम इंसान के लिए जो लेट्स से पच्चीस तीस साल का है, उसके लिए अगर मान लो एक कटोरी दाल चाहिए तो एक बच्चा हो सकता है उसका आधा कटोरी खाए, ठीक है ना। तो ये उन्होंने कुछ एडजस्टमेंट करी। बट पॉइंट ध्यान में क्या रखना है कि उन्होंने जेल कॉस्ट ऑफ लिविंग, एक कैदी कितना खाता है उसके हिसाब से, या कैदी को क्या मिलता है, खाता नहीं, कैदी को क्या मिलता है, उसकी कॉस्ट उन्होंने कैलकुलेट करी, उस बेसिस के ऊपर उन्होंने नोटिस किया कि Poverty लाइन हमारी कहाँ पे होनी चाहिए। तो इस तरह से उन्होंने ये नंबर पे आए थे। आई बात समझ में?
तो इसमें क्या हुआ, आपका पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर ना उसने करेक्ट नहीं पूछा। कई लोगों में से ना, आप में से कुछ लोगों ने ये भी गलती करी होगी कि उन्होंने बोला होगा कि सर इसका ऑप्शन बी आएगा, पर नहीं, बोला क्या है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट टू नहीं है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट वन है। वो पूछ रहा है कौन सी स्टेटमेंट गलत है, तो कौन सी गलत है, option number A one only. I hope ये चीज़ आप समझ गए होंगे। क्लियर हुई बातें? ठीक है, ठीक है सर। तो post sorry pre independence India तो हमने समझ लिया कि जो दादा भाई नौरोजी जी ने बात करी थी। उसके अलावा ना जब हम इंडिपेंडेंट हुए तब उसके बाद हमने अलग अलग कोशिशें करी कि कैसे कहीं ना कहीं हम और कैसे Poverty को एस्टिमेट कर पाएंगे, ठीक है ना। उसके लिए क्या बना, अब देखना है ना कि कैसे कैसे कमेटीज़ बनती हैं, तो उन कमेटीज़ को हमें समझना होगा कि आखिर क्या सोच कर ये कमेटीज़ बनाई गई, कैसे उन्होंने क्या क्या रिकमेंडेशन दी। तो एक जो सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी में से एक है that is अलग कमेटी। देखो ये वाई के अलग जी हैं, ठीक है ना। एक्चुअल में अभी I think छः महीने हुए होंगे इनकी डेथ हुई है अभी रिसेंटली, ठीक है ना। योगेंद्र कुमार अलग जी काफ़ी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिस्ट रहे हैं, ठीक है ना। तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इनकी रिसेंटली डेथ भी हुई है। तो इन्होंने ना 1979 के अंदर इन्होंने बताया कि हाँ यार ये Poverty लाइन हम कैसे डिटरमिन करेंगे। इन्होंने पता क्या किया, इन्होंने कैलोरी इनटेक के बेसिस के ऊपर बात करी है कि अच्छा अडल्ट डेली कैलोरी इनटेक क्या होता है। कहने का मतलब क्या, कहने का मतलब बहुत सिंपल है कि अगर मान लो एक गांव के क्षेत्र के अंदर कोई इंसान जो खाना खाता है उसके अंदर जो कैलोरीज होती हैं अगर वो 2400 कैलोरीज से भी कम है तो वो इंसान क्या होगा, वो इंसान होगा गरीब। अगर वो 2400 कैलोरी से ज़्यादा खाता है या उसको मिलता है तो उसको हम गरीब नहीं कंसिडर करेंगे। On the other hand urban areas के लिए क्या हुआ, अर्बन एरियाज के लिए ये नंबर आ गया 2100। अगर 2100 कैलोरीज से कोई इंसान कम खाना खाता है तो that is what, that is poor, मतलब बिलो Poverty लाइन, और उससे ज़्यादा खाता है तो that is above poverty line. तो यहाँ मेथड कौन सा यूज हुआ, that is calorie intake method. अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये अर्बन एरियाज के लिए कम क्यों है, 2100 क्यों है, और रूरल एरियाज के लिए 2400 क्यों है? आया होगा ना क्वेश्चन दिमाग में। बहुत ही सिंपल है। आप खुद देखो, जैसे मैं अब एक दिल्ली में रहता हूँ मैं, ठीक है ना, मेरा ना देखो जो काम है वो क्या काम है, वो वहाँ पे ना फिजिकल काम बहुत कम है, ठीक है ना। ऐसा थोड़ी है कि मैं कोई भाग दौड़ कर रहा हूँ या बाकी चीज़ें कर रहा हूँ, नहीं, मेरा काम लैपटॉप पे होता है, आपको पढ़ाने का होता है, ठीक है। ऑन the other hand एक रूरल पर्सन को आप इमेजिन करो, ज़्यादातर लोग वहाँ पे खेती के अंदर इन्वॉल्व हैं। अब खेती के अंदर दिन भर हमारा जो किसान भाई हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं उसको दिन भर हल चलाना पड़ता है, खेतों में काम करना पड़ता है, बहुत सारी फिजिकल एक्टिविटी होती है। जब आपको फिजिकल एक्टिविटी आपकी इतनी ज़्यादा होती है तो प्रॉपर खाना भी खाना चाहिए, है कि नहीं? तो उनकी जो कैलोरी इंटेक होनी चाहिए वो ज़्यादा होनी चाहिए as compare to me, getting the point. तो अर्बन एरियाज के लिए इसलिए नंबर क्या लिखा गया, That was 2100 calories, whereas rural areas के अंदर क्या देखा गया, दैट इज 2400 कैलोरीज। तो ये काफ़ी पुराना हो गया अब तो, 1979 की बात थी, बट आपको एक आइडिया होना चाहिए कि हाँ इन्होंने मेथड कौन सा यूज़ किया, that is calorie intake method. Is it clear? ठीक है ना। ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसके अंदर ना हमने कुछ चीज़ें नहीं देखी, जैसे फॉर एग्जाम्पल जो हेल्थ हो गया, आपका एजुकेशन हो गया, ये वाले पैरामीटर्स हमने यहाँ पे कंसिडर नहीं करे, ठीक है ना। यहाँ पर बात थी कैलोरी इंटेक की कि कितना खाना खा रहे हो, ठीक है ना, उसमें कितनी कैलोरीज हैं। हेल्थ और एजुकेशन यहाँ पे कंसिडर नहीं किया गया। सर क्यों नहीं कंसिडर किया गया कि अच्छी स्वास्थ्य मिल रही है किसी को या अच्छा एजुकेशन मिल रहा है? देखो ऐसा माना गया कि जो हेल्थ और एजुकेशन है ना, दरअसल में वो स्टेट की जिम्मेदारी होती है, इसलिए इन्होंने हेल्थ और एजुकेशन यहाँ पे नहीं देखा। तो मेथड क्या था, कैलोरी इंटेक मेथड। तो ये अलग कमेटी के बारे में आपको पता होना चाहिए। फिर समय बदला, ठीक है ना, हमने और नई कमेटी बनाई कि हाँ जी अब बताओ कितना यहाँ पे हमारा जो Poverty लाइन कैसे हम डिटरमिन करेंगे। तो 1993 में ना हमारे पास लकड़ा वाला कमेटी आती है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, ठीक है ना। यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे, यहाँ पर इन्होंने क्या किया ना, जो हम बात कर रहे थे डेली कैलोरी इंटेक की बात कर रहे थे, उसके साथ में इन्होंने क्लोथिंग हो गया, शेल्टर हो गया, इन सभी चीज़ों को भी यहाँ पर इन्होंने इंक्लूड कर दिया। तो जिन पर्टिकुलर लोगों को वो चीज़ें नहीं मिल रही थी तो अकॉर्डिंगली क्या किया गया कि वो पुअर हैं, Poverty लाइन से नीचे हैं, और जिनको मिल रहा है वो Poverty लाइन से ऊपर है, ठीक है ना। साथ ही साथ ना इन्होंने बात क्या करी, स्टेट स्पेसिफिक Poverty लाइंस की भी बात करी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें ना, तो एक पर्टिकुलर स्टेट के लिए हो सकता है Poverty लाइन कुछ और हो, लेट्स से बिहार के लिए, महाराष्ट्र के लिए, अर्बन एरियाज के लिए हो सकता है सेम चीज़ अलग हो। आप देखो कंपेयर नहीं कर सकते। जैसे मैं समझाता हूँ, बिहार में एक अर्बन एरिया के अंदर मान लो कोई बंदा रह रहा है, ठीक है, एक बंदा रह रहा है महाराष्ट्र के अर्बन एरिया के अंदर, दोनों में ना कॉस्ट ऑफ लिविंग थोड़े अलग होगी, ठीक है ना। हो सकता है सेम जो चीज़ आपको महाराष्ट्र में मिले वो महँगी मिले, ऑन the other hand Bihar में शहरी क्षेत्रों में वो चीज़ थोड़ी सस्ती मिले, ऐसा पॉसिबिलिटी है। तो इस वजह से स्टेट स्पेसिफिक लाइंस भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं, ठीक है ना। उसी तरह से फिर नेक्स्ट कमेटी हमारे पास आती है, दैट इज तेंदुलकर कमेटी, ठीक है। तेंदुलकर का मतलब यहाँ पे सचिन तेंदुलकर नहीं है, या फिर उनके बेटे अर्जुन तेंदुलकर भी नहीं है, यहाँ पर किसकी बात हो रही है, सुरेश तेंदुलकर कमेटी की। तो यहाँ पर इन्होंने क्या बात करी ना, इन्होंने बात करी मंथली पर कैपिटा एक्सपेंडिचर की। कहने का मतलब क्या, एक पर्सन पर कैपिटा मतलब पर्सन होता है, ठीक है ना, एक पर्सन महीने के अंदर कितना खर्च कर रहा है, उसके बेसिस के ऊपर इन्होंने यहाँ पे इस कमेटी ने अपना रिकमेंडेशन दी। आई बात समझ में? तो यहाँ पर इनका हेल्थ के ऊपर क्या खर्चा हो रहा है, एजुकेशन के ऊपर खर्च क्या हो रहा है, बाकी चीज़ों के ऊपर क्या खर्चा हो रहा है, ये सारी चीज़ें इंक्लूड करी। तो इन्होंने क्या बताया, इन्होंने बताया अगर ग्रामीण क्षेत्र के अंदर किसी इंसान का जो खर्च है वो 816 रुपये से कम है इन अ मंथ, महीने की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, 2011 में आई थी आई थिंक कमेटी ये, ठीक है, यहाँ पे लिखा होगा। तो 816 रुपये से अगर कम है तो अकॉर्डिंगली क्या बोलेंगे उसको कि वो गरीब है। अगर मान लो ये, ये नंबर सोचो ना कि 816 है, ये, ये ग्रामीण क्षेत्रों की बात कर रहा हूँ, अगर कोई पर्सन महीने के अंदर पर पर्सन इतना खर्च से कम करता है तब उसको क्या बोलेंगे कि this is below poverty line. अगर इससे ज़्यादा करता है तो वो पुअर नहीं है। ऑन द अदर हैंड जब हम बात करते हैं ठीक है ना। एक्चुअली 2009 में आई थी, ठीक है ना, मैंने ईयर आई थिंक गलत बता दिया, 2009 में आई थी, 11 में नहीं आई थी, 2009 में ये देखने को मिली थी, ठीक है। सेम जो चीज़ आएगी हमारे अर्बन एरियाज के लिए, अर्बन एरियाज के लिए क्या होगा, 1000, ये जो नंबर है ना 816 की जगह 1000 हो जाएगा। रूरल एरियाज में कितना था आपका 816, अर्बन एरियाज में कितना हो जाता है आपका 1000। तो अगर कोई पर्सन महीने के अंदर 1000 रुपये से कम खर्च करता है तो वो गरीब, उससे ज़्यादा खर्च करता है तो वो अकॉर्डिंगली वो गरीब नहीं है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए with regards to Suresh Tendulkar committee. Is it clear? ठीक है सर, ये बात भी हमें समझ आ गई, ठीक है ना। उसके साथ ही poverty line state specific update होती हैं यूजिंग सीपीआई इन्फ्लेशन, ये भी आपको पता होनी चाहिए। फिर एक आखिरी हमें एक कमेटी जो पढ़नी है, that is C Rangarajan committee, ठीक है। काफ़ी फेमस इकोनॉमिस्ट है डॉक्टर सी रंगाराजन जी। तो इन्होंने क्या बात करी, इन्होंने यहाँ पे ना एक फैमिली की बात करी कि मान लो एक पांच मेंबर्स की फैमिली है, ठीक है ना। तो इन्होंने बात करी कि अगर वो फैमिली ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर उनका पांचों का खर्चा जो है वो कहीं ना कहीं 4860 है, ठीक है ना, इससे कम है बेसिकली, तब उसको क्या बोल सकते हैं हम, तब उसको बोलेंगे कि हाँ ये इंसान Poverty लाइन के नीचे है। अगर इससे ऊपर आता है तब हम क्या बोलेंगे, तब हम बोलेंगे कि हाँ ये पर्सन क्या है, ये पर्सन उतना पुअर नहीं है। तो ये आपको फ़र्क पता होने ही होने चाहिए, ठीक है ना। तो ये नंबर्स आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ये रूरल एरियाज में कम क्यों है और अर्बन एरिया के लिए ज़्यादा क्यों है, मतलब कि रूरल एरिया के लिए नंबर 4860 क्यों है और अर्बन के लिए 7035 क्यों है। द रीज़न इज़, देखो आप खुद सोचो, मान लो आपको ना कुछ खाना खरीदना है, ठीक है ना, तो खाने की जो कॉस्ट होगी रूरल एरियाज के अंदर, ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर, वो कम होती है। अर्बन एरिया के अंदर महंगाई थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती है जनरली, तो इस वजह से उस एडजस्टमेंट को करते हुए ना इन्होंने ये नंबर दिए थे कि रूरल के लिए 4860 एंड अर्बन के लिए ये 7035। आई बात समझ में? ठीक है। अब एक दो चीज़ हमें याद रखनी है ना कि जो इन्होंने उस टाइम हमें बताया कि इंडिया में कितने परसेंट लोग गरीब हैं, तो लगभग वो नंबर कितना था, 29%। आई बात समझ में? एग्जैक्ट नहीं याद रखना, 29% के आसपास इन्होंने बताया डॉक्टर सी रंगाराजन ने। तेंदुलकर कमेटी ने कितना बताया था, अराउंड 21%, ठीक है ना। मैं आप अप्रॉक्सीमेट नंबर दे रहा हूँ, 21 पॉइंट समथिंग था, तो इतना आपको याद नहीं रखना, पर आपको ध्यान इन दोनों कमेटीज का रखना है। तेंदुलकर कमेटी ने लगभग 21-22% बताया था, वेर एज रंगाराजन कमेटी ने आपको 29% के करीब करीब आपको बताया कि इतने लोग यहाँ पे क्या है, गरीबी रेखा से हमें नीचे देखने को मिल जाते हैं। तो इस तरह से आपने समझा होगा कैसे कैसे हम इवॉल्व करें। ध्यान रखना, या स्टार्ट हमने कहाँ से किया था, हमने दादा भाई नौरोजी जी से स्टार्ट किया प्री इंडिपेंडेंट इंडिया के अंदर, फिर हमने अलग कमेटी पढ़ी, लकड़ावाला कमेटी पढ़ी, तेंदुलकर कमेटी पढ़ी, फिर लास्ट में हमने डॉक्टर सी रंगराजन कमेटी, ये सारी हमने कमेटीज को पढ़ा है, ठीक है ना। ये नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो जो मैं आपको बता भी रहा था, ठीक है। तो तेंदुलकर कमेटी ने क्या बोला था, 21.9% पुअर है इंडिया में। जो सी रंगाराजन कमेटी थी उन्होंने क्या बात करी थी, 29.5% यहाँ पे पुअर है। इनकी जो मेथोडोलॉजी है इसकी फर्दर डिस्क्रिप्शन यहाँ पर भी दे रखी है, ठीक है। एक ऐसा क्वेश्चन भी कई बार आपसे पूछा जा सकता है, एक बार कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की। क्या पूछ रहा है यहाँ पे कि कौन कौन सी कमेटीज यहाँ पर जो हैं वो हमारी फॉर्म की गई थी with regards to poverty estimation.
बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए यहाँ पे आपको ये आंसर करने के लिए। देखो हमने पढ़ा अभी क्या, अलग कमेटी हमने पढ़ी, तेंदुलकर कमेटी पढ़ी, तो बिल्कुल Poverty एस्टिमेशन के रिगार्डिंग ये दोनों की दोनों कमेटीज बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सर ये थर्ड एंड फोर्थ कमेटी क्या है, स्वामीनाथन कमेटी और आपकी जो दलवाई कमेटी है, देखो ये हम पढ़ेंगे एग्रीकल्चर के अंदर। आप लोगों ने ना डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी का नाम पक्का सुना होगा, तो उन्हीं की एक कमेटी बनी थी, ठीक है ना, इनकी बहुत इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस हैं एग्रीकल्चर के रिगार्डिंग ये थी, ठीक है। दलवाई कमेटी, अशोक दलवाई कमेटी बनी थी, ठीक है ना, इनकी भी कुछ इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस थी। हमारा जो किसानों की आय दुगनी करने की हम बात कर रहे थे 2022 तक, उसके रिगार्डिंग ये कमेटी बनी थी। तो थर्ड और फोर्थ जो है आपकी ना वो एग्रीकल्चर से संबंधित है, और जो वन और टू है ये आपके किसके साथ है, Poverty एस्टिमेशन से। तो आंसर क्या यहाँ पे बनेगा, option one and two is correct answer. Third and fourth आपकी एग्रीकल्चर के साथ यहाँ पे लिंक्ड है, ठीक है। अब देखो, ठीक है, एक तो पहले एस ई सी सी वाला मिस हो गया आई थिंक, एक सेकेंड। हाँ, एक ना एस ई सी सी होता है, सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस। अब ध्यान से समझना, जैसे अब हमारे गरीब लोग हैं, ठीक है ना, अब कहीं ना कहीं उनको देखना भी पड़ेगा। कहने का मतलब क्या, हमें देखना पड़ेगा कि उनको कौन कौन सी हम सहूलतें दें। जैसे फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है कुछ लोग बहुत ही गरीब हों, हो सकता है कुछ लोग कम गरीब हों, और कुछ लोग थोड़े ठीक ठाक हों। अब इनको शायद हो सकता है कुछ और चीज़ें प्रोवाइड करनी होंगी, इनके लिए थोड़ी ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड करनी होंगी, इनके लिए शायद बहुत सारी चीज़ें देनी पड़ी, है कि नहीं। तो उस तरह से ना हम क्या करते हैं कि गवर्नमेंट स्कीम्स की एलिजिबिलिटी को चेक करने के लिए कि कौन पर्सन एलिजिबल है, किसको बेनिफिट्स कितने मिलने चाहिए, वो कैसे चेक होता है, that is check through S E double C, that is socio economic caste census के माध्यम से। ध्यान रखना, इससे हम गरीबी नहीं मेजर कर रहे, वो तो गरीबी हमने मेजर कर ली जो कमेटीज की बात कर रहा था उनके थ्रू मेजर कर ली। यहाँ हम गरीबी नहीं मेजर कर रहे, यहाँ देख रहे हैं कि कौन पर्सन एलिजिबल है हमारी जो गवर्नमेंट स्कीम्स के रिगार्डिंग और कौन पर्सन एलिजिबल नहीं है। तो कुछ इस तरह से तीन तरह से क्लासिफिकेशन होता है। एक होता है ऑटोमेटिकली एक्सक्लूडेड, मान लो कोई पर्सन काफ़ी अमीर है तो बिल्कुल उसको तो एक्सक्लूड ही कर दिया ऑटोमेटिकली। कुछ ऐसे हैं कि बहुत ही गरीब हैं तो उनको ऑटोमेटिकली इंक्लूड कर लिया। कुछ होते हैं बीच के, ठीक है ना, तो बीच में फिर देखा जाता है इनको कि हाँ यार इनके पास क्या क्या सामान है, क्या इनके पास स्कूटर है, क्या इनके पास ये सारी चीज़ें हैं, तो अकॉर्डिंगली ना वो ग्रेडेड बेसिस के ऊपर दिया जाता है। कुछ जगह पे ऐसे होते हैं जहाँ पर ग्रेड, ग्रेड मतलब समझते हो ना कि किस ग्रेड में हो, अगर गरीबी इस ग्रेड के ऊपर है तो आपको ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे, नीचे वाली ग्रेड है तो आपको कम बेनिफिट्स मिलेंगे। तो उस तरह से यहाँ पे बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं। तो ये तीन कैटेगरीज के अंदर हाउस होल्ड को डिवाइड किया जाता है। आई बात समझ में? एक देखो वर्ल्ड बैंक ने भी ना, हाँ, जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया उसके रिगार्डिंग ना कुछ चर्चा करी। क्या चर्चा करी कि किस तरह से यहाँ पर चीज़ें चेंजेस आए हैं, ठीक है ना। तो वर्ल्ड बैंक ने एक्चुअल में क्या बात करी थी, इन्होंने बोला कि हाँ हम लोग ना अच्छा काम कर रहे थे, ठीक है ना, before the pandemic, before COVID nineteen, पर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से ना हमारा जो दिक्कत थी वो और बढ़ गई। जैसे फॉर एग्जांपल कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से पहले ना हम कोशिश कर रहे थे कि हाँ गरीबी कम हो रही थी, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 2030 तक ना पूरी तरह से गरीबी तो खत्म नहीं होगी, पर 6% के आसपास तक हम उसको लेके जा सकते थे। पर क्योंकि बीच में कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आ गया, और कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से आप जानते हो बहुत सारे लोगों के रोजगार चले गए, बहुत सारे लोग फिर से गरीबी रेखा के अंदर आ गए, ठीक है ना, बिलो poverty लाइन आ गए, तो कहीं ना कहीं हमारी सिचुएशन और बुरी होगी। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे उन्होंने बात करी है एजुकेशन की, ठीक है ना, लगभग 50 करोड़ बच्चे ऐसे थे, ये इंडिया की बात नहीं हो रही, पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है, जब 50 करोड़ बच्चे लगभग ऐसे थे जिनको पास प्रॉपर एजुकेशन नहीं मिल पाई। आप देखते रहो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम पर कितना लंबे टाइम तक स्कूल बंद रहे, लॉकडाउन रहा, ठीक है ना, उस वजह से बच्चों की जो एजुकेशन का लॉस हुआ है। एजुकेशन क्या है, poverty ही तो है, एजुकेशन का नाम मिलना वो भी तो गरीबी ही है, ठीक है, तो ये भी एस्पेक्ट हो गया। बाकी और भी चीज़ें आप नोटिस करो, ठीक है, मैंने एक बात आपको बताई थी ना, फेमिनाइजेशन ऑफ poverty, ठीक है ना, वो एस्पेक्ट हमें यहाँ पर भी देखने को मिलता है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का जब लॉकडाउन आया, कहीं ना कहीं महिलाओं के ऊपर अलग अलग तरह का जो शोषण होता है, फिजिकल, सेक्सुअल, साइकोलॉजिकल, वो काफ़ी बढ़ गया। कुछ कुछ देशों के अंदर तो तीस परसेंट से भी ज़्यादा मतलब उनमें इजाफा देखने को मिला। तो ये कुछ कोविड नाइन्टीन के इम्प्लीकेशंस थे जो poverty के साथ लिंक्ड करते हैं, ऐसा वर्ल्ड बैंक बोल रहा है। Is it clear? ठीक है, ये बात भी सर समझ आ गई। अब देखो आगे कुछ छोटी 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 स्कीम्स हैं जो हमें पता होनी चाहिए। मैंने बताया था ना, वैसे तो हर स्कीम ही कहीं ना कहीं आपकी गरीबी के साथ लिंक्ड होती है, पर एक जो इंपॉर्टेंट स्कीम है that is M G NREGA, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. अब यहाँ पर पता क्या था, यहाँ पर बात करेगी कि लोगों को हम रोजगार देने की बात करेंगे, किस तरह से, किनको रोजगार मिलेगा। पहली बात तो ये समझो, ये जानने की कोशिश करो कि जो वर्क है ना वो आपको डिमांड के बेसिस के ऊपर मिलेगा। कहने का मतलब क्या, सरकार आपको ये नहीं बोलेगी कि हाँ अब रोजगार, अब आपको, आपको हम काम दे सकते हैं, अब आप काम ले लो। नहीं, आपका डिमांड होगी, आप बोलोगे सरकार को कि भैया मेरे पास रोजगार नहीं है, मुझे काम दो, तो जब आपकी डिमांड होगी तब आपको अकॉर्डिंगली वर्क मिलेगा। तो डिमांड ड्रिवन है ये, ठीक है ना, पीपल सेंटर्ड है, लोगों के अराउंड सेंटर्ड है, बॉटम अप है, कहीं ना कहीं लोगों को यहाँ पे एम्पावर करने की यहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो एक दो चीज़ें जैसे ना मैं बता रहा था आपको कि अगर आपको इंडिसेस आते हैं तो वहाँ पर भी कुछ चीज़ें हमें याद करनी होती हैं, तो यहाँ पर भी सेम चीज़ है। जब भी आप किसी गवर्नमेंट स्कीम को पढ़ते हो, एक तो आपको ये पता होना चाहिए कि उसके साथ मिनिस्ट्री कौन सी लिंक्ड है। तो यहाँ मिनिस्ट्री कौन सी है आपकी, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। आई बात समझ में, ये ध्यान में रखना है, ये बिल्कुल भी भूलना नहीं है। साथ में ही ये क्या है आपकी एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सर इसका क्या मतलब सेंट्रली स्पॉन्सर्ड का? इसका मतलब बहुत सिंपल है, अब ये स्कीम रन हो रही है, कोई इस स्कीम को रन करने के लिए पैसे देगा, कौन देगा? जब हम बात करते हैं ना सेंट्रली स्पॉन्सर्ड की, कुछ पैसा यहाँ पर आपके सेंटर की तरफ से आता है और कुछ पैसा आपकी जो स्टेट गवर्नमेंट है वो प्रोवाइड करती है। तो दोनों तरफ से पैसा आता है, सेंट्रल गवर्नमेंट से भी, आपकी स्टेट गवर्नमेंट से भी। तो स्पॉन्सर्ड का मतलब ये होता है। अगर ना ऑन द अदर हैंड अगर मान लो ये होता सेंट्रल सेक्टर स्कीम, तो सेक्टर में पता क्या होता है, पूरा का पूरा पैसा आपका सेंट्रल गवर्नमेंट देती है। आई बात समझ में? पर यहाँ पर क्या लिखा है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, तो इसलिए पैसा कहाँ से आएगा, कुछ पैसा आपके सेंट्रल गवर्नमेंट से आएगा, कुछ पैसा आपका स्टेट गवर्नमेंट से आएगा। इज दैट क्लियर? ठीक है। अब एक चीज़ और भी समझनी है कि इसका एम क्या है, क्या है इसका ऑब्जेक्टिव। देखो ऑब्जेक्टिव ये है कि कम से कम ना एक साल के अंदर आपको सौ दिन का रोजगार, ये नंबर इंपॉर्टेंट है, सौ दिन का रोजगार बेसिकली गारंटेड वेज एम्प्लॉयमेंट आपको मिलेगी ही मिलेगी एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर। किसको मिलेगी? हर रूरल हाउस होल्ड को। ध्यान रखना मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है ना, तो इसलिए हर रूरल हाउस होल्ड को मिलेगी जहां पर उस पर्टिकुलर अडल्ट मेंबर जो होते हैं वो किसी भी तरह का अनस्किल्ड मैनुअल वर्क करना चाहते हैं। ध्यान रखना किसकी बात हो रही है, अनस्किल्ड वर्क की। यहाँ स्किल्ड वर्क की काम बात नहीं हो रही, यहाँ बात हो रही है अनस्किल्ड वर्क की। Hundred days every rural household. ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। आई बात समझ में? सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, रूरल डेवलपमेंट है, हर एक वर्ड अपने आप में बहुत ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। दो हज़ार ग्यारह में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, यहाँ पर ना वैसे थोड़ा क्वेश्चन ना ये थोड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल कह सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि एग्जैक्टली प्रॉपर आंसर इसका है नहीं। मतलब वैसे चारों स्टेटमेंट में कुछ ना कुछ गड़बड़ थी, पर जो यूपीएससी ने दिया था वो ऑप्शन डी दिया था। मैं आपको समझाता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल पहला जो स्टेटमेंट कह रहा है कि किसका बेनिफिट होगा फ्रॉम एमजी नरेगा, पहला कह रहा है ये सिर्फ शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की बात हो रही है, सिर्फ वो बेनिफिट होते हैं। नहीं, हर रूरल हाउस होल्ड यहाँ पे बेनिफिट होता है। गेटिंग दैट? तो पहला गलत है। दूसरा बात कह रहा है ये जो बिलो poverty लाइन वाले लोग होते हैं उनको बेनिफिट है। नहीं, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं बात करी गई। यहाँ पर हर पर्टिकुलर अडल्ट मेंबर को, ठीक है ना, ये बात करूँगी ना यहाँ पे hundred days to every rural household, her rural household की यहाँ पे बात करी गई है। ऐसे थोड़ी है यहाँ पे बात करी एक बिलो poverty लाइन, नहीं, वो बात तो नहीं करी गई, तो ये बात भी गलत है। तीसरा बात कह रहा है कि सिर्फ जो बैकवर्ड कम्युनिटीज हैं उनके मेंबर्स की बात हो रही है, तो ये भी गलत था। यहाँ पर जो एक्चुअली चौथा स्टेटमेंट है ना वो ठीक है, adult member of any household. देखो एनी को अगर यहाँ पे रूरल हाउस होल्ड लिखा होता तो शायद ज़्यादा बेटर आंसर होता, ठीक है ना, बट यूपीएससी के हिसाब से इसका ऑप्शन डी ही था। तीसरे पहले तीन तो बिल्कुल ही गलत है, ठीक है ना, तो उस तरह से भी आप अपने आंसर तक पहुंच पाते हो। कई बार ना थोड़ा ऐसा रहता है, ऑप्शन थोड़े बहुत ना हंड्रेड परसेंट हमारे पास सही नहीं होते। यहाँ पर भी यही था, पहले तीन तो बिल्कुल ही गलत थे, चौथे में हल्की सी मिस्टेक थी, तो इस वजह से यूपीएससी ने इसका आंसर डी कंसिडर किया था। क्लियर होगी बात? तो ये हो गया हमारा दो हज़ार ग्यारह का प्रैक्टिस क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन ट्राई करो poverty के बारे में।
यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं आपका, रिलेटिव Poverty, एब्सोल्यूट Poverty. मुझे नहीं तो कमेंट्स में ना इसका आंसर बताना कि क्या आपको लगता है क्या इसका आंसर होगा। अब देखो आपने हो सकता है क्वेश्चन नहीं पढ़ा, रिलेटिव Poverty एब्सोल्यूट Poverty आपने नहीं पढ़ा, पर इसको क्या हम आंसर नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं कि कभी भी ज़िंदगी के अंदर आपने एब्सोल्यूट रिलेटिव ये वर्ड सुने हैं नहीं सुने? बिल्कुल सुने हैं। तो वहीं से आप ना अंदाज़ा लगा सकते हो। जैसे मान लो उन्हीं का एग्जाम्पल लेते हैं, सर किसका एग्जाम्पल लेना है? एक है वैभव, एक है अंकित, ठीक है ना, इन दोनों का एग्जाम्पल लेते हैं, वैभव और अंकित का। ठीक है, अगर मान लो वैभव के नंबर आते हैं लेट से एग्जाम के अंदर पचासी परसेंट, तब ये मैं बोलूँगा कि हाँ यार इसके एब्सोल्यूट नंबर्स हैं, है कि नहीं, इसको पता है कि हाँ यार मेरे इतने पचासी परसेंट आए तो शायद ये खुश होगा, ठीक है ना, कि मेरे एट्टी फाइव परसेंट आए मैं तो बहुत खुश हूँ। पर ऐसा भी तो हो सकता है कि वैभव ने कल को देखा यार अंकित के तो एट्टी सेवन परसेंट मार्क्स आए, तो वहां पर क्या हुआ, अब इसको दुख लगेगा। क्यों दुख लगेगा? क्योंकि देखो होता क्या है कि जब दोस्त फेल होता है ना तब दुख होता है, पर जब दोस्त फर्स्ट आ जाए तो शायद ज़्यादा दुख होता है। तो कहीं ना कहीं इसको ये लगेगा कि यार इसके तो एट्टी सेवन परसेंट थे, मेरे उससे कम आए हैं, मैं तो बहुत दुखी हूँ। तो यहाँ पर आप नोटिस कर रहे हो एब्सोल्यूट का मतलब क्या है, कहीं ना कहीं मैं कैसी सिचुएशन में हूँ, दैट इज एब्सोल्यूट. रिलेटिव मतलब सामने वाले के कॉन्टेक्स्ट में, सामने वाले के रिलेशन के मैं कैसा हूँ, वो यहाँ पर रिलेटिव होता है। तो यहाँ पर ना जो Poverty की बात हो रही है, एब्सोल्यूट Poverty और रिलेटिव Poverty की, यहाँ भी मतलब यही है। अगर मान लो मुझे खाने पीने को बेसिकली जो आपकी, आपकी ना जो मीन्स ऑफ सबसिस्टेंस होती है उसके लिए प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं मिल रहे, अगर मेरे पास कपड़ा, रोटी, मकान ये सारी चीज़ें नहीं है या बाकी चीज़ें जो रिसोर्सेज चाहिए अगर वो नहीं है, तब हम उसको क्या बोलेंगे, आप एब्सोल्यूट पुअर हो। पर अगर लेट से मेरे पास सारी चीज़ें हैं पर मुझे लगता है कि यार वो बगल वाले के पास तो ठीक है ना, उसके पास तो गाड़ी है, उसके पास तो अच्छा वो तो घूमने भी जाता है, बहुत सारी चीज़ें इस तरह की चीज़ें, कुछ भी ऐसे ऐसे, उसके पास बड़ा टीवी है, मेरे पास वो सारी चीज़ें नहीं है, मैं गरीब नहीं हूँ पर उसके सामने मैं गरीब लगूंगा। आई बात समझ में? उसको बोलते हैं रिलेटिव Poverty, कि किसी और के कॉन्टेक्स्ट के अंदर, किसी और के रिलेशन के अंदर मैं, मेरे पास कम चीज़ें होती हैं, उसको बोलते हैं रिलेटिव Poverty. सामने वाला इंसान ज़्यादा सहूलतों के साथ जी रहा है, मैं कम सहूलतों के साथ जी रहा हूँ, दैट इज रिलेटिव Poverty, ठीक है ना। अब ठीक है ना, आई बात समझ में, इस तरह से आप नोटिस कर सकते हो। तो रिलेटिव क्या होता है, रिलेटिव Poverty दरअसल में और कुछ नहीं, अगर आपकी सोसाइटी में बाकी सारे लोग काफ़ी सारी अच्छी सिचुएशन जी रहे हैं पर आप वो वाली पोजीशन में नहीं हो, that is relative poverty. Absolute poverty क्या होती है कि आप मिनिमम मीन्स ऑफ सबसिस्टेंस भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे। तो दरअसल में हुआ पता क्या, यहाँ पर भी ना स्टेटमेंट को इंटरचेंज कर दिया गया। रिलेटिव Poverty जो स्टेटमेंट टू के अंदर डेफिनेशन लिखी गई है कि एक पर्सन उस सिचुएशन में नहीं है जहां पर वो उन कंफर्ट्स को एंजॉय कर पाए जो बाकी लोग एंजॉय कर पाते हैं, that is relative poverty. Absolute poverty का मतलब क्या होता है, एक ऐसी स्टेट होती है जहां पर पर्सन के पास इतने भी रिसोर्सेज नहीं है कि मिनिमम मीन्स ऑफ सबसिस्टेंस वो जी पाए। तो यहाँ पर क्या हुआ, इंटरचेंज कर दिया, ए को बी के साथ, बी को ए के साथ। आई बात समझ में? तो वन और टू, वन भी गलत है, टू भी गलत है। तो क्या इसका आंसर ऑप्शन डी होगा? नहीं, यहाँ देखो क्या पूछा हुआ है कि क्या इनकरेक्ट है, फिर से वही गलती कर दी क्या? यहाँ पर दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं, आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो एग्जाम के अंदर भी ना आपको देखना है कि वो करेक्ट पूछ रहा है, इनकरेक्ट पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, उस हिसाब से आपको अपना आंसर देना है। आई बात समझ में? ठीक है, चलो ये भी समझ आ गया, ठीक है ना। <clears throat> ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो, अब इसका मैं आंसर नहीं बताऊंगा, खुद ट्राई करो। मैंने बताया है आपको मल्टीडायमेंशनल Poverty इंडेक्स बहुत डिटेल में समझा है। 2012 में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है, क्या कह रहा है, एमपीआई ऑफ यूएनडीपी किस किस को कवर करता है? सोचो सोचो सोचो, क्या इसके अंदर एजुकेशन, हेल्थ, एसेट्स, सर्विसेज ये सारी चीज़ें कंसिडर होती हैं? बिल्कुल ठीक बात है, ये बात तो हमने पढ़ा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, वही सर्विसेज एसेट, उसी की बात हो रहा है। तो पहला स्टेटमेंट सर यहाँ पे करेक्ट है। दूसरा कह रहा है कि परचेजिंग Poverty पे power parity at national level, ऐसी तो कोई बात नहीं ना पड़ी, ये बात तो बिल्कुल गलत हो जाएगी। तीसरा कह रहा है कितना बजट डेफिसिट है, कितनी जीडीपी ग्रोथ है एट नेशनल लेवल, सर ये बातें भी नहीं पड़ी। एमपीआई के अंदर ये चीज़ें होती ही नहीं है। आपके तीन ही तो पैरामीटर थे, हेल्थ, एजुकेशन और आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। तो पहला करेक्ट है, दूसरा तीसरा गलत है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आंसर बन गया आपका ऑप्शन नंबर ए वन ओनली, ठीक है ना। ये हमने याद करो, ये वाला हमने डायग्राम देखा भी था, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी हमारी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के रिगार्डिंग। आगे चलते हैं, ये वाला बताओ 2019 में पूछा गया, क्या पूछा गया? In India official poverty lines are higher in some states than in other. कुछ, आ, कुछ स्टेट्स के अंदर ऑफिशियल Poverty लाइंस ऊपर होती हैं, कुछ में नीचे होती हैं। ऐसा क्यों होता है? बहुत सिंपल आंसर है, लॉजिक से सोचो, बी करेक्ट होगा। प्राइसेस अलग अलग होते हैं, मैंने बताया ना, याद करो वो एग्जाम्पल मैंने बताया क्या था, बिहार के अंदर अगर मान लो आप कोई वस्तु खरीदना चाहते हो, शायद उसका दाम कम होगा, महाराष्ट्र के अर्बन एरिया के अंदर आप वही सेम चीज़ खरीदना चाहोगे, उसका दाम ज़्यादा होगा। तो क्या आपको नहीं लगता Poverty लाइन स्टेट में ऊपर होनी चाहिए? ठीक है ना, गेटिंग द पॉइंट। अगर मान लो हो सकता है ना कि बिहार के अंदर मान लो जो पर्सन मान लो जिसके पास एक हज़ार रुपये हैं, तब आप उसको बोलोगे कि यार इससे तो बिल्कुल चीज़ें खरीद ही नहीं पाओगे एक हज़ार से कम से, तो ये पर्सन बिलो Poverty लाइन हुआ। पर यही सेम चीज़ हज़ार रुपये थोड़ी होगी महाराष्ट्र के लिए, हो सकता है वहाँ पर पंद्रह सौ रुपया हो, ठीक है ना। वहाँ पर यही सारी चीज़ें लेने के लिए, यही सारी चीज़ें खरीदने के लिए जो इस पर्सन के पास होंगी, शायद पंद्रह सौ रुपये लग जाए। तो इस तरह से Poverty लाइंस कुछ स्टेट्स में ऊपर होती हैं, कुछ स्टेट्स में नीचे होती हैं। आई बात समझ में? वो क्यों होती हैं? क्योंकि प्राइजेस लेवल जो होते हैं ना स्टेट टू स्टेट हमारे वेरी करते हैं। इसका आंसर क्या हो गया? Option number B will be the correct answer. ठीक है सर, ये भी बात समझ आ गई। देखो इस पर्टिकुलर चैप्टर में ना एक दो बातें आपके और करी गई हैं। एक बात हुई है विद रिगार्ड्स टू आपका जॉबलेस ग्रोथ के बारे में, ठीक है। बट ध्यान रखना जॉबलेस ग्रोथ वाला टॉपिक जब चैप्टर थ्री किया था उसके अंदर मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूं, तो दोबारा नहीं करवाऊंगा। जिन्होंने नहीं देखा चैप्टर नंबर थ्री वाला वो जाके देख लें, उसके अंदर जॉबलेस ग्रोथ मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। इसके अलावा इस चैप्टर के अंदर ना यूबीआई के बारे में एक और बात हुई है, that is universal basic income. अब ये भी ना आपके मेंस पर्सपेक्टिव से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है यूनिवर्सल बेसिक इनकम।
अब याद करो हम गरीबी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, मैंने आपको अलग अलग वहाँ पे स्कीम्स भी बताई कि क्या क्या स्कीम्स हमारी सरकार रन कर रही है कहीं ना कहीं गरीबी को ख़त्म करने के लिए। बिल्कुल सही बात है सर। अब कई बार ना बात करी जाती है कि हम ना यूबीआई लेकर आ सकते हैं, यूनिवर्सल बेसिक इनकम, जिसके थ्रू हम गरीबी को ख़त्म करने की कोशिश कर सकते हैं। अब सर ये है क्या, ऐसा क्या खास है इस यूनिवर्सल बेसिक इनकम के अंदर? देखो तीन वर्ड हैं यूनिवर्सल बेसिक इनकम। पहली बात तो वर्ड समझो यूनिवर्सल। यूनिवर्सल का मतलब होता है हर किसी को, कहने का मतलब क्या, किसी को भी यहाँ पे एक्सक्लूड नहीं करेंगे, हर किसी को हम इंक्लूड करेंगे, ठीक है। और उनको क्या मिलनी चाहिए, एक बेसिक इनकम मिलनी चाहिए। जैसे मान लो हो क्या रहा है, मान लो ना सरकार क्या करती है, सरकार हर किसी को हर महीने कुछ पैसा दे देती है। हर किसी को मतलब, मतलब उसमें मुकेश अंबानी भी इंक्लूड है, आपके अडानी जी भी इंक्लूड है, मैं भी इंक्लूड हूँ, एक आपका रिक्शा वाला भी इंक्लूड है, एक आपका किसान भी इंक्लूड है, जिसके पास बिल्कुल खाने के लिए ना वो भी इंक्लूडेड है, यहाँ पे सब इंक्लूड है। यूनिवर्सल का मतलब यही होता है every person irrespective of what they are earning, हर किसी को यहाँ पे इंक्लूड किया जाएगा, उसी का मतलब यूनिवर्सल बेसिक इनकम। तो ऐसा मानते हैं काफ़ी सारे लोग कि अगर हम ऐसा करेंगे कि सबको हमने यहाँ पे दे दिया पैसा, तो अकॉर्डिंगली ना वो क्या कर पाएंगे, उस पैसे को कहने के खर्च कर पाएंगे, ठीक है। तो जो उनका मतलब उनके पास प्रॉपर खाना नहीं मिलता उनके पास खाने को, या बाकी चीज़ें नहीं मिलती, तो वो सारी चीज़ें वो खरीद पाएंगे, ठीक है ना। आप खुद सोचो ना, अगर आपके पास, पास पैसा ही नहीं है कमाने के लिए, आपके पास पैसा मिलता ही नहीं है आपको, या फिर बहुत ही कम पैसा मिलता है, अगर सरकार इस तरह की यूनिवर्सल बेसिक इनकम लेकर आती है तो शायद हर किसी की जेब में पैसा होगा, अकॉर्डिंगली एक अच्छी लाइफ वो जी पाएगा। इसको बोलते हैं यूनिवर्सल बेसिक इनकम। जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया था ना, तब भी काफ़ी लोगों ने बोला था कि यार यूनिवर्सल बेसिक इनकम होती तो शायद अच्छी बात होती। तो पहली बात तो इसका मीनिंग समझ लो, आपको हो सकता है डेफिनेशन लिखनी पड़े एग्जाम के अंदर। तो रेगुलर पीरियोडिक कैश पेमेंट है जो कि अनकंडीशनली दी जाती है। यहाँ कोई कंडीशन नहीं है कि हाँ आप इतने गरीब हो तब आपको मिलेगी, नहीं, हर किसी को यहाँ पे मिलेगी on an individual basis. Individual basis के ऊपर होता है, फैमिली की बात नहीं हो रही। आपके फैमिली में पांच लोग हैं तो पांचों को यहाँ पे मिलेगी, ठीक है ना। कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप काम कर रहे हो, आपकी काम करने की क्षमता है या नहीं है, नहीं, सबको यहाँ पे ये चीज़ मिलती है, that is universal basic income, ठीक है ना। इकोनॉमिक सर्वे ने भी 2016-17 में काफ़ी डिस्कशन हुई थी, उन्होंने बात करी थी कि हाँ सात हज़ार छः सौ रुपया हम हर सिटीजन्स को देंगे तो कहीं ना कहीं अच्छी बात होगी, ठीक है ना। इसी तरह से यूनिसेफ हो गया, सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन हो गया, इन्होंने भी काफ़ी जगह पे पायलट प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये रन करते हैं। सिक्किम गवर्नमेंट भी कुछ इस तरह की स्कीम्स रन करती हैं। कुछ क-, जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, उन्होंने भी 2019 के इलेक्शंस के ऊपर बोला था कि हम भी न्याय स्कीम के अंतर्गत ये चीज़ देंगे। तो इस तरह की बातें यहाँ पे अक्सर करी जाती हैं। अब आप समझने की कोशिश करो कि इसकी ज़रूरत क्या है, क्या है इसकी नीड। देखो आप खुद नोटिस करते हो, जैसे याद करो हमने कुछ चीज़ें पढ़ी, पहला तो क्या होगा, एक तरह से ना ये सेफ्टी नेट की तरह एक्ट करेगा। जैसे आ, आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है ना कुछ एआई आ जाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, बाकी सारी टेक्नोलॉजीज आएंगी, उससे क्या होगा ना, बहुत सारे लोगों के हो सकता है रोज़गार चले जाएं। अब अगर लोगों के रोज़गार चले जाएंगे तो उनको कुछ ना कुछ तो चाहिए होगा, ठीक है ना। उनको कुछ ना कुछ, जैसे फॉर एग्जांपल उनको कैसे उस टाइम के अंदर अपने आप को सस्टेन कर पाएंगे, तो कुछ उनको सेफ्टी नेट चाहिए होगा, तो वो सेफ्टी नेट आपका यूबीआई ऑफर कर सकता है। उसकी तरह से क्लाइमेट चेंज आने वाले टाइम के अंदर हमें देखने को मिल रहा है, आज भी देखने को मिल रहा है, आने वाले टाइम में और बढ़ेगा, उससे कुछ ना कुछ डिजास्टर आएंगे। कहीं ना कहीं आपको उससे रिलीफ पाने के लिए, उससे लड़ने के लिए अगर यूबीआई होगा तो अच्छी बात है। काफ़ी सारे लोग ना पता क्या बात करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हमने अलग अलग स्कीम्स देखी, और याद करो मैंने आपको राजीव गांधी वाला एग्जाम्पल भी दिया था, उन्होंने बोला था कि अगर सौ रुपये ऊपर से डाल रहा हूँ तो नीचे तक पहुँचते पहुँचते बस बस पंद्रह रुपये बचते हैं, तो बीच में ये करप्शन हो रही है, है कि नहीं। और ऊपर से मान लो आपने कोई स्कीम चलाई, तो कई बार पता क्या होता है, उस स्कीम का बेनिफिट किसी को मिलता है, किसी को नहीं मिलता। आपको सिंपल एग्जांपल देता हूँ, आपने कई बार आपने देखा होगा ना, जो तीन रुपये किलो चावल मिलते हैं, दो रुपये किलो में आपका आटा मिलता है, एक रुपये में बाकी चीज़ें मिलती हैं। तो कई बार पता क्या होता है, कुछ अमीर लोगों को भी ये चीज़ दे दी जा रही है, ठीक है ना। इसको बोलते हैं क्या, इंक्लूजन एंड एक्सक्लूजन एरर। कहने का मतलब क्या, कहने का मतलब ये कि कुछ ऐसे लोग होंगे जिनको इसका फ़ायदा नहीं मिलना चाहिए था, पर तब भी उनको फ़ायदा मिल रहा है, और जो ऐसे गरीब हैं जिनको मिलना चाहिए था उनको हमने फ़ायदा दिया ही नहीं। तो यूबीआई में ना ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, ऊपर से कहीं ना कहीं लीकेज वगैरह नहीं होंगी, आपके इंक्लूजन एक्सक्लूजन एरर ये सारे खत्म हो जाएंगे, तो उसके लिए बेनिफिट हो सकता है, और साथ ही साथ सोशल जस्टिस भी लोगों को मिलेगा। तो ये सारे फ़ायदे कुछ गिनाए जाते हैं, ठीक है ना। तो पहली बात तो यही है, कहीं ना कहीं आप बेटर टारगेट कर सकते हो, ठीक है ना। पहले में मैंने क्या बताया, जिनको फ़ायदा मिलना चाहिए उनको नहीं मिलता, और जिनको नहीं मिलना चाहिए उनको कई बार फ़ायदा मिल जाता है। तो अगर यूनिवर्सल बेसिक इनकम होगी तो ये सबको मिल रहा है ना, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें रहेंगी नहीं, ठीक है ना। ऊपर से लीकेज नहीं होगा क्योंकि हम डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में पैसा डाल रहे हैं, तो वो भी अच्छी बात है। साथ में अगर आप नोटिस करो, जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग ना जब एग्रीकल्चर पढ़ेंगे तब मैं आपको पढ़ाऊंगा कि होता पता क्या है, हमारी सरकार जैसे यूरिया के ऊपर सब्सिडी देती है। अब क्योंकि यूरिया सस्ते में मिलता है तो हमारे किसान पता क्या करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा यूरिया यूज़ कर लेते हैं। अगर मान लो हमने ये इस तरह की सब्सिडीज़ वगैरह हटा दी, उसकी जगह उनको ना हमने उनको डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र दिया यूबीआई के फॉर्म के अंदर, तो शायद ये जो इस तरह की हम सब्सिडीज़ दे रहे हैं, यूरिया के ऊपर इस तरह की जो सब्सिडी दे रहे हैं, इससे जो नेगेटिव इंपैक्ट आ रहा है उसको भी ख़त्म किया जा सकता है, है कि नहीं। तो ये भी चीज़ें होंगी। बाकी आप नोटिस करो, जो हम बहुत सारी स्कीमें चलाते हैं, जैसे मैंने अभी बात करी ना कि तीन रुपये किलो चावल, दो रुपये किलो अनाज, दो रुपये किलो आटा और बाकी चीज़ें जो दी जाती हैं, इसको ना रन करने की कॉस्ट बहुत सारी होती है। कहने का मतलब क्या, हमारी सरकार पहले क्या करेगी, चावल को स्टोर करेगी, फिर लोगों तक पहुंचाएगी, ठीक है ना, उसमें बहुत सारे लोगों को कॉस्ट लग जाती है, हमारी सरकार को बहुत सारा पैसा खर्च करना पड़ता है। आप खुद सोचो, जब हमने उनको डायरेक्टली पैसा बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया तो ये सारी जो कॉस्ट होती हैं बीच में लगती हैं, ये भी खत्म हो जाएंगी, है कि नहीं। एंड ऊपर से आप खुद नोटिस करो, अगर मान लो मैं एक इंसान हूँ, भैया मुझे चाहिए ही नहीं चावल, मुझे उसकी जगह पे दूध चाहिए, ठीक है ना, या फिर लेट से मुझे खाना चाहिए नहीं, मेरे पास खाना है, मुझे आप क्यों ज़बरदस्ती दे रहे हो। हो सकता है ना जब मेरे पास हाथ में पैसा आए तो मेरे पास एक चॉइस आएगी, मैं चूज़ कर पाऊंगा कि अच्छा मेरे पास पैसा है, मैं इसको कहाँ पर पैसा डालना चाहता हूँ, क्या मैं इससे अपने लिए स्किल्स खरीदना चाहता हूँ, या फिर मैं और चाहता हूँ कि और खाना आए या और कोई चीज़ आए। तो जब इस तरह के ना आप चॉइस देते हो सामने वाले को, तो वो भी एक अच्छी बात है। और याद करो उस लेक्चर की स्टार्टिंग, वहाँ मैंने क्या बताया था कि कहीं ना कहीं ना आज के जो इकोनॉमिस्ट है वो वहाँ पर फ्रीडम की चॉइसेस को भी इंक्लूड कर रहे हैं Poverty के अंदर, ठीक है ना, कि क्या आपके पास अपना डिसीजन लेने की चॉइस है या नहीं है, वो भी इंक्लूड किया जाता है कि देखा जाता है कि आप कितने गरीब हो। ये सारे कुछ मेरिट्स हमें देखने को मिलते हैं यूनिवर्सल बेसिक इनकम के अंदर। बाकी कुछ और भी पॉइंट है, आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी, आप नमीबिया की बात कर लो, साथ ही साथ आप बाकी और चीज़ों की भी देख सकते हो, यहाँ पे क्राइम रेट हो गया, उसमें कमी देखने को मिली है, तो ये भी यूनिवर्सल बेसिक इनकम के फ़ायदे अक्सर गिनाए जाते हैं। तो चलो सर, फ़ायदे तो बहुत हैं यूनिवर्सल बेसिक इनकम के, ऐसा कोई बात नहीं है, पर कुछ नुकसान भी तो होंगे या कुछ चैलेंजेस भी तो होंगे। बिल्कुल सही बात है, कुछ चैलेंजेस हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अब इसको रन कैसे करेंगे? काफ़ी सारे लोग पता क्या बोलते हैं कि देखो आप खुद नोटिस करो, क्या करेगी सरकार, लोगों के खातों में पैसा डालेगी, ठीक है, पर भैया सरकार के पास पैसा आएगा कहाँ से? क्या हम ऐसा कर रहे हैं कि बाकी की जो ऑलरेडी जो स्कीमें चल रही हैं, चाहे मनरेगा चल रही है, यूरिया सब्सिडी चल रही है, बाकी जो भी स्कीम चल रही है, क्या इनको ख़त्म कर देंगे और उसकी जगह सिर्फ एक स्कीम चलेगी यूबीआई की? हो सकता है, ठीक है ना, पर इसमें बहुत सारे चैलेंजेस हैं। आपने इतनी सारी स्कीम को कैसे बंद करोगे, उसी जगह एक स्कीम को कैसे रन करोगे, बहुत मेजर कंसर्न है। चलो दूसरा लोग ये सोच सकते हैं कि सर बाकी स्कीमों को भी चलते रहने दें, इसको भी साथ में चला दें। अरे इतना पैसा थोड़ी है सरकार के पास कि ये स्कीम भी चलते रहे और पहले जो ऑलरेडी स्कीम चल रही थी उनको भी चलाते रहें, ये तो बहुत बड़ा इशू हो जाएगा, ठीक है ना। अगर इतना सारा पैसा लोगों को बांटना है तो आपको नहीं लगता सरकार का जो फिस्कल डेफिसिट था, जो सरकार का कर्ज था, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा? और कर्ज ना बढ़े उसके लिए सरकार को क्या करना पड़ेगा? कहीं ना कहीं मेरे और आपके जैसे लोगों को टैक्सेस दे देने पड़ेंगे, तो सरकार बोलेगी कल से टैक्स बढ़ जाएगा, तो वो भी बढ़ाना मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरह से फाइनेंशियली कैसे वर्क करेगा, बहुत बड़ा चैलेंज है। बाकी ये जो पैसा लोगों को दिया जा रहा है, क्या ये सारा का सारा पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट खर्च करेगी या स्टेट गवर्नमेंट भी इसके अंदर आएगी? पता नहीं।
ठीक है ना। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अकेले तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर स्टेट गवर्नमेंट भी साथ में आती है तो शायद आप बोलोगे कि हाँ तब सर कर सकते हैं, पर क्या आपको लगता है कि ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगी? हो सकता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट में अलग सरकार है, स्टेट गवर्नमेंट में कुछ अलग सरकार है, तो हो सकता है वेस्ट बंगाल बोले भैया हम नहीं इंप्लीमेंट कर रहे, तमिलनाडु बोले भैया हम नहीं इंप्लीमेंट कर रहे, तो क्या ऐसा होगा क्या कि हरियाणा में चलेगी, यूपी में चलेगी और बाकी स्टेट्स में नहीं चलेगी? ये तो और भी कंसर्न हो जाएगा। हम बात कर रहे थे किसकी, यूनिवर्सल बेसिक इनकम की, तो स्टेट वाइज चलेगी क्या कि किसी स्टेट में चल रही है किसी स्टेट में नहीं चल रही? बहुत मेजर कंसर्न है। बाकी कहीं ना आप नोटिस करो, ऊपर से एक क्वेश्चन ये आता है, मॉरल चैलेंज भी और कहीं ना कहीं बेनिफिशरीज भी। इसकी कहाँ से तक सेंस बनती है कि भैया आप अंबानी जी को भी पैसे दे रहे हो, मुझे भी पैसे दे रहे हो, ठीक है ना। यूनिवर्सल का मतलब क्या था, हर किसी को पैसा देगा, गेटिंग द पॉइंट. तो वो चीज़ आप कैसे इस चीज़ को एड्रेस करोगे कि गरीब को भी मान लो महीने के पाँच हज़ार रुपये मिल रहे हैं, अंबानी जी को भी हमारी सरकार पाँच हज़ार रुपया दे रही है, तो मॉरल चैलेंज हुआ या नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ। तो कैसे उनको टारगेट कैसे करें? क्या ऐसा करें कि मान लो सबको ना दें, उसकी जगह पे कुछ लोगों को दें? तो फिर तो चैलेंज तो वही बन गए। हम यूनिवर्सल की तो बात यही कर रहे थे ना कि कहीं ना कहीं जो इंक्लूजन एंड एक्सक्लूजन एरर है वो सब ना हो, पर वो सब तो होंगे। तो बहुत बड़ा चैलेंज है यहाँ पर भी। ऊपर से आप नोटिस कर रहे हो कि ना अलग अलग लोगों ने अलग अलग रिकमेंडेशन दी है। जैसे मैं बात कर रहा था ना कि इकोनॉमिक सर्वे ने बोला है कि हाँ ये चीज़ हम कर सकते हैं। उन्होंने पता क्या बोला? उन्होंने बोला कि हर महीने सेवन थाउजेंड के साढ़े सात हज़ार के करीब करीब ना, seven six two zero to be very precise, इतने पैसे दिए जाने चाहिए। ठीक है। अब हमारे नीति आयोग वाले क्या बोलते हैं? वो बोलते हैं नहीं, नीति आयोग बोलता है कि एक हज़ार रुपया पर मंथ देना चाहिए। अब कौन ठीक है इनमें से? क्या इकोनॉमिक सर्वे जो बोलता है साढ़े सात हज़ार रुपया पर मंथ वो सही है, या जो नीति आयोग बोल रहा है कि एक हज़ार रुपया पर मंथ वो सही है? अब कुछ लोग बोलेंगे सर ये तो बहुत कम है एक हज़ार रुपया पर मंथ। ये बोलेंगे कि जो सात हज़ार साढ़े सात हज़ार की बात कर रहे हैं यहाँ तो सरकार का खर्चा ही बड़ा होगा, ठीक है ना। ऊपर से हमारे नीति आयोग के सीईओ क्या बोलते थे, जो पहले वाले पहले सीईओ थे, उन्होंने बोला है कि सबको नहीं देना भैया, ये यूनिवर्सल नहीं करना, ये सिर्फ जो बिलो poverty लाइन के जो नीचे वाले बीस परसेंट है सिर्फ उनको बेनिफिट्स दो, बाकियों को मत दो। अरे भैया यूनिवर्सल बेसिक इनकम के बात ही यही थी कि हम सबको देंगे, पर यहाँ पर आप बीच में बोल रहे हो कि सिर्फ बीस परसेंट को दो, तो फिर से चैलेंज तो वही आ गया जहाँ से हम शुरू कर रहे थे वहीं पे बात होगी। जो हमारे ministry of women and child development है, इन्होंने क्या प्रपोजल दिया? इन्होंने बोला कि जो वुमेन हेड्स है ना उनको यहाँ पे बेनिफिट्स देने चाहिए। तो इन्होंने बात करी महिलाओं को सशक्तिकरण करो, तो किसकी बात हम माने? तो समझ रहे हो, एक्चुअल में शायद देखने में, कागज के ऊपर देखने में, यूबीआई देखने में ठीक लगता है कि हाँ ये सारे बेनिफिट्स हो जाएंगे, पर जब आप कहीं ना कहीं इसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश करोगे ना तो बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस आने वाले हैं। आई बात समझ में? अभी चैलेंजेस खत्म नहीं हुए, और भी चैलेंजेस हैं। मॉरल हिसाब से मैंने आपको समझा ही दिया। एक एक और भी है, ठीक है। एक तो मैंने बताया था कि अंबानी जी को भी पैसा मिलेगा और मुझे भी मिलेगा, तो ये भी एक कंसर्न है। ऊपर से चैलेंज एक ये भी है कि आप खुद देखो, अगर मुझे पता है कि यार मैं काम करूं या काम ना करूं, मुझे क्या होगा, मुझे तो हर महीने पैसे मिल जाएंगे, मैंने बोला ना ये चीज़, तो शायद मैं पता क्या करूं, कल से काम पे जाना बंद कर दूं, मुझे पता है कि यार मेरे मेरे खाते में हर महीने सरकार ने पैसे डालने ही डालने हैं, तो मैं कल से काम पे जाना ही बंद कर दूंगा। मेरे जैसे हो सकता है हज़ारों ही लोग ऐसे काम पे जाना बंद कर दें। अरे भैया तो देश कैसे चलेगा जब सभी काम पे जाना बंद कर देंगे? आई बात समझ में? तो कई बार ना ये चीज़ पॉसिबिलिटी हो सकती है कि लोगों को वो डिसइंसेंटिवाइज करे कि आप काम पे मत जाओ। फिस्कल बर्डन तो चलो हम समझ गए। और ऊपर से आप नोटिस करो, मेरे पास भी पैसे, आपके पास भी पैसे, सबके पास पैसे आ गए। अब हज़ारों रुपए सबके हाथों में आ गए। हम क्या करेंगे, हम जाएंगे बाजार के अंदर, हम चीज़ें जानेंगे, हम जाएंगे बाजार के अंदर चीज़ें खरीदने। ठीक है, हो सकता है ना कि इतने सारे लोग आ गए, कोई मान लो टमाटर है, टमाटर खरीदने इतने सारे लोग आ गए। अब पर टमाटर तो उतनी ही सप्लाई में है, टमाटर तो मान लो अगर सौ किलो थे मार्केट के अंदर तो, तो अभी भी सौ किलो ही है, बस खरीदने वाले अब बहुत सारे लोग हो गए क्योंकि सबके पास पैसा आ चुका है। तो शायद जो टमाटर बेचने वाला इंसान है वो बोले कि यार इतने ही टमाटर हैं, खरीदने वाले इतने सारे हैं, अगर मैं आज पचास रुपये किलो टमाटर बेच रहा हूँ, मैं दो सौ रुपये किलो टमाटर बेचने स्टार्ट कर देता हूँ, है कि नहीं? अब मैं भी उसको दो सौ रुपये देने के लिए रेडी हूँ क्योंकि मेरे पास भी पैसे हैं, इसके पास भी पैसे हैं, उसके पास भी पैसे हैं, सबके पास पैसे हैं। तो क्या होगा, चीज़ों के दाम बढ़ने लग जाएंगे। तो कल को जो मैं एक, मान लो जो मैं आज एक गरीब इंसान हूँ, आज मैं अफोर्ड नहीं कर पा रहा था टमाटर खरीदना, तो मेरे पास पैसे आने के बाद भी शायद मैं टमाटर ना खरीद पाऊँ। क्यों? क्योंकि आज जो टमाटर पचास रुपये किलो का मिल रहा था वो दो सौ रुपये किलो का मिल रहा है, तो महंगाई बढ़ गई। इन दी एंड मेरे पास पैसा है भी पर मैं सामान खरीद नहीं पा रहा, तो ये भी तो हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। ऊपर से ना ये इन्होंने कुछ एग्जाम्पल बताया है कि इतने सारे जो आरबीआई गवर्नर थे डॉक्टर रघुराम राजन जी पहले हुआ करते थे, इन्होंने बात करी कि कितना बड़ा बर्डन हो सकता है। और ऊपर से आप नोटिस करो, मान लो सरकार एक बार स्कीम ले आई, एग्जाम्पल मान के चलते हैं कि मान लो सरकार स्कीम ले आई, उसने बोल दिया कि हाँ आज से सभी को हर महीने पाँच हज़ार रुपया मिलेगा, एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं। मान लो कल को ये सारे चैलेंजेस आते हैं, सरकार सोचे कि यार अब स्कीम वापस ले लेते हैं, नहीं इसको तो रन करना बड़ा ही मुश्किल है, इतने सारे कंसर्न्स आ गए। क्या आपको लगता है सरकार स्कीम वापस ले पाएगी? आंसर is no, नहीं ले पाएगी। क्योंकि अगर सरकार ने ना वो स्कीम वापस लेने की कोशिश करी, कल को क्या होंगे, कल को लोग सड़क पे उतर आएंगे, वो बोलेंगे नहीं आप ये स्कीम वापस कैसे ले रहे हो, है कि नहीं? सरकार को भी डर लगेगा यार अगर ये स्कीम मैंने इंट्रोड्यूस तो कर दी, अगर मैं वापस लेने की कोशिश करूंगी ना तो कहीं ना कहीं कल को मैं सरकार से ही हाथ धो बैठूंगी। आई बात समझ में? लोग उसको वोट ही नहीं करेंगे, लोग बोलेंगे कि नहीं हम दूसरी सरकार को, दूसरी दूसरी पार्टीज को वोट कर देंगे, वो इस स्कीम को ले आएंगे। तो टेक्निकली लॉस किसका होगा यहाँ पे, हमारे देश का लॉस होगा। आई बात समझ में? तो यूबीआई में बेनिफिट्स बहुत सारे थे पर बहुत सारे नुकसान भी हैं। गेटिंग अ पॉइंट? तो दोनों का ना मैंने आपको ओवरऑल असेसमेंट बता दिया है, और भी कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल हो सकता है कुछ अच्छी स्कीम्स को वापस लेना पड़े, मिड डे मील स्कीम हो गया, ये इस तरह की जो अच्छी अच्छी स्कीम्स हैं उनको हमें वापस लेना पड़ सकता है क्योंकि ये स्कीम रन करनी है। तो ये सारे कंसर्न्स हैं, तो आप भी ना उसी हिसाब से अपने अपने पॉइंट्स को देखो कि कैसे आपको ये चीज़ों को आप बात कर सकते हो। तो बहुत सारे मैंने आपको पॉइंट्स बता दिए, ठीक है ना, डीमेरिट्स और मेरिट्स के, तो इनको आप अपने आंसर में डेफिनेटली लिख सकते हो।
ठीक है, तो ये पूरा हमने Poverty को अच्छे से डिस्कस कर लिया, यूनिवर्सल बेसिक इनकम को भी डिस्कस कर लिया। अब दो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, एक है आपका Inequality का और जो एक आपका होगा Unemployment का, वो दोनों हमें टॉपिक्स पढ़ने हैं। Inequality तो देखो ना, वैसे मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी पढ़ाया था जब हम पढ़ रहे थे इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में, तो बहुत बड़ा नहीं है ये, बिल्कुल दस मिनट में ही खत्म हो जाएगा, ठीक है, ईजी सा टॉपिक है। यहाँ पर ना Inequality के अंदर ना हमें कुछ कर्व्स के बारे में जानना है। जैसे सबसे इंपॉर्टेंट है हमारी यहाँ पे लॉरेंस कर्व, इसको समझते हैं, ठीक है। मैं आपको ना डायग्राम के माध्यम से समझाता हूँ। ये दरअसल में क्या है आपकी लॉरेंस कर्व, समझते हैं इसको। देखो यहाँ पर क्या होता है, इस कर्व के अंदर ना आपके पास इस तरह से एक कर्व बनती है, ठीक है, जैसे ये हुआ, ठीक है। इसके ऊपर ना हम एक कर्व बनाने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, हम बात करते हैं कि मान लो, जैसे आपको सिंपल अगले पेज पे बताता हूँ एक, एक सेकेंड, हाँ जी, इस तरह से है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि कितने परसेंट लोगों के पास कितना परसेंट पैसा है। मान लो अगर आप कहते हो कि इंडिया में ना पचास परसेंट लोगों के पास है इंडिया का अस्सी परसेंट पैसा है, इस तरह से आप बताने की कोशिश करते हो, तो हमारी ना कर्व्स कुछ इस तरह से बनती है, ठीक है ना। अगर आप चाहते हो कि नहीं, एक एक देखते हो, मैं आपको सिंपल बताता हूँ। अगर आप मान के चलते हो कि हर इंसान के पास कहीं ना कहीं बराबर का पैसा है, तब पता हमारी जो कर्व होगी वो कुछ इस तरह से आएगी, ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन बनती है। यहाँ पर आप नोटिस करो, आप इस कर्व के ऊपर कहीं पर भी पॉइंट करो, जैसे मान लो यहाँ पर पॉइंट करते हैं, तो यहाँ पर पता क्या होता है, ये पता क्या पॉइंट शो करता है, ये शो कर रहा है कि हाँ जी पचास परसेंट लोगों के पास पचास परसेंट पैसा है। अगर आप इसको ऊपर जाते हो, जैसे मान लो यहाँ पे जाते हो, तो ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि सत्तर परसेंट लोगों के पास सत्तर परसेंट पैसा है। तो ये यहाँ पर ना ये जो लाइन होती है ये होती है परफेक्ट इक्वालिटी की लाइन, कि सबके पास बराबर का पैसा है, सब बिल्कुल इक्वल है। तो एक अगर ऐसी स्ट्रेट लाइन बनती है तो ये क्या शो करती है, परफेक्ट इक्वालिटी, बिल्कुल इक्वालिटी है, सबके अंदर पूरी तरह से बराबरी है। पर सर ऐसा तो होता नहीं, रियल लाइफ के अंदर तो चीज़ें बदल जाती हैं, बिल्कुल सही बात है। वो कैसे, ठीक है ना, वो इस तरह से, जैसे मान के चलो अगर आपकी कर्व मान लो बनती है कुछ, एक सेकंड दोबारा बनाता हूँ, अगर मान लो आपकी जो कर्व बनती है वो कुछ इस तरह से बनती है। अब यहाँ पर अगर आप नोटिस करो इस कर्व के अंदर आप कोई पॉइंट लो, मान लो आप यहाँ पर पॉइंट लेते हो, तो ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि नब्बे परसेंट लोगों के पास इतनी इनकम है। गेटिंग द पॉइंट. तो यहाँ पर एसेंशियली क्या हुआ, ये दिखाता है कि आपके यहाँ पे Inequality है। जैसे फॉर एग्जांपल इस केस के अंदर आप नोटिस करो, यहाँ पर अगर आप इसके इस पर्टिकुलर कर्व को अगर आप नोटिस करोगे ना, ये वाली कर्व जो है, ये क्या दिखा रही है? ये दिखा रही है कि इतने परसेंट लोगों के पास, कोई भी आप इसके ऊपर पॉइंट देखो, आप इस तरह से आप देख सकते हो, यहाँ पर इक्वालिटी नहीं दिख रही, यहाँ पर दिख रहा है कि हाँ जी इतने परसेंट लोगों के पास इतने परसेंट वेल्थ है, ठीक है ना। तो ये क्या दिखा रहा है? ये दिखा रहा है कि हाँ जी Inequality ज़्यादा है। और यहाँ पर ना अगर आपको देखना हो, ये रही लाइन आपकी परफेक्ट इक्वालिटी की और ये रही आपकी एक्चुअल लाइन। अब यहाँ पर आप नोटिस करो, आपके पास दो एरिया बन के आए। कौन से दो एरिया सर? देखो यहाँ पे दो एरिया, एक हो गया आपका ये वाला एरिया, ये रेड लाइन के बीच में, ये हो गया आपका एरिया ए, और जो बाकी एरिया है ये वाला, ये हो गया आपका एरिया बी। आई बात समझ में? ये वाला एरिया ए और ये वाला एरिया आपका एरिया बी। अब ना इसी में ही हम क्या करते हैं, एक गिनी कोएफिशिएंट को निकालने की कोशिश करते हैं, समझते हैं गिनी कोएफिशिएंट क्या होता है आपका A divided by A plus B. A क्या था आपका ये वाला एरिया, ये वाला मतलब एरिया मतलब आपकी जो परफेक्ट इक्वालिटी और आपकी जो एक्चुअल कर्व है उसके बीच का एरिया इज एरिया ए, और बी क्या हो गया आपकी एक्चुअल एरिया और जो बाकी एरिया बचा। अब अगर आप नोटिस करो, अगर इसके अंदर मैं एरिया ए को जीरो कर दूं, आप खुद इमेजिन करो एरिया ए का जीरो होने का मतलब क्या है, एरिया ए का जीरो होने का मतलब क्या है, ये जो कर्व है ना ये यहाँ पर आ जाए, यही मतलब होगा। एरिया ए का जीरो होने का मतलब ये जो एरिया है वो यहाँ पे आ जाए, ये जो कर्व है यहाँ पे आ जाए। तो ऐसे केस में क्या होगा, ये कर्व जो होगी आपकी जो रेड लाइन है वो यहीं पर आके बस जाएगी, ठीक है ना, ये तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगी क्योंकि एरिया ए को आपने जीरो कर दिया, तो ये लाइन यहाँ पर आ जाएगी। उस केस में क्या होगा, आपका ए जीरो हो गया, कहीं ना कहीं गिनी कोएफिशिएंट क्या आ जाएगा आपका, गिनी कोएफिशिएंट जीरो आ जाएगा। गिनी कोएफिशिएंट जीरो आने का मतलब क्या है, आपके देश में क्या है, परफेक्ट इक्वालिटी है, सब बराबर है। आई बात समझ में? तो कल को एग्जाम में कोई पूछता ना कि गिनी कोएफिशिएंट जीरो का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि देश में आपके पूरी परफेक्ट इक्वालिटी है, ठीक है। Sir on the other hand अगर मान लो मैं एरिया बी को जीरो कर दूं, तो ये जो आपकी कर्व होगी ना ये बिल्कुल ऐसे बनेगी, बिल्कुल ऐसे। तो यहां पर क्या हुआ, एरिया ए आपका है बट एरिया बी जीरो बन गया। अगर ऐसी सिचुएशन है तो बी जीरो हो गया तो गिनी कोएफिशिएंट क्या बन जाएगा, ए बाय ए, ये बन जाएगा गिनी कोएफिशिएंट आपका वन। तो जब आपका गिनी कोएफिशिएंट इस तरह से बन जाता है, वन बन जाता है, तो वो क्या करता है आपके देश में परफेक्ट Inequality है। उसका क्या मतलब, उसका मतलब यही है कि भैया सारा का सारा पैसा ना एक ही इंसान के पास है, बाकी सबके पास बिल्कुल पैसा नहीं है। आई बात समझ में? तो गिनी कोएफिशिएंट की जो वैल्यू होती है ना वो जीरो से लेकर वन के बीच में लाई करती है। जितना वो जीरो के पास में होगी उतना वो क्या शो करेगा, उतना शो करेगा कि वहां पर इक्वालिटी है, लोगों के अंदर समानता है। वेयर एज जितना एक के आसपास घूमेगा, मतलब 0.789 उस डायरेक्शन में जाएगा, उतना ही हमें पता लगेगा कि उतनी ही ज़्यादा Inequality, जो बोलते हैं ना कि अमीर ज़्यादा अमीर हो रहा है, गरीब ज़्यादा गरीब हो रहा है, तो वो गिनी कोएफिशिएंट हमें बता देगा, ठीक है ना। तो ये जो कर्व हम जिस पे रिप्रेजेंट करते हैं दैट इज लॉरेंस कर्व, जहां पर एक जगह पे हमें एक एक्सिस पे हमें देखने को मिलता है कि कितने परसेंट लोग हैं और एक एक्सिस पे हमें देखने को मिलता है कितना परसेंट उनकी कमाई है। तो लॉरेंस कर्व इसको बोलते हैं। लॉरेंस कर्व के थ्रू ही हम गिनी कोएफिशिएंट कैलकुलेट करते हैं, A divide by A plus B. जितना वो नंबर आएगा, जितना वो जीरो के करीब होगा उतनी वहां पर इक्वालिटी ज़्यादा, जितना वो वन के करीब होगा उतनी वहां पर Inequality ज़्यादा। आई बात समझ में? तो I hope आप लॉरेंस कर्व एंड आप गिनी कोएफिशिएंट इन दोनों को समझ गए होंगे। ध्यान रखना ये Inequality मेजर करने के आपके तरीके हैं, ठीक है ना। देखो एक मैं गया ना ऑक्सफैम की वेबसाइट के ऊपर, ये आज का ही सुबह का ही स्क्रीनशॉट है, मैं ऑक्सफैम की वेबसाइट विजिट कर रहा था। तो ऑक्सफैम इंटरनेशनल जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताती हैं विद रिगार्ड्स टू Inequality, और इसको आपने अपने आंसर के अंदर कोट करना है ऑक्सफैम को, ठीक है ना। तो यहाँ क्या होता है, ये वही बातें बताती हैं कितने परसेंट लोगों के पास कितनी परसेंट इनकम है। आप भी कई बार सुनते होंगे ना कि इंडिया के जो दस बड़े अरबपति लोग हैं उनके पास इंडिया की इतनी परसेंट वेल्थ है। वो और कोई ही डेटा नहीं होता, वो आपका ऑक्सफैम का ही डेटा होता है। गेटिंग it? तो इस तरह से आप नोटिस कर सकते हो इन्होंने इंडिया की एक्सट्रीम Inequality की बात करी है नंबर्स के माध्यम के अंदर। तो ये कुछ नंबर्स हैं, ठीक है ना, ये कुछ नंबर्स हैं जो आप देख सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल इन्होंने क्या बात करी है, इन्होंने बात यहाँ पे करी है कि इंडिया के जो टॉप मोस्ट दस परसेंट है ना, उनके पास देश की सेवेंटी सेवन परसेंट वेल्थ है। तो ये पर्टिकुलर चीज़ आप अपने आंसर में लिखोगे कि टेन परसेंट जो वेल्थ होती है वो जो टेन परसेंट इंडिया की मोस्ट पॉपुलेशन है, मतलब जो सबसे वेल्दी पॉपुलेशन है, उनके पास सत्तर परसेंट वेल्थ है आज के टाइम के ऊपर, ठीक है ना। उसी तरह से इंडिया में एक सौ उन्नीस बिलियनर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। और अगर आप नोटिस करोगे, एक जो हमारा देश के अंदर ना, जो हमारी कोई मान लो इन्होंने एग्जाम्पल दिया है कि मान लो एक कोई कपड़े बनाने की कंपनी है, कोई बड़ी कंपनी की बात हो रही है, उसका जो सबसे ऊपर का एग्जीक्यूटिव होता है, जैसे सीईओ होता है, उसको जो एक साल में सैलरी मिलती है ना, वो पता है जो हमारा यहाँ पे जो एक दिहाड़ी मजदूर जो काम करता है उसको नौ सौ इकतालीस साल लगेंगे उतना ही पैसा कमाने के लिए। समझ रहे हो कि मान लो एक सीईओ है बड़ी कंपनी का, उसकी जो सैलरी है ना वर्सेस एक जो पर्सन जो डेली वेजेस के ऊपर काम करता है, ठीक है ना, जो आपका घर बनाने के अंदर या जो बाकी कंस्ट्रक्शन का काम करता है, इसको नौ सौ इकतालीस साल लगेंगे उतना पैसा कमाने के लिए जितना इस पर्टिकुलर सीईओ ने एक साल में कमा लिया। तो इतना फर्क है इंडिया के अंदर। ये मैं नहीं बोल रहा, ये यहाँ पे ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने यहाँ पे सर्वे किया है, उन्होंने ये बात बोली है। क्लियर हुई ये बात? ठीक है। और क्या बात करी है सर ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने? और देखो जैसे यहाँ पे आप लोग शायद पढ़ नहीं पा रहे होंगे, don't worry, PDF में ये दिया हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर ना एक हमारे जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जेएनयू के प्रोफेसर हैं, उन्होंने यहाँ पे इस पर्टिकुलर ऑक्सफैम के लिए जो इंटरव्यू दिया था उसमें बात क्या करी है कि इंडिया में ना इकोनॉमिक Inequality तो है ही है, अमीर बहुत अमीर है, गरीब बहुत गरीब है, पर उसके अलावा हमारे यहाँ पर कास्ट के बेसिस के ऊपर, रिलीजन के बेसिस के ऊपर, रीजन हो गया, जेंडर हो गया, यहाँ पर एक और तरह की Inequality देखने को मिलती है। आई बात समझ में? तो इस तरह से Inequality चलो है ही है, उसके अलावा धर्म के बेसिस के ऊपर, आपके जाति के बेसिस के ऊपर, जेंडर हो गया, रीजन हो गया, इनके बेसिस के ऊपर लड़ाई ये ज़्यादा हमारी Inequality को और भी बढ़ा देती है। क्लियर हुई ये बात? तो ये सारे पॉइंट्स ना आप अपने आंसर में लिखोगे, I am sure आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। बाकी और भी बातें करी गई हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हेल्थ केयर आज भी बहुत सभी के लिए एक लग्जरी गुड की तरह होती है, ठीक है ना। इंडिया में आज भी आप नोटिस करोगे तो डिसेंट हेल्थ केयर मिलना काफ़ी मुश्किल है, ठीक है ना। अगर आप लोग भी नोटिस करते होंगे किसी बार ना किसी को अगर मान लो हम बात करते हैं कि हाँ यार इसको हॉस्पिटल लेके जाना है, तो दिमाग में आता है यार बहुत सारा खर्चा हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह की सिचुएशन आज भी इंडिया में एग्जिस्ट करती है। तो ये थोड़ा Inequality के बारे में हमें पढ़ना था। I hope आप Inequality को समझ पाए होंगे। <clears throat> अगला हमारा टॉपिक है with regards to unemployment. Unemployment तो आप जानते ही होंगे, बेसिकली बेरोजगारी की बात हो रही है, ठीक है ना। अब जैसे आप लोग हो, आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, ठीक है ना, क्या आप बेरोजगार हो? The answer is no, आप बेरोजगार नहीं हो। मतलब समझ लो बेरोजगारी का, बेरोजगारी का मतलब ये होता है कि एक पर्सन, जैसे मान लेते हैं वैभव की बात करते हैं, ठीक है ना, मान लो ये है कौन है, ये है वैभव, ठीक है ना। तो वैभव क्या कर रहा था, वैभव ना हर जगह पे अपने रिज्यूमे डाल रहा है, नौकरी डॉट कॉम हो गया या जो भी इस तरह से मॉन्स्टर डॉट कॉम हो गया, और भी बहुत सारे होते हैं, तो वहाँ पर अपने वो सीवीज डाल रहा है, हर जगह पे अप्लाई करने की कोशिश कर रहा है, न्यूज़पेपर में ऐड आती है तो उनको कांटेक्ट करता है कि यार मुझे रो-, रोज़गार दे दो, कुछ नौकरी मिल जाए, इस तरह की कोशिश कर रहा है वैभव। पर वैभव को ना ये सारी चीज़ें करने के बावजूद भी उसको रोज़गार नहीं मिलता। इसको बोलेंगे हम कि ये बेरोज़गार है। आई बात समझ में? तो पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है कि बेरोज़गार ना हम उस इंसान को बोलते हैं जो कोशिश करने के बावजूद भी, जो पर्सन काम ढूंढ रहा है पर उसको काम नहीं मिल रहा, काम ढूंढने की वो पूरी कोशिश कर रहा है पर उसके बावजूद भी उसको काम नहीं मिल रहा। उसको वो चाहता है कि हाँ यार जो मार्केट में पैसा मिल रहा है दस हज़ार रुपये लेट से मार्केट में, उसके स्किल के लिए बंदे को मिल रहा है, पर उसको फिर भी नौकरी नहीं मिल रही। That is unemployment. Sir हम लोग, हम लोग मतलब आपकी बात कर रहा हूँ, आप क्यों रो-, बेरोजगार नहीं हो? आप बेरोजगार इसलिए नहीं हो क्योंकि ना आप नौकरी ढूंढ ही नहीं रहे हो, आप एक एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है ना, आप एक एग्जाम की तैयारी कर रहे हो इसलिए आप बेरोजगार नहीं हो। तो जैसे मान लो कोई पर्सन है, कुछ पढ़ रहा है अभी, ठीक है, हो सकता है आप बोलोगे कि लेट्स से सर वो पच्चीस साल का हो गया अभी भी पढ़े जा रहा है, तो पढ़ रहा है, ठीक है ना, वो रोजगार की तलाश कर ही नहीं रहा, तो उसको हम बेरोजगार नहीं बोल सकते। इसी तरह से मान लो कोई सत्तर साल का बुजुर्ग है, ठीक है ना, वो भी हो सकता है कोई नौकरी ना कर रहा हो, तो उसको भी बेरोजगार नहीं बोलेंगे, ठीक है ना। ये कहीं ना कहीं जो वर्किंग एज पॉपुलेशन ना, हम उसकी बात करते हैं, उसके अंदर अगर मान लो कोई पर्सन है वो रोजगार की तलाश कर रहा है, अपनी तरफ से पूरा एफर्ट डाल रहा है, पर ऐसा करने के बाद भी उसको रोजगार नहीं मिलता, तब हम उसको बेरोजगार बोलेंगे। आप लोग बेरोजगार बिल्कुल नहीं हो। Getting the point? कई बार ना हम इसके अंदर फर्दर डिस्टिंक्शन कर लेते हैं। एक होती है वॉलेंट्री, मैं आपको थोड़ा और समझाता हूँ, आगे कुछ स्लाइड्स में होगा।
ठीक है, इसके ऊपर आएंगे। हाँ, एक कई बार ना इसके अंदर अगर हम बेरोजगारी के अंदर, वैसे तो हम उसको बेरोजगार मानते नहीं हैं, पर कई बार डिस्टिंक्शन कर लेते हैं। एक होता है वॉलेंट्री Unemployment, एक होती है इनवॉलेंट्री। वॉलेंट्री मतलब अपनी मर्जी से, ठीक है ना। कई बार क्या होता है कि अपनी मर्जी से आप चाहते हो कि आप अभी रोजगार में ना आओ, जैसे आप लोग पढ़ रहे हो अभी, ठीक है ना, आप ऐसे थोड़ी कि आप बाकी चीज़ों के लिए कुछ कर रहे हो, आप ऐसे थोड़ी कि हर जगह आप अपनी अपना सीवी डाल रहे हो, नहीं। तो आप क्या हुए, आप अपनी मर्जी से आप कह सकते हो बेरोजगार हो। कई बार ऐसा भी हो सकता है, लेट से आप बात करो कि किसी पर्सन की आप बात करो, लेट से कोई आपका कोई फ्रेंड है, एनीथिंग लाइक that, वो चाहता है कि यार कि मैं काम करना ही नहीं चाहता, मन उठ गया है इस दुनिया से, मैं काम नहीं करूँगा, तो उसको भी हम बेरोजगार नहीं बोलेंगे, वो अपनी मर्जी से काम नहीं कर रहा, ठीक है ना। तो दैट इज वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड, या फिर उसको आप Unemployment में काउंट ही नहीं करोगे। हमारे लिए कंसर्न ना यहाँ पर आता है, कंसर्न है इनवॉलेंट्री। आप चाहते हो काम करना, आप बिल्कुल रेडी हो काम करने के लिए, बट आपको काम मिल ही नहीं रहा, that is the major issue है, दैट इज इनवॉलेंट्री Unemployment, ठीक है ना। तो जब भी हम Unemployment की बात करेंगे ना, हमारे लिए यही कंसर्न होगा इनवॉलेंट्री। वॉलेंट्री वालों को नहीं देखेंगे कि मर्जी से आप अनएम्प्लॉयड हो, वो कोई सीन नहीं है इतना, ठीक है। आप नहीं चाहते काम करना, ठीक है, कोई इशू नहीं है, ठीक है ना। तो हमारे लिए जो कंसर्न है दैट इज इनवॉलेंट्री Unemployment, ठीक है ना। ये कुछ इस तरह से देखो हमारे पास डेटा आता रहता है। एक ना डेटा बहुत ही आया था न्यूज़पेपर के अंदर ही, ठीक है ना, स्टेटिस्टा का ने भी दिया था इनफैक्ट। तो यहाँ पे इन्होंने देखो कैसे बताया था कि जब आप नोटिस करो, जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया ना, तो उस वजह से उस टाइम के ऊपर हमारी जो बेरोजगारी दर थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई और बहुत मेजर कंसर्न था। बट धीरे धीरे हमने फिर काम किया, ठीक है ना, लोगों को रोजगार दिया, तो अकॉर्डिंगली वो कम होती गई है। तो इस तरह से आप इंपैक्ट देख रहे हो कि कोविड नाइन्टीन का कितना मेजर इंपैक्ट हमारी इकोनॉमी के ऊपर आया था। एक ना आपको ये लेटेस्ट डेटा ही है, ठीक है ना, आपको सी एम आई ई के बारे में पता होना चाहिए, centre for monitoring Indian economy. ये डिफरेंट डिफरेंट डेटा देता रहता है। आप इस आंसर को, इस पर्टिकुलर डेटा को अपने आंसर में भी कोट करना। तो इन्होंने अभी बात करी थी रिसेंटली, आई थिंक ये आ, जुलाई चल रहा है ना, ये आई थिंक मई का डेटा है, ठीक है ना, मई का डेटा है, जून का नहीं है, ये मई का डेटा है। मई के डेटा के अंतर्गत उन्होंने ऐसी बात करी थी कि करंटली जो हमारी जो बेरोजगारी दर है वो 7.7% है। हाँ लिखा है मई के अंदर, ठीक है ना। तो मई के अंदर 7.7% हमारी बेरोजगारी दर देखने को मिलती है। अभी इसी पिछले महीने का ये डेटा हमें देखने को मिल जाएगा। तो नंबर्स आपको दिमाग में होने चाहिए ताकि आप एक अच्छा आंसर लिख पाओ। हाँ जी, आगे ना हमें कुछ Unemployment की, कुछ बेरोजगारी की कुछ टाइप्स हमें समझनी है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल स्ट्रक्चरल क्या होता है, साइक्लिकल क्या होता है, फ्रिक्शनल, सीजनल, डिस्गाइज, इन सभी का मीनिंग समझना है। तो एक एक करके इनको समझते हैं। पहला है आपका स्ट्रक्चरल Unemployment. जैसे फॉर एग्जांपल इसको समझते हैं, मान लो कि आप पढ़े लिखे हो, ठीक है, आपका जो एम्प्लॉयर है वो चाहता है कि यार ऐसे कंप्यूटर इंजीनियर्स को हायर करूं जिनको एआई आती हो, जिनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिनको इंटरनेट ऑफ थिंग्स आता हो, बिग डेटा आता हो, इस तरह की चीज़ें। आप भी एक कंप्यूटर इंजीनियर हो पर आपको ये सब चीज़ें नहीं आती। तो यहाँ पर पता क्या हुआ, इस भाई साहब को चाहिए कुछ और चीज़ें, इसके पास कुछ हैं और स्किल्स, दोनों स्किल्स के बीच के ना एक तरह का मिसमैच होता है, उसी को बोलते हैं स्ट्रक्चरल Unemployment. जैसे फॉर एग्जांपल लेट से आपको फाइलों के ऊपर काम करना आता है, पर आपका एम्प्लॉयर चाहता है कि नहीं मुझे वो बंदा चाहिए जो आजकल कंप्यूटर के ऊपर काम कर पाए। कई बार देखने को मिलता है ना कि यार मतलब इसको काम तो आता है, ये काम जानता है, पर कहीं ना कहीं इसको फाइलों के ऊपर काम आता है, फिजिकल फाइल्स के ऊपर, कंप्यूटर के ऊपर काम करना नहीं जानता। तो यहाँ पर ना आपके स्किल्स जो हैं और आपके जो एम्प्लॉयर को स्किल्स चाहिए उसके बीच में जब मिसमैच होता है ना, उसको बोलते हैं हम क्या, स्ट्रक्चरल Unemployment. तो जो मार्केट सिचुएशंस आपकी चेंज होती हैं उसको भी हम बोल सकते हैं। कई बार इसको ना टेक्नोलॉजिकल Unemployment भी बोलते हैं कि टेक्नोलॉजी बदल गई है, उस चक्कर में आपके पास वो स्किल्स नहीं है, तो उसको भी बोलते हैं। कई बार इसको ओपन Unemployment ये भी बोला जाता है, ठीक है ना। तो जब भी आप बात करोगे स्किल गैप की, तब हम उसको स्ट्रक्चरल Unemployment के साथ रिलेट करेंगे। आई होप ये एग्जाम्पल आप समझ गए होंगे, ठीक है। टेक्नोलॉजी Unemployment भी इसी के साथ लिंक्ड है, ठीक है, ज़्यादा फर्क नहीं है। तो उसका दूसरा नाम हो गया कि आपने मैन को मशीन के साथ रिप्लेस कर दिया। ये भी एक तरह की ना टाइप ही होती है स्ट्रक्चरल के अंदर, एक फर्दर टाइप बना दी गई है बस, और कुछ नहीं है, पर दोनों लगभग सेम ही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल पहले क्या था, पहले मान लो एक कोड लिखना था, मान लो कोडिंग की जो बात कर रहे हैं, अगर मान लो आपके एम्प्लॉयर को कोडिंग के लिए बंदे चाहिए थे, ठीक है, पहले उसके पास बहुत सारे लोग थे, अब हो सकता है कल को उसको लगे यार ये कोड तो मैं मशीन से भी लिखवा लूंगा, ठीक है ना, तो बोले कि मुझे लोग नहीं चाहिए, इसी जगह मैं मशीनों से काम करवा लूंगा, तो उसको टेक्नोलॉजिकल Unemployment बोलेंगे। एआई आज के टाइम के ऊपर देखते हो आप, चैट जीपीटी के बारे में जानते होंगे, ठीक है ना, आपके हर सवाल का जवाब आजकल चैट जीपीटी दे देता है, ठीक है ना। तो हो सकता है पहले कुछ जो काम था वो आम इंसान कर पा रहे हो, कल को आपको एम्प्लॉयर को लगे नहीं यार ये काम तो चैट जीपीटी कर देगा, तो उसने क्या किया, उसने लोगों को हटा दिया अपनी नौकरी से, तो वो भी इसी के अंदर आ जाएगा टेक्नोलॉजिकल Unemployment के अंदर। ज़्यादा फर्क नहीं है स्ट्रक्चरल और टेक्नोलॉजिकल, ये सिमिलर ही है, उसका एक फर्दर सब टाइप ही है। अगला टाइप है हमारा साइक्लिकल Unemployment. सर इसका क्या मतलब होता है साइक्लिकल Unemployment का? देखो समझने की कोशिश करो, साइकिल होता है, ठीक है ना, साइकिल यहाँ पे वो साइकिल बाईसाइकिल की बात नहीं कर रहा, यहाँ इकोनॉमी के साइकिल की बात कर रहा हूँ। देखो जिंदगी में हमारी क्या होता है, जिंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, जिंदगी कभी कांस्टेंट तो रहती नहीं, ऊपर नीचे हमारी जिंदगी होती रहती है, बिल्कुल सही बात है। उसी तरह से ना इकोनॉमी कभी ऐसा नहीं रहता कि इकोनॉमी ऊपर ही बढ़ती रहे या इकोनॉमी हमेशा नीचे ही जाती रहे, नहीं, इकोनॉमी में भी बदलाव आते हैं, ठीक है ना, इकोनॉमी भी ऊपर नीचे जाती है। हम ऐसा थोड़ी करते हैं कभी कि हमारी कंसिस्टेंटली आठ परसेंट से हमारी इकोनॉमी ग्रो होती रहे, नहीं, बीच में नीचे भी आती है, फिर ऊपर आती है, फिर नीचे आती है। तो इसी को बोलते हैं इकोनॉमिक साइकिल। तो होता क्या है ना, मान लो हमारी इकोनॉमी पहले तेजी से बढ़ रही है सात परसेंट आठ परसेंट, तो एक्सपेंशन वाला फेज होता है। फिर एक आती है पीक, ठीक है ना, अब उससे ज़्यादा नहीं बढ़ पा रही, फिर रिसेशन में आ सकती है हमारी इकोनॉमी, ठीक है ना यार, स्लो डाउन आ गया, रिसेशन आ गया, फिर उसके बाद फिर डिप्रेशन हो सकता है, फिर यहाँ से हम कहीं ना कहीं रिकवर करते हैं, और फिर इस तरह से रिकवरी के बाद हमारा एक्सपेंशन, पीक और वापस से हम स्लो डाउन, रिसेशन, ये सारे फेज आते रहते हैं। तो इकोनॉमी जैसे फॉर एग्जांपल आप कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से पहले का टाइम याद करो, हमारी इकोनॉमी बढ़ रही थी तेज़ी से, फिर थोड़ा स्लो डाउन आया, फिर हम कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम पर रिसेशन में आ गए, ठीक है ना, फिर बाद में हम रिकवर करें उससे, ठीक है ना, फिर वापस से एक्सपेंशन वाले फेज में आए। तो इस तरह से ना इकोनॉमी में भी ऊपर नीचे हमें यहाँ पे उतार चढ़ाव देखने को मिलते रहते हैं।
ठीक है सर, इकोनॉमिक साइकिल तो समझ आ गया, पर ये Unemployment क्या है इसके साथ लिंक्ड? देखो आप खुद सोचो, एक टाइम है जब हमारी इकोनॉमी सात आठ परसेंट से ग्रो कर रही है, इसका मतलब क्या है, वहां की जो कंपनियां हैं वो भी अच्छे से रफ्तार से बढ़ रही है ना, तभी ना कहीं कहीं ना कहीं जीडीपी हमारी बढ़ रही है सात आठ परसेंट से, है कि नहीं? तो जब आप मानो कि कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो कंपनी के अंदर अच्छे खासे लोग भी तो काम कर रहे होंगे, बिल्कुल सही बात है। तो उस टाइम के ऊपर एम्प्लॉयमेंट होगी अच्छी खासी, बिल्कुल लोगों को रोजगार मिलेगा ना, क्योंकि कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो जब ये वाला फेज होता है ना एक्सपेंशन वाला, तब लोग यहाँ पर अच्छे खासे एम्प्लॉयड होते हैं, अच्छे खासे लोग काम कर रहे होते हैं, तो Unemployment जो बेरोजगारी होती है वो इस टाइम के ऊपर कम होती है, बिल्कुल सही बात है। पर कल को याद करो कोविड नाइन्टीन आ गया, हम इधर आ गए रिसेशन वाले टाइम के ऊपर, तो कंपनियों ने क्या किया, बहुत सारे लोगों को बाहर निकाल दिया, बहुत सारे लोगों को यहाँ पे ले ऑफ कर दिया। तो ऐसे टाइम के ऊपर क्या होगा, क्या आपको नहीं लगता Unemployment बढ़ जाएगी उस टाइम के ऊपर? बिल्कुल बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर पता क्या होता है, जैसे जैसे हमारी इकोनॉमी का साइकिल ऊपर नीचे होता है, जब इकोनॉमी एक्सपेंड कर रही है लोगों को रोजगार मिलता है और बेरोजगारी दर कम हो जाती है। फिर जैसे नीचे आएगा उस टाइम के ऊपर क्या होता है, कंपनियां ले ऑफ करेंगी, कंपनियां लोगों को बाहर निकालेंगी, उस टाइम पर बेरोजगारी दर हमारा बढ़ जाता है। इसी को बोलते हैं साइक्लिकल Unemployment. कभी बढ़ रहा है बिजनेस साइकिल के साथ साथ, कभी कम हो रहा है। आई बात समझ में? I hope आपको साइक्लिकल Unemployment भी मतलब समझ आ गया होगा। एक होता है फ्रिक्शनल Unemployment. सर इसका क्या मतलब है फ्रिक्शनल का? देखो मान लो आपके पास एक नौकरी है, एक पुरानी नौकरी थी, ठीक है ना। अब आपने ये पुरानी नौकरी या तो मान लो छोड़ दी या आपको निकाल दिया गया, व्हाटएवर। अब हुआ पता क्या, यहाँ से पुरानी नौकरी से नई नौकरी तक जाने के बीच में कुछ ट्रांजिशन पीरियड होता है। ऐसा थोड़ी है कि आपने आज ये नौकरी छोड़ी उसके साथ ही अगले दिन से आपको नई नौकरी मिल गई, नहीं, कुछ ट्रांजिशन पीरियड होता है ना बीच का। तो बीच वाले टाइम के लिए आप थोड़े टाइम के लिए अनएम्प्लॉयड होगे, बिल्कुल सही बात है। आप उस टाइम के ऊपर क्या कर रहे हो, नई नौकरी ढूंढ रहे हो। आपकी पुरानी नौकरी चली गई है, अब आप नई नौकरी ढूंढोगे, फिर आपको नई नौकरी मिलेगी। तो जब बीच का टाइम है जब आप नई नौकरी ढूंढ रहे हो, उस टाइम को क्या बोलते हैं हम, फ्रिक्शनल Unemployment, ठीक है ना। वर्कर्स की करंट जॉब जा चुकी है, अब वो नई नौकरी की तलाश में है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम, सर्च Unemployment. आप ढूंढ रहे हो इसी को, इसलिए ना ये जो बीच का फेज है दैट इज ट्रांजिशन पीरियड. आप अपनी पुरानी नौकरी से नई नौकरी के बीच में ट्रांजिशन करने जा रहे हो, तो सर्च एम्प्लॉयमेंट या फ्रिक्शनल Unemployment इसी को बोलते हैं। क्लियर हुआ ये बात? ठीक है, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है पर ईजी है। डिसगाइज्ड Unemployment, अब ये भी एक चीज होती है। देखो डिसगाइज्ड का मतलब क्या होता है, English जब ना नहीं समझ आई इकोनॉमी आप English में चले जाया करो। डिसगाइज्ड का मतलब होता है छुपा हुआ, ठीक है ना। तो छुपा हुआ बेरोजगार क्या होता है, देखो जैसे मान लो ये आप किसानों की बात करो, ठीक है ना, ये जो हम मान लो यहाँ पर कितने लोग दिख रहे हैं, पांच लोग दिख रहे हैं, ठीक है। तो हो सकता है ना कि इनमें से कुछ लोग रिडंडेंट हो, कहने का मतलब क्या, हो सकता है ये जो काम कर रहे हैं शायद तीन लोग मिलकर भी यही सेम काम कर रहे हैं। तो हुआ पता क्या है, इस खेत के ऊपर काम कितने लोग कर रहे हैं, पांच लोग कर रहे हैं, पर दरअसल में हुआ क्या, अगर इससे दो लोग अगर ना भी होते यहाँ पर और सिर्फ तीन ही लोग काम कर रहे होते तब भी शायद आउटपुट उतना ही आता। तो हुआ पता क्या, काम कर रहे हैं पांच लोग, पर एक्चुअल में हमें लोग कितनों की जरूरत थी, सिर्फ तीन लोगों की। तो सर जो बाकी दो लोग हैं क्या वो रोजगार नहीं है? नहीं, वो छुपे हुए बेरोजगार हैं। बताया ना, डिस्गाइज मतलब छुपा हुआ, वो छुपे हुए बेरोजगार हैं। हमें लग रहा है कि ये काम कर रहे हैं पांचों के पांचों, पर दरअसल में इनमें से सिर्फ तीन ही लोग काम कर रहे हैं, बाकी दो लोग नहीं भी होते तब भी कोई फर्क ना पड़ता। आप किसानी में ना बहुत कॉमनली ये चीज़ देखने को मिलती है। होता पता क्या है कि मान लो एक कोई फैमिली लगी हुई है काम करने, अब फैमिली का एक पर्सन काम करता है, फिर उसके बच्चे हो गया, उसके ठीक है ना, उसका चाचा हो गया, ये सब लोग भी खेत में काम करने लग जाते हैं। अब टेक्निकली अगर वो लोग ना भी काम करते शायद उतना ही आउटपुट आता। अब ये जो बाकी के लोग हैं, हमें देखने में लग रहा है कि हाँ यार ये लोग भी कुछ काम कर रहे हैं, पर एक्चुअल में आउटपुट के अंदर उनका कोई कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं है। तो वो जो दो लोग एक्स्ट्रा हमने रखे हुए ना, कि पांच में से दो लोग जो एक्स्ट्रा थे, those are disguised unemployment, वो छुपे हुए अनएम्प्लॉयड हैं, इसी को हिडन Unemployment भी बोला जाता है। तो इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर काफ़ी कॉमन है, स्पेशली एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें तो वहाँ पर तो ये बहुत कॉमनली हमें देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही ना एक टर्म लिंक्ड है, that is marginal productivity is zero. देखो जब भी आप सुनेंगे ना वर्ड मार्जिनल, ठीक है ना, इसका मीनिंग समझाता हूं आपको। मार्जिनल का मतलब होता है कि अगर आप एक यूनिट को ऐड करोगे उसका इंपैक्ट क्या आता है, ठीक है ना। तो यहां पर पता क्या है, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जीरो होती है। कहने का मतलब क्या, अगर जो हमारे मान लो एक तीन परसेंट थे हमारे पास, वो यहां पर काम कर रहे थे, ठीक है, ये हमने क्या किया, एक एडिशनल यूनिट को ऐड किया, मतलब एक और बंदे को काम पे लगाया, तो उसका ना प्रोडक्टिविटी जीरो आई, उसी को बोलते हैं मार्जिनल प्रोडक्टिविटी इज जीरो. अगर आप लोगों को यहाँ पे ऐड कर रहे हो ना, उसका प्रोडक्टिविटी के ऊपर इंपैक्ट नहीं पड़ रहा, इसका मतलब ये है। तो ये भी लाइन आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है कि डिसगाइज्ड Unemployment के अंदर क्या होता है, आपकी जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी होती है वो जीरो होती है। ठीक है सर, ये डिसगाइज्ड Unemployment भी समझ आ गया। अगला है आपका सीजनल Unemployment. ये तो नाम से ही क्लियर है। सीजनल का मतलब क्या होता है कि कुछ सीजन के अंदर उनके पास रोजगार है, कुछ सीजन के अंदर उनके पास रोजगार नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कुछ टूरिस्ट डेस्टिनेशन, जैसे वैसे तो अब तो हर टाइम पे ही लोग जाते रहते हैं कहीं ना कहीं घूमने, पर कुछ ऐसी जगह होती है ना, जैसे मान लो कि सिर्फ कुछ महीने यहाँ पे, जैसे मान लो आप पहाड़ों पे गए, तो हो सकता है कि जब गर्मियाँ हों तब वो पहाड़ों की जगह काफ़ी पॉपुलर हो, सर्दियों के टाइम पे उसको बंद कर दिया जाता हो। तो वहाँ पर जो लोग काम करते हैं, जब गर्मियों में तो उनके पास काम है, सर्दियों के टाइम पे उनके पास काम नहीं है, तो क्या हुआ उसके बाद, तो वहां पर वो पर्टिकुलर टाइम के लिए बेरोजगार हुए या नहीं हुए? बिल्कुल, तो उसी को बोल देंगे सीजनल Unemployment. कई बार खेती के अंदर भी हमें देखने को मिलता है, एग्रीकल्चर के अंदर भी, कि यहाँ पर क्या होता है, जब मान लो किसी चीज़ को काटने का टाइम है या फसल को बोने का टाइम है, उस टाइम के ऊपर तो कुछ लोगों के पास रोजगार हो सकता है, बाकी टाइम के उनके पास रोजगार नहीं है। हॉलीडे जॉब्स भी होती हैं कुछ, वहाँ पर भी ऐसी चीज़ देखने को मिलती है। या याद करो मैंने उसका आइसक्रीम का वाले का एग्जाम्पल दिया था। अब आइसक्रीम वाले जो भैया हैं उनके पास हो सकता है गर्मियों के टाइम पर उनकी आइसक्रीम बिक रही हो, तो उस टाइम के पास उनके पास रोजगार है, पर जब सर्दियां चल रही हैं तब उनके पास रोजगार ना हो, तो वो क्या हुए, कुछ पर्टिकुलर सीजन्स के लिए वो अनएम्प्लॉयड हुए, तो उसको क्या बोल देंगे हम, सीजनल Unemployment. आई होप ये जो डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स है ना विद रिगार्ड्स टू Unemployment आप इनको समझ गए होंगे। देखो एक ना हमारे पास एनएसओ है, एनएसओ क्या होता है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, ठीक है ना। इनके हिसाब से भी ना इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट वर्कर्स को यहाँ पे हमारे सामने क्लासीफाई किया हुआ है, तो थोड़ा सा बस उसको भी समझ लेते हैं कि आखिर इन्होंने क्लासिफिकेशन आखिर करी कैसे है। देखो यहाँ पर ना इन्होंने भी सेल्फ एम्प्लॉयड की क्लासिफिकेशन करी हुई है। जैसे आप आज के टाइम पर आपको कुछ फ्रीलांसर्स देखने को मिलते हैं, आपको गिग वर्कर्स देखने को मिलते हैं, ये सारे सेल्फ एम्प्लॉयड के अंदर आ जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने स्विगी, ओला, जोमेटो, इनके सभी के जो कहीं ना कहीं आपने जो देखे होंगे वो एक तरह से गिग वर्कर्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। कुछ लोग फ्रीलांसर की कैटेगरी में आते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ना कोई मान लो वेबसाइट बनानी है, तो वेबसाइट बनाने के लिए शायद मैंने एक बंदे को हायर करना था। एक तो हो सकता है कि मैं उसको परमानेंटली काम पे रख लूँ कि भैया तू OnlyIAS की वेबसाइट को डिज़ाइन कर। ऑन द अदर हैंड मैं किसी और बंदे को फ्रीलांस कर सकता हूँ कि तुम्हें दस दिन के अंदर ये वेबसाइट बनानी है, मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा वेबसाइट बनाने के। मान लो मैंने उसको कहा कि पच्चीस हज़ार रुपये मैं तुम्हें दे दूंगा, तुम बस मुझे वेबसाइट बना के दे दो। तो उसने बस वेबसाइट बनाई, पैसे लिए, काम खत्म। तो इस तरह की चीज़ों को फ्रीलांसिंग जॉब्स भी देखने को मिलती हैं, ये किसी और के साथ भी काम कर सकते हैं। इस तरह आपके सोल प्रॉपर्टीशिप हो गया, पार्टनरशिप्स हो गया, single member limited liability corporation हो गया, ये भी हमें कंपनीज जो होती हैं वो भी देखने को मिल जाती हैं। इसके साथ में ही ना कुछ और भी कैटेगराइजेशन है कि एक होते हैं रेगुलर वेज और सैलरी एम्प्लॉयज़ होते हैं। इनका मतलब क्या है? इनका मतलब बहुत सिंपल है कि जिनके पास पूरा साल भर काम होता है, ठीक है ना, कि आपको आपका कोई एम्प्लॉयर है, आप उसके लिए काम करते हो, वो साल भर आपको नौकरी दे के रखता है, वो आ, आ, आप उनको उसके लिए काम करते हो, वो आपको बदले में पैसे देता है। तो ये रेगुलर वेज और सैलरीड एम्प्लॉयज़ होते हैं। उसी तरह से कुछ होते हैं आपके कैजुअल वर्कर्स। कैजुअल वर्कर्स कैसे होते हैं? जैसे फॉर एग्जांपल ये हो गया, ठीक है ना। अब मान लो यहाँ पे ट्रेन बनानी है, तो जब ना इनका जो एम्प्लॉयर होगा इनको पर्टिकुलर टाइम के लिए काम हायर कर लेगा कि अच्छा छः महीने के लिए हम ये ट्रेन बनाने के काम के काम करेंगे, आपको जब ये ट्रेन बन जाएगी तब हम आपको नहीं रखेंगे। मतलब उनको शॉर्ट टाइम के लिए कई बार हायर किया जाता है। ये शॉर्ट टाइम कुछ भी हो सकता है, एक महीना भी हो सकता है, पंद्रह दिन भी हो सकता है, एक दिन भी हो सकता है कि मान लो सड़क बनानी है तो एक दिन के लिए इनको हायर कर लिया, इस तरह की चीज़ें, तो इनको बोलते हैं कैजुअल वर्कर्स। बाकी साथ में ना एक होता है अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर काम करने वाले लोग। अब ध्यान रखना अनऑर्गेनाइज सेक्टर का मतलब क्या होता है। देखो जैसे कोई लोग काम करते हैं ना, उनको हमारी सरकार कुछ ना कुछ तरह के बेनिफिट्स प्रोवाइड करती है, ठीक है ना। उनके जो जिस जो उनका एम्प्लॉयर होता है उनको कुछ कुछ ना कुछ बेनिफिट्स होते हैं, या फिर उनको कुछ नियमों का कुछ पालन करना होता है। सर कैसे नियम? जैसे फॉर एग्जांपल आपके कंपनीज एक्ट हो गया, शॉप एस्टेब्लिशमेंट हो गया, फैक्ट्री एक्ट हो गया, इस तरह की चीज़ें। जो लोग इनके अंदर काम करेंगे उनको कुछ सोशल सिक्योरिटी दी जाएगी। पर ध्यान रखना अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर ये चीज़ें नहीं होती। जैसे मान लो ये लोग काम कर रहे हैं, अब इनको ये सारे बेनिफिट्स थोड़ी दी जा रहे हैं, इनको सोशल सिक्योरिटी थोड़ी दी जा रही है। इनको अगर एक दिन ये काम करेंगे कहीं ना कहीं उस दिन के पैसे मिलेंगे और बात खत्म, ठीक है ना। ना ही इनका प्रोविडेंट फंड होगा, ये सारी चीज़ें। मान लो कोई महिला यहाँ पे काम कर रही है, ठीक है ना, मान लो ये सड़क बन रही थी और कोई महिला काम कर रही है, कल को उस महिला वो प्रेग्नेंट हो जाती है, तो वो अगर मान लो उसको मैटरनिटी के लिए छुट्टी थोड़ी दी गई, वो वाला जो पर्सन होगा वो उसको मैटरनिटी बेनिफिट्स ही नहीं देगा। तो इस तरह के इश्यूज देखने को मिलते हैं। तो होता क्या है ना, अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर जो लोग काम करते हैं वो काफ़ी उनको एक्सप्लॉयटेशन का काफ़ी शोषण होता है। कोई इनको बेनिफिट्स नहीं दिए जाते, कोई इनको सोशल सिक्योरिटी नहीं होती, सरकार के जो अलग अलग नियम हैं, अलग अलग लॉज हैं, उनके अंदर ये लोग कवर नहीं होते हैं। तो ये लोग जो इस तरह की सरकार के बेनिफिट्स के अंदर कवर नहीं होते उनको बोलते हैं हम क्या, अनऑर्गेनाइज सेक्टर। ये आपको इसका मीनिंग पता होना चाहिए। क्लियर है ये बात, ठीक है ना। तो एक होता है ऑर्गेनाइज सेक्टर, एक होता है अनऑर्गेनाइज सेक्टर। जैसे आपका है ओनली एस की हम बात करें तो हम एक ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर काम करते हैं। मैं, मैं अगर कल को बीमार हो जाता हूँ तो मुझे छुट्टी, ऐसा नहीं है कि मैं जिस दिन अगर मान लो कल को मैं बीमार हो जाऊँ तो ऐसा नहीं है कि मेरे पैसे कटेंगे, नहीं, मुझे मेरी जो ऑर्गेनाइजेशन है मुझे उस दिन के पैसे देगी, ठीक है। आपका मान लो कोई कज़न है इन्फोसिस में काम करता है, तो इन्फोसिस वाले उसको अगर मान लो छुट्टी भी देते हैं, ठीक है ना, उसके पास प्रॉपर अगर कल को बीमार हो जाता है तो कुछ मेडिकल बेनिफिट्स भी उनको दिए जाते हैं, उनको प्रोविडेंट फंड भी उनका साथ होता है। ये लोग जो हैं कल को बीमार हो जाएंगे तो उनको नहीं मिलेगा, सैलरी नहीं मिलेगी उनको, नहीं, उनको कोई पैसा नहीं मिलेगा उस चीज़ का। तो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर होते हैं कि इस तरह की चीज़ों के अंदर कवर नहीं होते। हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो तो सब चीज़ों के अंदर कवर्ड है, है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है ना। अब इसके साथ ही एक चीज़ हमें और पढ़नी है, periodic labour force survey, PLFS। देखो हमें अलग अलग चीज़ें देखनी पड़ेंगी कि कौन से सेक्टर के अंदर कितने लोग काम कर रहे हैं, कहाँ कहाँ पे काम कर रहे हैं, कितने लोग बेरोजगार हैं, ये सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ती हैं। बिल्कुल सही बात है। उसके लिए हमारे पास एक सर्वे है PLFS। दरअसल में जो सर्वे है ना ये 2017 में स्टार्ट हुआ, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे। ध्यान रखना ये एक एनुअल सर्वे होता है, एनुअल मतलब ये हर साल किया जाता है। इसके पहले ना एक हमारे पास सर्वे होता था क्विनक्विनियल सिस्टम वाला सर्वे, उसमें क्या होता था पाँच पाँच साल के बाद हम यहाँ पे सर्वे किया जाता था। पर अब ऐसा नहीं है, अब हमारे पास एक एनुअल सर्वे होता है, that is PLFS, periodic labour force survey. ध्यान रखना पहली बात तो एनुअल है, साथ में इसको करवाता कौन है, आपको ये करवाया जाता है NSO के द्वारा। NSO क्या है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। हमारी जो मोस्पी मिनिस्ट्री है ना, ये एक मिनिस्ट्री है मोस्पी, इसका मतलब क्या है, ministry of statistics and programme implementation. तो ये जो मिनिस्ट्री है इसके अंदर एक ऑफिस आता है NSO, वो इस पर्टिकुलर सर्वे को करवाता है, हर साल करवाता है, 2017 में स्टार्ट हुआ था। ध्यान रखना यहाँ पर आपका फॉर्मल सेक्टर और इनफॉर्मल सेक्टर दोनों इंक्लूडेड हैं। साथ ही साथ ये जो सर्वे होता है ना ये अर्बन एरियाज में भी होता है एंड रूरल एरियाज में भी होता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए with regards to periodic labour force survey, ठीक है। ये कुछ चीज़ें हैं, ये पढ़नी नहीं जा रही होंगी, मैं आपको समझाता हूँ कि आखिर इन, इनके ऊपर क्या क्या लिखा हुआ है। देखो समझने की कोशिश करो, हमें मान लो अगर ढूंढना है कि कितने लोग बेरोजगार हैं तो उसके लिए हम क्या निकालेंगे, हम निकालेंगे बेरोजगारी दर, उसको क्या बोलते हैं, Unemployment रेट। अब समझने की कोशिश करना, एक होता है हमारे पास, मैं समझाता हूँ इसको कैसे निकालेंगे। एक समझ लो पहले, एक होता है हमारा टोटल लेबर फोर्स, लेबर फोर्स का मतलब क्या होता है? लेबर फोर्स का मतलब होता है वो लोग जिनके पास एक तो रोजगार है, एक तो वो लोग हो गए लेबर फोर्स के अंदर, प्लस साथ ही साथ वो लोग जो वॉलेंट्री नहीं इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड है। कोई आपसे पूछना लेबर फोर्स का मतलब क्या है, तो लेबर फोर्स का मतलब है वो लोग जिनके पास एक तो रोजगार है, प्लस साथ ही साथ वो लोग जो रोजगार ढूंढ रहे हैं पर उनको रोजगार मिल नहीं रहा, वो हो गया ये वाला इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड, मतलब रोजगार ढूंढ रहे हैं पर रोजगार मिल नहीं रहा, और साथ साथ जिनके पास रोजगार है, ये हो गया हमारा टोटल लेबर फोर्स, ठीक है ना। तो लेबर फोर्स का आपसे पूछे कि क्या होता है, तो दोनों का एडिशन होता है एम्प्लॉयड प्लस इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड का, ठीक है सर। ये बात तो हम समझ गए टोटल लेबर फोर्स के बारे में। अब आप बताइए Unemployment रेट क्या होती है। देखो Unemployment रेट का मतलब होता है ये वाले लोग, ठीक है ना, वो वाले लोग कौन से हैं, जो लोग इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड हैं, मतलब वो रोजगार ढूंढ रहे हैं पर उनको रोजगार मिल नहीं रहा, divided by, divide by what, divide by total labour force into hundred. कहने का मतलब क्या, आपके पास लेबर फोर्स थी, लेबर फोर्स में कौन कौन लोग आए, एक वो जिनके पास रोजगार है, एक वो जिनके पास रोजगार नहीं है पर वो रोजगार ढूंढ रहे हैं। अब अगर हमें बेरोजगारी दर ढूंढनी है, हम क्या करेंगे, इन सारे लोगों में से, सारे मतलब जो टोटल लेबर फोर्स है उसमें से वो लोगों को देखेंगे जिनको पास रोजगार नहीं मिल रहा डिस्पाइट देयर एफर्ट्स, पूरी कोशिश करने के बाद भी उनको रोजगार नहीं मिल रहा, दैट इज अनएम्प्लॉयड रेट, ठीक है ना। तो Unemployment रेट का फॉर्मूला क्या बना, involuntary unemployed divide by total labour force into hundred. तो ये फॉर्मूला आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। एक और हमें फॉर्मूला ध्यान रखना है, that is labour force participation rate. आप अगर न्यूज़पेपर ढंग से पढ़ते हो ना, या फिर हमारे जो प्रीलिम बूस्टर है उसको अच्छे से फॉलो करते हो, तो आपने सुना होगा वहां पर मैं बार बार इसको कवर करवाता हूँ। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट का मतलब बहुत सिंपल है। मान लो आपकी बहुत सारी पॉपुलेशन है, ठीक है ना, उसमें बच्चे बूढ़े सब आ जाएंगे। तो हम पता क्या देखना चाहते हैं, इस पॉपुलेशन में से कितने ऐसे लोग हैं जो कहीं ना कहीं लेबर फोर्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। कहने का मतलब क्या है कि मान लो आपकी मान लो पॉपुलेशन है सौ करोड़, ठीक है ना। अब आप देखना चाहते हो कि कितने लोग आपके लेबर फोर्स में हैं, तो क्या आप करोगे, आप इसमें देखोगे कि कितने लोग एम्प्लॉयड हैं प्लस कितने लोग आपके इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड हैं, ठीक है ना। तो ऊपर क्या हुआ आपका लेबर फोर्स, नीचे हो गया आपका टोटल पॉपुलेशन। सर इससे क्या पता लगेगा, इससे देखो बहुत सिंपल चीज है। मान लो आपकी जनसंख्या है सौ करोड़ की, अब आप देखना चाहते हो कि यार कितने लोगों के पास रोजगार है प्लस कितने ऐसे लोग हैं जो कहीं ना कहीं रोजगार ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, रोजगार ढूंढ रहे हैं पर उनको मिल नहीं रहा। तो बाकी लोग सर कौन से बचे, बाकी लोग पता वो बचे जो रोजगार करना ही नहीं चाहते, समझ रही बात? ना वो रोजगार ढूंढ रहे हैं ना उनके पास रोजगार है, तो बचे कौन से? वो लोग जो मतलब जिनके पास रोजगार है ही नहीं या रोजगार ढूंढना नहीं चाहते। आप महिलाओं का केस देखो, इंडिया में पता क्या है, इंडिया में ना ये नंबर महिलाओं के लिए female labour force participation rate ये बहुत कम है। खुद सोचो क्यों कम होगा। इसका मतलब पता क्या है कि महिलाओं के लिए लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट ज़्यादा होने का इसका मतलब है कि इंडिया में बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जो रोजगार करना ही नहीं चाहती, या करना नहीं चाहती, या उनको करने दिया नहीं जाता, जो भी आप कहना चाहो। तो एक्चुअल में ना इंडिया में बहुत ही कम महिलाएं हैं जिनके पास रोजगार है और बहुत ही कम ऐसी महिलाएं हैं जो रोजगार ढूंढ रही हैं। बाकी जो लोग हैं, बाकी जो महिलाएं हैं, या उनको रोजगार करने नहीं दिया जाता या वो करना नहीं चाहती। गेटिंग द पॉइंट? ये एक मेजर कंसर्न है इंडिया के लिए। अब इसके कारण बहुत सारे हैं, जैसे मान लो पितृ सत्ता, जो पितृ पितृवाद की हम बात करते हैं, पैट्रियार्की की जो बात करते हैं, उसके अंतर्गत क्या होता है, हमें लगता है कि यार अगर अगर एक पुरुष कमा रहा है तो महिला को काम करने की क्या जरूरत, ये काफ़ी नेगेटिव सोच है। उस वजह से हमारा जो labour force participation rate females के लिए वो काफ़ी कम हो जाता है। गेटिंग द पॉइंट? तो इंडिया में ना अगर इंडिया को आगे बढ़ना है तो हमें ना labour force participation rate specially महिलाओं की, इसको बढ़ाना पड़ेगा। वो कैसे बढ़ेगा? अगर आप कहीं ना कहीं महिलाओं को सशक्तिकरण करो। अभी आज के टाइम के ऊपर ना क्या है, ये महिलाएं जो रोजगार में हैं और वो महिलाएं जो रोजगार ढूंढ रही हैं वो कम है। तो जो बाकी महिलाएं हैं जिनको पैट्रियार्की की वजह से उनको घर पे बिठा दिया गया है, उनको बाहर निकलना पड़ेगा, तभी हमारा लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट बढ़ेगा। आई बात समझ में? तो ध्यान रखना ये सारे फॉर्मूले पता होने चाहिए। पॉपुलेशन मतलब कितनी वहां की जनसंख्या है, ठीक है। लेबर फोर्स का मतलब, लेबर फोर्स का मतलब वो लोग जो या तो रोजगार कर रहे हैं या फिर रोजगार ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब वो बेरोजगार हैं पर रोजगार ढूंढ रहे हैं, तो वो हो गया आपका लेबर फोर्स। उसी तरह से आपकी बेरोजगारी दर, unemployment रेट क्या होगी, नीचे आपका आएगा टोटल लेबर फोर्स, ऊपर आएगा कितने आपके वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड है, सॉरी इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड है। कहने का मतलब क्या, नीचे आ गया टोटल लेबर फोर्स, ऊपर आएगा वो लोग जो रोजगार ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं पर उनको रोजगार मिल नहीं रहा। उसी तरह से लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट, आपकी टोटल पॉपुलेशन में से कितने ऐसे लोग हैं जो लेबर फोर्स का पार्ट हैं, बेसिकली एम्प्लॉयड हैं और इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयड हैं। ये सारे फॉर्मुलेज आपको आई होप आपको पता होने चाहिए, ठीक है ना। तो ये फॉर्मुलेज अगर पता है तो बड़े आराम से आप इस पर्टिकुलर यूपीएससी के जो क्वेश्चंस आएंगे उनको आप टैकल कर लोगे। और कोई आपसे पूछे कि महिलाओं का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन कैसे बढ़ाएं, तो वो भी आप समझ जाओगे कि हाँ ये पैट्रियार्की हो गया, वुमेन एम्पावरमेंट कैसे करनी है, लोगों की सोच कैसे बदलनी है, ये सारे पॉइंट्स आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। एक आखिरी चीज़ है, यहाँ पर अलग अलग तरीके होते हैं, जैसे एक होता है करंट वीकली स्टेटस, एक होता है करंट डेली स्टेटस, एक होता है यूजुअल स्टेटस। ध्यान रखना किसके साथ लिंक्ड है ये, unemployment के साथ लिंक्ड है। कैसे लिंक्ड है? अगर मैं बात करता हूँ ना करंट वीकली स्टेटस की, इसका मतलब पता क्या है, अगर एक इंसान एक हफ्ते के अंदर एक घंटा भी उसको रोजगार नहीं मिलता तो अब हम उसको बोलेंगे कि हाँ जी अब करंट वीकली स्टेटस के हिसाब से आप बेरोजगार हो। क्योंकि आप खुद देखो ना, आप बेरोजगार किसको बोलोगे? क्या उस इंसान को बोलोगे जो कि, कितने घंटे काम करता है?
ठीक है ना। आपको देखना पड़ेगा ना कितने टाइम फ्रेम के अंदर आप बेरोजगार हो, वो चीज़ें देखनी पड़ती है, तो वो टाइम फ्रेम यहाँ पे देखा गया है। करंट वीकली स्टेटस के अंदर क्या होता है, अगर आप एक हफ्ते में एक घंटा भी आपको रोजगार ना मिले तब करंट वीकली स्टेटस के अंदर का चेक किया जाता है। करंट डेली स्टेटस के अंदर पता क्या चेक किया जाता है, आपको देखा जाता है कि एक हफ्ते के अंदर, एक गिवन डे के अंदर अगर आपको एक भी घंटा काम ना मिले, मतलब सात दिन होते हैं हफ्ते के अंदर, उसमें एक कोई पर्टिकुलर डे देखा जाएगा, ठीक है ना, उस दिन क्या आपको एक भी घंटा काम नहीं मिला, तो वो चेक करने के तरीका क्या होता है, करंट डेली स्टेटस, बेसिकली चेक करने का तरीका है। उसी तरह से एक होता है आपका यूजुअल स्टेटस। यहाँ पर वो होता है कि आपके साल भर, साल भर के ज़्यादातर टाइम आपको आपको रोजगार नहीं मिलता, आप बेरोजगार रहते हो during the majority of the year, तब वो मेथड कौन सा होता है, यूजुअल स्टेटस। ध्यान रखना वीकली स्टेटस के अंदर एक हफ्ते के अंदर एक घंटा भी आपको रोजगार ना मिले, डेली, डेली स्टेटस एक पर्टिकुलर वीक के अंदर, एक पर्टिकुलर डे के अंदर अगर हम बात करें तब आपको एक घंटे का भी रोजगार ना मिले, that is current daily status. उसी तरह से यूजुअल स्टेटस के अंदर क्या होता है, अगर आप अनएम्प्लॉयड हो ज़्यादातर टाइम ऑफ द ईयर के, तो वो यूजुअल स्टेटस के अंतर्गत आ जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये unemployment का फॉर्मूला था, ये मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है ना, बाकी फॉर्मूले भी आपको मैंने बता ही दिए हैं। थोड़ा लेक्चर आज का लंबा हो गया, ठीक है ना, पर अगर आप यहाँ तक पहुँचे हो मुझे डेफिनेटली आप कमेंट्स में बताना कैसा लगा आपका लेक्चर, एंड अगर अच्छा लगा हो डेफिनेटली कमेंट्स में आप मुझे economics technical but not tough mention कर सकते हो। आई होप आपको तीनों टॉपिक्स, चाहे unemployment हो, poverty हो, inequality हो, सारी चीज़ें अच्छे से समझ आई होंगी। आई अंडरस्टैंड थोड़ा टेक्निकल था, बट हमने एग्जाम्पल्स के माध्यम से, डेटा के माध्यम से ये चीज़ें समझने की कोशिश करी हैं, बिल्कुल प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स हमने डिस्कस करी हैं, साथ में एमसीक्यूज भी डिस्कस करे बहुत सारे, तो आई होप सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आई होंगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का लेक्चर। आई होप आप सभी को आज का लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.